अलो बच्चों वै गूड इविनिंग सबको केसे हो भाई सब लोग गूड इविनिंग सबको गूड इविनिंग टीक है तो क्या ह्ल चाल अपने बड़िया है तो भई आज अपन पने बड़र्न इक चेप्टर के अलान है और च्चार्ज ओवाई है ये चीज़े अपने जान ली थी कि चार्ज रुका है तब क्या-क्या चीज़ें होईगी तो राट और सर के साथ आप क्या पढ़ने वाले हैं आज करन्ट इलेक्टिसिटी अपना नया चेप्टर अपने में शुरू करने वाले हैं फिजिक्स का जो ऐसे तो 12 में थर्ड नंबर के चेप्टर पर आता है ठीक है तो अपने इस्टेटिक चार्ज की प्रोपर्टी पढ़ी थी अब देखो चार्ज इस्टेटिक था अपने उसके बारे में जान लिया अब यह जो चेप्टर है करन्ट इलेक्टिसिटी इसमें क्या होगा चार् चार्ज में चल रहा है उसकी वज़े से क्या-क्या इफेक्ट होंगा अब देखो चार्ज अगर मोशन में हैं तो दो टाइप से मोशन में हो सकती है कोई चीज मोशन में है तो क्या तो चलती रहेगी यह उसका मोशन जो है चार्ज की बात कर रहें चार्ज एक वायर में हो रहा है कि अपन ज्यादा तर क्या मानते हैं कि इलेक्ट्रों होते हैं एलेक्ट्रों ही बेसिकली फ्लो होते हैं अपन पोजेडिव चार्ज को वह उसकी वजहां डि updated और अपने पास यूद्ध करते बेसिक्ली अपने पास टीन टाइप के चार्ज एक प्रोटोन एक्ट टॉन सब्सक्राइब नुटोन इस्टूमें चलते बोर्ड चल रहा है आपका चल रहा है मोबाइल चल रहा है इसको अपन कार्ज कर रहे हैं अब करने चार जो है यहां पर इलेक्टिसिटटी वाला अपन simbol ऐसे भना दिया है तो आगे अपन बढ़ते हैं ठीक है तो अपने क्या देखा कि charge जो है rate rest में अपने क्या पढ़ा सारा charge electro static में पढ़ ले कि इतना भी charge rest में होगा वो क्या होगा electro static में अपने पढ़ चुके हैं इन इस chapter में अपन क्या करेंगे we will focus on electric current ठीक है that is charge in motion तो charge क्या है motion में है तो electric current की बारे में जानेंगे और charge in motion दो टाइप के हो सकते हैं constant velocities है और क्या होगा वेरिवल वेलोसिटी इसमें accelerated motion की अपन बात करते हैं तो constant velocities से अपन बात करेंगे तो किसमें करेंगे current electricity वाले चेप्टर में और अगर acceleration आ रहा है उसमें तो उसमें कौन सी बात होगी अपन कि सिक्वेंस में पढ़ते हैं अपने सबसे पहले कि आ जाना कि चार्ज की बारे में जाना था फिर उनके दोनों की फोर्स की बारे में जाना कि कहा पर फोर्स लगेगा अब कोई चार्ज पर फोर्स लग रहा है तो क्या होगा मूशन में आएगा तो फिर electricity के बारे में जाना तो यह वाली चीज अपने को जाननी पड़ेगी ठीक है तो current electricity देखते है अपन क्या होता है बेसिकली electricity क्या होती है ठीक है एक कोई वायर है अपन इसको बड़ा बनाया हुआ है इसमें कोई electricity जा रही है पोटेंशल डिप्रेंस होगा तो वापे electricity होगी अगर कोई वायर इसे ही रखा हो है मानलो कोई भी लगता है तो क्या उसमें electric current जा रहा है कि अपन उसको कोई अपने जोड़ा हुआ नहीं है कहीं से क्या भी तब भी अपने को current लगता है कि नहीं सथ मेटा लगार इसे रखा हुआ है तो current का बोगा जब पोटेंशल डिफ्रेंस होगा यह चीज अपने को पता होनी चीजिए नौर्मल सी बात है पता होती है अपने इसे तो किसी कोपर के वायर को आत लगा लो नहीं होता है और वहीं कोपर का वायर जब अपने क्या होता है सर्कृट में होता है और अपने गलती से लगा लिया है तो अपने को 240 होड का जटका लगता है ठीक है 240 होड के जटके भी कहा charge flow हो रहा है वो rate हो जाती है उसकी when charge flow in a conductor from one palace to other palace then the rate of flow of charge then the rate of flow of charge is called current electricity or electricity current ठीक है इसको अपन क्या denote करते है current को कि अपन इसको denote करते है I से ठीक है current को अपन denote करते है तो इसने क्या बोला rate of flow of charge I जो है change flow of charge यहाँ पर off charge भी लिखते जाओ with respect to time तो पर second में जितना charge flow हो रहा है पर time में कि जितना charge flow हो रहा है वो क्या हो जाएगा अपना current पर जाएगा ठीक है चार्ज अपनने डो टाइप के पढ़े थे चार्ज अपनने डो टाइप के पढ़े थे पोजेटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज तो उसकी बारे में बोला गया है positive charge flow from higher to lower potential and negative charge flow from lower to higher potential ठीक है अगर इसमें किसी को इस पॉइंट में अगर किसी को दिक्कत हो कि सर नहीं है किसे अपने लिखा lower to higher higher to lower तो फिर इसका मतलब यह है कि अपने जो है electric field और चार्ज वाला चेप्टर अच्छे से नहीं पड़ा उसके basic अच्छे सर नहीं जाना ठीक है आप अपने क्या पड़ाता नहीट है electric field potential difference में change होगा जिस रेट से change होगा तो अपने कुन जो क्या देगा electric field देगा मतलब चार्ज एगर कहीं फ्रो हो रहा तो positive charge flow हो रहा है तो electric physical decrease होगा मतलब potential change होगा ठीक है तो positive charge के लिए क्या होगा कि वह कहां जाता है positive charge किदर से किदर positive charge कहां पर higher to lower और negative charge अतना क्या करता है कहां पर करता है lower to high ठीक है मतलब अगर एक बाव बताओ अब इसमें कुछ समझते वे चलते हैं अब chapter अच्छा है तो electron में यहां पर छोग दिया है यहां पर potential कितना है यहां पर B है यहां पर B1 है और यहां पर B2 ठीक है अब अपन बात करें इसको मैं IK direction दे रहा हूँ ठीक है मतलब एक टेक्सिस पर रखे हुए है यह और यहां पर दो potential difference है एक case हुआ कि B1 greater than B2 ठीक है दूसरा case है कि B2 जो है आपका वो क्या है greater than B1 अब बताओ इसकी direction क्या होगी यह electron कौन सी direction में जाएगा समझेंगे मेरे बात का मतलब सबसे पहले अपन केसे इसमें सोचेंगे electron कौन सा charge है सर कि सर electron तो जो है negative charge है तो कहा करेगा lower to higher की तरब जाएगा यहाँ पर पहली condition देखें अपना higher की दर है कि B1 है और B2 क्या है lower तो lower से higher जाएगा मतलब इसकी direction क्या होगी minus IK ठीक है और B2 second volume क्या है higher है even क्या है lower है lower से higher तो इसमें क्या होगी direction इसकी IK अपने जिस अभी direction के बिहाब पर अपने देखा है तो यह चीज़ समझ में आए अपने को अगर मैं यहाँ पे electron की जगए positive charge क्यों रख देता हूं तो सेम उसमें क्या हो जाएगा reverse हो जाएगा वो कहाँ पे जाएगा higher to lower समझ में आई यह बात के लिए रहे आगे बढ़ता है छोटी छोटी चीज़ें पर पढ़ना जो तो देख क्यों कि basic क्या ही है ठीक है if a charge dell q cross an area in the time t then the average electric current through the area during this time मतलब क्या है एक area अपने एसा एक area बनाया मतलब वह वाली बात है कि यह क्या है यह area लिखा पन कि इस area में से मालों यह area कितना charge flow हो रहा है कि इदर सर चार जा रहा है वो जो है flow हो रहा है वो डेल्टी चार और उसको flow होने में कितना time लग रहा है सर कि उसको time लग रहा है डेल्टी तो अपन उस वहाँ पर average current क्या देंगे मालो मतलब instant नहीं है वो बिल्कुल छोटा नहीं है कुछ में time है कि दो सेकिंद तीन सेकिंद दस सेकिंद और डेल्टी तो आइवरेज कैसे दूगा में उसका कि वहां से जितना charge गुजर रहा है पर time में वह उसको वहां पर में average करने दूगा तो आई average मेरे पास क्या हो जाएगा देल क्यूब आइव ठीक है अब बोलो अम मालो जो चूटा होगा चूटा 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 मतलब 0.000000000 बिल्कुल इसा मतलब इस्टेंट होगा बिल्कुल मतलब मैं डेल्टी ते जीरो कर दो ठीक है जो नेक्स्ट वाला पॉइंट भी है इप दा मुविंग चार्ज अब यहाँ पर आपनो देख लेंगे इस्टेंट के लिए अपन बात कर रहें तो इस्टेंट वाले पर देखेंगे इप मुविंग चार्ज आप नेगेटिव ठीक है अगर मुविंग चार्ज क्या है पोजिटिव यह नेगेटिव है तो पोजिटिव चार्ज में क्या होता है अपन क्या अजम्चन लेके नहीं चलते यह इस्टेंडर किया हुआ है कि पोजिटिव चार्ज की क्या है करन्ट इंदा डारेक् औप चार फिंहें, तो एक बाव बताओ, इसमें पहले वाले केस्थ तो में अहीं है posff. को अभी रॉका करेंट की डारेक्षण काौन होगी कि इसमें मैंने यहा तो जो है किसकी डारेक्षण की बात कीथी आपने इलेक्टोन किदर व्रशा Finn की डारेक्शन भी बात की अब यहां पर मैं करंड की डारेक्शन की बात करूं कि करंड की डारेक्शन क्या होगी की डारेक्शन ओप करेंट की बात करों cooking है की आपने पड़ा की पॉजिव टार्ज की अपने पड़ा पॉजन् की डारेक्षम में हो थी है और ऑपजीट हो ती है नेगेट diversion की पॉजाईगी यहाँ सा पॉर कर अपने कां आता है तो अAH मोईशा इसको अब ने पड़ा है पर कभी कई स्लिली मिस्टेक्स हो जाती यह मिस्टेक्स करो गे यह इस वज़े से यहां पर point include करना जा जोगे अब यहां पर बात करें यहां से यह तक है delta T है जो time difference हो जो है आपने अपर टी टाइम लिया यह पर area मैं से कोई चार जा रहा है उसमें डेल्टी टाइम लग रहा है अब आपन बात करें वह बहुत टाइम इंटरवल जो है बहुत चोटा हो गया तो डेल्टा टी टाइम में कितना चार जा रहा था डेल्टी टार जा रहा था पर वो टाइम इंटरवल बहुत चोटा हो गया डेल्टा टी ट निकालने के लिए instantaneous current निकालने के लिए I equal to limit delta is to 0 del q by delta ठीक है और del q by delta d क्या हो गया dq by dt ठीक है तो I instant पर अगर मैं किसी time fraction of time पर बात करूं तो मेरा current क्या हो जाएगा dq by dt इसका मतलब क्या है कि गर मालनो मेरे को charge q का कुछ equation दिया होगा टाइम की form में कि मेरे को function of time दे दिया क्यों जो है माल लीजे मेरे को function of time दे दिया की equal to f of x एठीक है अब मेरे को बोला गया कि current निकाल के बताओ instant current निकाल के बताओ instant current के आप से instant current के से निकाल लोगे I equal to del q by delta d और यह function का क्या करोगे differentiation कर दोगे, अपने यहाँ पर function इस ले रहे रहे, माल लो t square दे दिया, तो क्या करोगे, 2t हो जाए, ठीक है, और माल लो मेरे को कुछ instant of square, जो है time का function दे दिया, कि current कुछ ऐसे move कर रहा है कि 2t square plus 3t plus 1, तो फिर मैं यहाँ पर कहा कर दूँगा, integration कर दूँगा, तो वहाँ से charge जाए, अब charge की बात करें, charge की unit क्या होती है, सर, charge की unit अपने पढ़ी ती कुलाम होती है, time किस में होता है, second में होता है, तो कुलाम पर second को अपन क्या बोलते हैं, ampere बोलते हैं, ठीक है, इसको अपन A से denote करते हैं, ठीक है, अब सबसे important चीज की current क्या है, scalar quantity है, बेटा ये कभी-कभी आ जाता है, तो इसको याद रखना कि ये scalar quantity है, जो अपने vector में पढ़ाया जाता है, कि current addition लेके पड़ता है, अब तुम बात करोगे, सर, scalar quantity के से, इसका तो direction होता है, अपना एक तार है, इसे जा रहा है ये तार, तो इसमें इसका direction होता है, कि आप नहीं तो खुद नहीं तो बोला भी तो, कि current की opposite direction में charge की positive charge होगा, तो उसकी direction में current का direction होगा, और opposite direction में क्या होगा, कि इसका direction होगा, किसका current का, मतलब positive charge है, positive charge है, तो direction किसका होगा current का direction होगा और negative charge है तो direction opposite हो जाएगा minus of current का direction जो होगा उसका minor direction हो जाएगा charge flow जिदर हो रहा है अब आप यहाँ पर क्या बोल रहे हो कि यह तो scalar quantity vector quantity क्या होती है सबसे पहले अपने को definition आना चाहिए तो देखो vector quantity scalar quantity सब जानते है those quantity have measurement vector quantity की पूरी definition क्या है those quantity who has measurement as well as the particular direction इतना सबको पता है and the follow of the vector submission rule जो triangle rule अपन पढ़ते है ना वो यह follow नहीं करता है इस पज़े से क्या है current अपना scalar quantity है और scalar quantity को अपन टेंसर भी पढ़ते हैं vector में basically क्या होता है देखो थोड़ा सा extra knowledge ले लेता है अपने हापे काम का तो नहीं है बाद में काम आता है कभी कोई b take करने जाता है तो वहाँ पढ़ाया जाता है ठीक है मतलब tensor की power क्या coding अपन scalar vector quantity decide करते है tensor की power 0 होता है तो वो scalar quantity होता है tensor की power 1 होता है तो vector quantity होता है और tensor की power other होती है मतलब 1 के बाद 2,3 तो वहाँ पे क्या होता है tensor उसको बोलते हैं जीसे हैं अपना कहीं अपन क्या करते हैं कहीं पर और जगवे निकालते हैं दिवाइड बाई या टोर्क निकालते हैं मतलब इसमें dot product अपन करते हैं वर्क निकालते हैं वर्क क्या है वैसे तो scalar quantity f dot f1 को उसमें कर रहे हैं वो भी तो scalar quantity हैं दो vector का मैं dot product ले रहा हूं तो कैसे scalar आ सकता है यह सुचने वाली बात है पर वो tensor की power 2 में जला जाता है तो उसको पन क्या बोलते हैं scalar quantity बोलते हैं तो important point है current क्या है scalar quantity है और आपके अगर scalar quantity आ जाये तो scalar quantity भी टिक कर क्या आना अगर scalar quantity ना हो वहाँ पे vector quantity vector दिया हूँ आओ tensor दिया हूँ और कुछ none of दिया हूँ आओ अगर दिया हूँ तो आपके फिर अपने tensor करके आजाने और दोनों में अगर दिया हूँ आओ तो अपने board की किताब की साफ़ साफ़ अपना scalar quantity अपनी साफ़ दिये ठीक है SI unit क्या है current की ampere है जिसको अपन SI denote करते हैं ठीक है आगे बढ़ते हैं इसमें चलिए तो ampere की basically अगर definition देना चाहो ampere की उससर देफिनेशन क्या बोलेंगे अपन ampere की definition क्या होगी the current through any conductor is said to be one ampere if the column of charge is flowing per second through the any cross section area मतलब simple सी बात क्या है I बराबर del q by del t लिखा हूआ है ठीक है अब मैं इसको one कर दूँ ठीक है one second में जितना charge उसके cross section area यह delta है मैंने लिया इस यहां से per second में one second में जितना charge हो रहा है यह one कर दिया तो i बराबर क्या हो गया delta हो गया वही है यहाँ पर definition की form में लिखा हूआ है the current through the any conductor is said to be one ampere one ampere क्या होगा one column of charge following per second through the any cross section area मतलब i बराबर delta हो गया और one में यहाँ पर गया करूँ one कुलाम में ने कर दिया तो one i जो है मेरा one हो गया one ampere क्या हो जाएगा मेना one कुलाम के बराबर हो जाएगा वो यहाँ से definition वो इनिकल क्या है ठीक है अब कुछ हलका सा question कर लेते हैं वैसे तो मैंने बता दिया है कि इसको attempt कैसे करेंगे फिर भी try कर लो क्योंकि ये भी कभी-कभी basic में पूछे जा सकते हैं silly में कभी-कभी silly question अपने पास आ सकते हैं तो copy लेके बेटो pen लेके बेटो अगर नहीं बेटो हो तो पहले वो काम करो फिर question मैं समझा रहा हूँ पढ़ा भी रहा हूँ उससे पहले एक बार कुछ से क्राए कर लो क्या दिया हो आपने को question में the current throw a wire depend on the time is i equal to 2 plus 3 ampere calculate the charge throw a cross section area of the wire in first 10 seconds इस चीज़ अपन निकाल सकते हैं यह नहीं निकाल सकते हैं पहले मेरे को यह बताओ और निकालोगे तो answer आ जाए तो पहले answer लिखके बतादो कितना आ रहा है चलो कैसे करेंगे इसको attempt करके देखो कैसे करेंगे इसको attempt simple सा है वैसे तो मैंने क्योंकि आपको तरीका तो बता दिया है पूरा इसमें को दिक्तेट वाली बात है कि सर अमको तो पता है आई आपने बोला था कि क्या होता है कि dq by dt होता है अब यहाँ पे आपने function of i अपने को दिया है 2 प्लस 3t ठीके तो solution number 1 यह थड़ वाले के लिए छोड़ देता है नीचे कर लिए तो solution number 1 आपने यार बेटीचा भाई i मैंने क्या दिया 2 प्लस 3t ठीके और i अपन क्या जानते हैं कि सर i हम तो जानते हैं क्या होता है dq by dt होता है i बराबर क्या होता है कि सर dq by dt होता है आपने ही बताया मैं तो क्या बताया ठीके या i बराबर क्या होता है अपन और i लिखना चाहें तो i के से लगते सकते हैं del q by del t interval of time ही चाहिए ठीके तो क्या मैं charge को यहां से लिख सकता हूँ dq बराबर i into dt ठीके क्योंकि function of time में अपने को क्या दिया हूँ है current दिया हूँ है तो अपन इसको इधर ले आए तो dq में बात करूँ ठीके वो क्या हो जाएगा 2 plus 3t and dt अब एक बाब बताओ जब time क्या होगा 0 होगा तो charge मेरा क्या होगा चार्ज वहां से तो कुछ flow नहीं हो रहा ना भई limit इसमें कैसे set करोगे सबसे important चीज़ यहीं आती है कि limit कैसे set रहे first 10 seconds में कि starting में किसीना answer दियागे बिटा किसीका answer आया ही आया कोई बात नहीं चलो आगे बड़े ठीके तो इसको कैसे करेंगे स्टार्टिंग में मेरे पास charge क्या होगा कि sir 0 होगा जब मेरा current यहाँ पे जो है मेरा time कितना होगा कि 10 seconds होगा आपने कहां से बात की कि sir 0 to 10 seconds में current अपना charge कितना क्या होगा q अपना फुछा गया ठीके तो चार्ज कितना होगा, क्यों हो जाएगा, अब इसको मैं solve कर सकता हूँ, integration करना आता है, simple सी बात है, integration में अपने एक फॉर्मूला देखा है, यही सब जगे लगता है, x की पावर n, और dx अपने को करना होता है, वही चीज करनी है आपर, क्या होता है, x की पावर n का फॉर्म कि dx by dt x की पावर n का n, x की पावर n-1, ठीक है, यह फॉर्मूले अपने को पता होने ही चाहिए, वैसे reversible ही है, ज़्यादा कुछ हैसा है नहीं, तो अपने को पता होना चाहिए, ताकि अपन उस वाली चीज को अच्छे से करते हैं, ठीक है, फॉर्मूला याद कर लो, अच् करो कैसे करोगे, किसी को इसमें दिक्कत हो, तो बताओ, कैसे करोगे, इस सर ये तो हो गया, बेल क्यों का क्यों के इसाफ से हो गया, 0, 2, capital Q बराबर, integration इसका करोगे, 2 का क्या होगा, dt मे, t हो गया, ठीक हो गया, अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर देखो, पावर क्या है, तो 1 by 1 तो कुछ होगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, t की पावर 1 plus 1, 2, और divide by 1 plus 1, 2, dt कितना से, 0 से, 10 से कितना, यहाँ पर मैं upper limit और lower limit पूरूट करूं, Q minus 0 बराबर क्या हो जाएगा, 2, 10 रखोगे, 10 plus 2, और 10 का square, यहाँ पर क्या हो गया, 3, 10 का square by 2, ठीक है, इसको solve कर ल और 100, 10 का square 100 हो गया, 2 से divide किया, 50, 150, ठीक है, 20 plus 150 इक्वाल टू, 170 अपने पास answer आएगा, समझ में आगे है वाली चीज, किसी हो कोई भी दिक्कत हो इसमें, तो अपना charge कितना आया, Q जो आया, वो क्या आगे, 20 plus 150 इक्वाल टू, 170, आया किसी की बिटा answer समझ में आया, डाउट हो तो बतावागी साथ, ठीक है, यह अपने पहला question किया लिया, second question attempt करके देखो, केसे attempt करेंगे second question को, what will be the number of electron passing through a heater wire in one minute, if its current, current carry a current equal to 8 ampere, अपने को current क्या दिया है, 8 ampere दिया है, कितने time में अपनको find out करना है, one minute करके देखो, इसको केसे करेंगे, समझ में आ रहा न, केसे करेंगे इसको, करो इस application को, केसे करेंगे बिटा आना चाहिए इसमें तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं होनी चाहिए सोलने करके देख रहे हैं कि अपन अपन से पूछा क्या है What would be the number of electron सबसे पहले ये अपने को पता होना चाहिए अपने को क्या पूछा है इन अपने को दिया क्या है टाइम दिया है करन्ट दिया है तो अपने को सिंपल सी सिंपल सा है कि क्या आना चाहिए अपने को कि अपन बात करें क्यूशन नंबर टूटी में बात करूं कि सर क्या पूछा है number of electron अपने क्या हुआ है अब इतक मैंने जो पड़ाया ना बस में उतना ही जानता हूं कि क्या होता है सब आई बराबर क्यू बाइटी होता है ना तो जानते ना आई बराबर क्यू बाइटी चेंजिंग क्यू लिख लो डी क्यू बाइटी लिख लो यह मैं जानता हूं क्यू बराबर क्या होता है इस सर क्यू बराबर एन इह होता है और टी का टी में ने लिखा मैं यहां से number of electron निकाल सकता हूं number of electron पूछ है i into d divided by electron कर दो यह अपना answer आजाएगा किसी का answer है इसमें कि किसी का भी answer निया है वे अपने को क्या दिया आप तो value कि मैं को दिया हुआ है 8 into 10 और यहां पर electron की रख दो value इसमें अपने answer आजाएगा कोई दिक्कत वाली बात ने चाहिए नेक्स क्रिशन पर मूँ करते हैं कि केल्कुलेशन वाला पड़ थोड़ा अपना speed बढ़ाओ साथ के साथ उसमें यह भी देखो कि अपने उसको कैसे अच्छी कर सकता है ठीक है कि चलो आगे बहुत है है ठीक है क्यूशन नम्बर थी अच्छा क्यूशन है क्या दिया वायर करन्ट थो आवायर डिक्रेश लीनियली ठीक है फोंग एंपियर टुजी रो एंपियर इन टेन सेकिंड मतलब चार एंपियर से जीरो होने में उसको दस सेकिंड लगे ठीक है केल्कुलेट दचार्ड फ्लो थूरू दवायर दूरिंग इस इंटर्वल अप टाइम ठीक है आई कितना है चेंज कितना हुआ आई में डेल्टी चेंज होगा कितना होगा चार से जीरो हो गया और टाइम कितना है दस सेकिंड हो गया तो में पास क्या जाएगा में पासनसर अगया चलो आगे बढ़ता है संज में अगया इतना सा है इसमें कोई नहीं यहां तक किसी को कोई दिक्कत थी क्युस्ट में दिक्कत हुए समझ में नहीं आया एक बार में लिखके बता दो अपन उसके डिसक्शिशान कर खिलेंगे तवे दिक कश भी दिककत आ उसमें क्या होगी हीट होगी 취alki क्यों लगाते हैं ंुसी भी जगत मुमेंट होता है ले कहीं हीट होकी तो मुमेंट होगा ओपक्राची कहgging हीट होगी वहां पर अपनेक्स चार्ज होगा अब इसको क्या बोलते हैं परना है तर्मल इफेक्ट acceptable movie एक ह्टरिकर कि निकालने की बात कि하면 कि बड़ीटि में क्या प्रिकस्ट में कुदिween में क्या होता है इस थेन्स क्या है कोई भी चाइख और तो है निए वाइर से बाद निकल गए मतलब अपने से बाद निकल की चला जाए लेक्ट्रोन जाएगा नहीं वह वो फोटो एलेक्टिक वाली बातें अलगे पर नॉर्मल इसा तो होता ही निये कि अपने किसी वायर को रखा हुआ जो जो निट्रल पड़ा हुआ ऐसा तो नह हो फ्री इलेक्टोन वीचार इंडर अग्शन फु चैन्चल प्राणी जो चंचल होते हैं क्या करते हैं भागते हो जिनदीगे में रहते हैं हमेशाँ वह स्टेबल होती ही नहीं है इ्लेक्टोन ठेंटिक एंदर जा रहा है इंवन कि स्विर से एक दूसर अलेक्टोन है यह यह तक अपने वोल्टेज नहीं दिया इनको वंटेज़ नहीं दिया माद क्या रेंडम्यकशन को बना लिए क्या फैसे न कि इसमें क्या पर रहा है कहीं भी रेंडम्यकशन न्मशन ने अब क्या होगा मतलब कोई इतम है तो उसमें कुछ ने कुछ पॉजिटिव चार्ज जोंगो उसमें जो है आपन बात करें कि मानलो कुछ बिए कोपर का पॉजिटिव चार्ज होगा को सी उप्लस टू तो महां पर वह भी होगा इलेक्टोन क्या करेगा उससे भी टकराएगा करेगा इसा ही ना तो कॉलाइड विथ पॉजिटिव मेटल आयन विथ हाई फिक्वेंसी एंड अंडर्गो चेंज इन दा डारेक्शन अब जैसे ही सी बात यार तुम स्पीड साहा है किसी से तक रहा है तो डारेक्शन तो तुम रूपने तो वाले हो नहीं हो एक जिगा उ हर डारेक्शन में हो क्या है डारेक्शन चेंज कर रहा है हर तक्कर की बात तो थर्मल वेलोसिटी और रेंडमली डिस्ट्रिबूट आल दर वोजिशन वेक्टर मतलब क्या हो रहा है थर्मल वेलोसिटी के अपन बात करें तो हमेशा हो चेंज हो ठीक है तो अपन वेलोसिट is zero, but the average thermal speed is non-zero. Speed क्या होगी? distance upon time velocity क्या है? Displacement upon time तो thermal speed क्या होगी? non-zero होगी और thermal velocity क्या होगी? कि zero होगी. यह बात समझ में आए, speed और velocity की अपने को पता होना चाहिए. अब यहाँ पे अपन speed चाहे हैं, तो calculate कर सकते हैं, पर उसके लिए आपने को चाहिए तो उसके अपन नहीं जा रहा है अपन आगे बढ़ते हैं ठीक है तो अपने होगा है केलकुल है है जो मैंने होल्ड करके रखावा अब इसमें में इलेक्टोन क्या नॉर्मली तो इदर उदर भाग रहा है उसका कंटिनियूस मोशन को नहीं है क्यों क्यों रेंडम ली मोशन कर रहा है अगर मैं बोलूं पोटेंशल डिपरेंस मैंने लगा यहां पर वीटू है यहां पर वी हुआ है तो वह लगे तो फिक्स वागी भाग के यहां पर यहां पर क्या होगा ही यहां पर नौर्मली वह थर्मल की वज़े से इसमें इसप्रेड होगी नहीं होते हैं क्यों क्योंकि वो अपने आज-पास के सराउंडिंग में क्या हीट के वज़े से होड़ा है ठीक है there is no flow of the conductor due to thermal motion of the free electron ठीक है in a conductor the absence of applied potential difference यह लाइन समझ में आई की नहीं आई देहर इस no flow of the current current कोई flow नहीं हो रही है due to thermal motion of the free electron thermal motion की वज़े से देखे हो अपने यह तो भूला कि current flow होगा मतलब charge पर force लगेगा वो फ्लो होगा तो उस पर क्या होगा current होगा पर thermal की वज़े से अगर electron flow हो रहा है तो उसमें कोई current नहीं होता है ठीक है electron in the current in the absence of applied potential difference जब तक कि उसके आस-पास पे potential difference अप्लाई ना किया जाए ठीक है the speed gain by the virtual of temperature is called root mean square speed of the electron अब यह सब अपने पढ़ा है root mean square speed अपने पढ़ी है तो अपने क्या करा kinematic energy बराबर करती देखो यहां पर वैसे क्या होती है 1 by 2 plus 1 by 2 kt plus 1 by 2 kt वर्दल पर वन गया थी direction के अपने लिए 3 by 2 kt हो गया half m vr p rms का square average speed अपने kinematic से ठीक है तो kinematic speed के अपने बात करी स्क्वार root mean value क्या होगी इसकी root mean square value v rms क्या हो गया under root root 3 kt by m जहां क्या क्या है k है volt 1 constant m जो उसका mass है और t अपन क्या कर रहें 300 degree room temperature की बात कर रहें तो वहां से अपन v rms approximately जो speed आती हो आती है 10 to the power 5 meter per second ठीक है v rms की आपर बात कर रहें इन सब की value अपन पूट कर रहें ही तो वेसे वह आपने पास रहें सब्सक्राइब अपने लिए तो बस अपने को थोड़ा सा पता उनके अब इंपोटेंट चीप्स तो यह है अपने लिए क्या इंपोटेंट है कि बिहर ओफ कंड़क्टर इंद परजेंस ओफ अप्लाइट पोटेंशल डिफ्रेंस इलेक्टिक अब यह चीज समझ में आनी चीए पोटेंशन डिफ्रेंस और इलेक्ट्रिक फिल्ट दोनों के लिखा यह आपको वैसे किलेर होगी क्योंकि मैंने हर जगह पर आपको इस वाली चाहिज की बात की ठीक है और इसी का एक टोपिक आता है कि डिफ्ट वेलोसिटी क्या है कि सर यहां पर आपने वेलोस क्योंकि अपने क्या किया पोटेंशल डिफ्रेंस अप्लाइड किया जैसे ही अपन बोल रहें कि पोटेंशल डिफ्रेंस में अप्लाइड किया तो वहां पर क्या हो गया कि वहां पर इलेक्ट्रिक फिल्ड में डिफ्रेंस आया और अपन इलेक्ट्रिक फिल्ड में चल रहा जाएगी कि चीजे के से फर्दर मूव होती है ठीक है तो वेन तो एंड आप जा कंड़क्टर आइज जोइन इंग जोइन टू अबेटरी जैसे अपने हाल पर बेटरी जोइन की अब यहां पर मान लो क्या हो गया वी वोल्ट के अगर बेटरी है अगर मैं इसका वी वोल्ट barbaric हो गया एक्सेणल लेक्टी की अंदर क्या नहीं होगा इसे वाले बोलेंगी ऐक और फेलिंद होगा ठीक है और प्रुप नहीं होगा यह कमेंड में लिखके बताओ अपने को होगा की नहीं होगा बाद में देख रहे हो तो बाद में लिखके बता रहे हैं ठीक है इस प्रोडूर्ड एन इलेक्ट्रिक फिल्ड इंसाइड रा कंडुक्टर फॉम हायर तू लोवर कोटेंशल ठीक है मतलब क्या है कि जब भी अपन बात करें ना कि अपने कंडुक्टर अब यहां पर मैंने इलेक्ट्रिक फिल्ड अब बहुत से बच्चे बोलेंगे कमेंट आया कि किसी का ठीक है एक सेकिंड देखे देख लेते हैं चेक कर लेते हैं कि अपन बढ़े कि होगा कि नहीं होगा यह वाली चीज अपन देख लेते हैं कि क्या अपने को लगता है ठीक है तो क्या होगा इस्टरनल अपने देखो इनेट इनसाइड क्या होगा जीरो होगा यह चीज अपने पड़ी है कि जब भी मैं बहार कोई पोटेंशल डिफ्रेंस लगाऊंगा यह क्या मेटरले यह है कंड़क्टर और कंड़क्टर के अंदर इलेक्टिक फिल्ड क्या होता है इलेक्टिक फिल्ड नहीं होता है विल्द होगा कि बाहर वाले को केंसिल के क्या होगा करेगा उसमें नहीं होगा तो मतलब क्रोडन पर बात कर लेक्तिक फिल्ड घुट को citizen मिजॉट को पोसिटिध किया किया करा एलेक्टिक कीडारे क्या का मी ये बात जानते हैं अब देखों, वहाँ के फोर्मुले यहाँ पर काम आएंगे, बराबर QE से अपने ये बात जानते हैं, कि ये बराबर QE से अपने को क्या पता है, जिदर force की direction होगी, उधर ही electric field की direction होगी, जिदर force की direction, electric field की direction होगी, मतलब charge जो है, यहाँ से आगे फर्दर मुग करेगा, अगर positive charge है, तो नेगेटिव charge के flow की opposite direction होगे, तो f हो इलेक्ट्रोорм में बात करूं तो इसको ऄह माइनस qe में लिख सकता हूं और वेक्टर फोर्म की बात करों तो MINUS qe में लिख सकता हूं और यहां से f b pragmatic a में जानते हैं IT mowy में होता है कि में इसा अपन क्या लिख सकते हैं A vector जो होगा, मेरा acceleration जो होगा, electron का, अब तो acceleration में जा रहे है, F divided by M होगा, और मेरा F क्या है यहापे, minus Q है, तो मैं यहाँ से बोल सकता हूँ, A बराबर क्या होता है, मेरा minus E, electron के लिए है E, और यहाँ पर by M, यह चीज अपने को समझ में आई, simple से दो formula अपने दिलेट करें, F बराबर M है, F बराबर minus, F बराबर QE, जो E, Q क्या है, हाँ पर minus E, ठीके, तो अब क्या हुआ देखो, जैसी ही अपने electric field apply किया, यह एक, मान लेते हैं, कि इसमें एक ही electron था, वो पहले क्या गर रहा है, रेंडम ली रोड़ रोड़ भा गर रहा है, पर जैसी ही अपने electric field apply क उसकी वज़े से क्या हुआ, इसके external electric field इसमें generate हुआ, उसकी वज़े से क्या होगा, electron क्या है, भागेगा, अगर मैं मानो electric field की direction यह है, ठीक है, तो electric field के opposite direction में, इलेक्टोन भागेगा, अब यहाँ पर भी कुछ ने कुछ तो पार्टिकल तो आएंगे थे, मान लो यहाँ फ पर दर जायेगा, फिर जायेगा, फिर जायेगा, फिर जायेख तो तो टोटल उसका displacement बहुत सारी, वह कर रहा है, पर displacement क्या हो रहा है, वो इदर बाहर यहाँ थेक है, तो वही चीज़ आपन बात कर रहे है, कि drift current कितना होगा, कि drift की वज़े से क्या हुआ, देखो, एक electron य तो इसकी वज़े से जो करन्ट आएगा यहां पे वाल्ट की बेटरी है वह अपन डिफ्ट करन्ट करने के कोशिश करते हैं ठीक है डिफ्ट वेलोसीटी इस डिफाइन एज दा वेलोसीटी विच विच दा फिरी इलेक्टोन गेट तुवर्ज दा पोजेटिव टर्मिनल अंडर दा इफेक्ट ऑप्लाइड एक्टर्नल एलेक्टिक फिल्ड अप्लाइए क्या जो नेगेटिव चार्ज है इलेक्टोन उसकी क्या प्रोपर्टी है कि वह क्या होता है अब वह हमेशा जाने कोशिच क्या कर रहा है वो तो वाट्स डब पोजेटिव टर्मिनल में नेगेटिव से जिरो से पोजेटिव की मतलब होज हाई वल्टीज की प्रद्याने कोशिच कर रहा है ठीक है इस्सिम दे इलेक्टोन विल्ड मूव विद एक्सलेशन ए एंड दा वेलोसीटी व इनक्रेजिव की एंड इनक्रेजिग मतलब क्या हो आप एक्सलेशन लग रहा है तो वेलोसीटी इनक्रेजिग होगी बट दूट दर कंटिनुस कोलीजें विद चैनल्स ठीक है मतलब पोजेटिव दिनको अपन बोल गया है कि कुछ उसका जो अन दर गाए है पोजेटिव इनक्रेजिग और एक्सलेशन फिल्ड में वहां पे जो है क्या हो रहा है कि स्मॉल वेलोसीटी में डिक्री डारेक्शन की जो है बार बार चेंज और चेंज हो रहा है और कंटिनेस वो मूग तो करना चाहरा है मतलब अगर मैं एक इलेक्टोन यहां पे छोड़ें उदर रग रहा है जीओ और इदर लग रहा है वी वोल्ड तो क्या आना चाहेगा आ जाब है पोजेटिव सरपेस की तरह अगर मैं तर्मिनल इसको पोजेटिव मानूं उसको नेगेटिव तरफ आना चाहाए ठीक है तो अपन यहां आप एड़ गीवन पॉइंट टीपे वेलोसीटी किससे देता है अपन अपन यहां पर तोड़ी मोशिन एक्वेशन की काम आने ने वी बराबर यू प्लस एटी वी बराबर यू प्लस एटी और वी वन अपने एक एलेक्टोन वहां पर क्या हो सकते है इन्पैने इलेक्टो पर एक बर ने पर जब फुछ निता आ तब उसके पास कौण सिवयोसिटी किसा थरमल वैलोसीटी तो ओ थरमल वैलोस तो अपने आपके यहां पर यूँगन जीरो नहीं ही ठीक है थरमल वैलोसिटिवास कुछ ने कुछ तो वेलोसीटी सी हो कुछ ज़्दादिश आठी ऑन थी तो से थिके तो क्या है कि तो सर है लेक्षेशिंट टाइम कब कि दो कोलिजन के बीच में क्या कर रहा हूं उसके बात करें कि लिए लेक्षेशन टाइम जो क्या होता है है यह और यह किस पर अपन बात कर रहे हैं कि यह में फिरी पाथ इसको मीन फिरी पाथ क्या होता है आप देखो कुछ ताम है जो अपने का आगे भी काम आने वाली तो उसको अपनिया समझ लेता है कि यहां से यहां तक उसने कोई कोलिजन नहीं की उसको पन क्या बोल रहें लेमडा बोल रहें उसको क्या बोल रहें मीन फिरी पाथ दे एवरेज दिस्टेंस ट्रेवल बाई एन एलेक्टरन बिट्विन टू सक्सेसिव कोलिजन इस दा मीन फिरी पाथ लेम्डा जो होता है तेंट पाउर टेंग स्टॉम होता है इन मीटर में अपन बात करें अब मैं वी टू के लिए लिखना चाहूं कोई दूसरे एलेक्टर इन जो है नमबर ओफ ये लेक्टर हों ठीक है अब अपनों को क्या करना है कि डिफ्ट विलो si-tu निखालने है तो वी डी क्या होगा वी लिफ्ट डी जो होगा ही तो अपने पड़ा थ एक अपन क्या बोल सकता है वी 1 प्लस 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 फिग्रीड प्लस प्लस डेज प्लस डेज़ स्के पास है डिवाइड गए वन की वेल्यू क्या है एक सार वी न के वेल्यू यू प्लस 80 अपने लिखा तो यू वन प्लस u2 plus u3 plus u3 n u n तक में गया divide by n plus sign अलग-अलग लिख सकते है ना इसको plus a मैंने इसमें से common ले लिया तो 1 plus 2 2 plus 2 3 plus 2 n तक हो चला गया ये चीज क्या है ये term क्या है ये term क्या है सर थर्मल एनर्जी है u1 क्या है एक एलेक्ट्रोन की एन एलेक्ट्रोन की thermal energy है ये सर थर्मल एनर्जी आपने क्या बोला था कि thermal velocity जो अपन बोल रहते वो क्या होती बटा कि zero होती है ये चीज समझ में आज आनी चाहिए आपको thermal velocity तो क्या होती है zero होती है तो 1 plus 2 2 plus 2 3 तो n तक क्या होगा divide by n तो एवरेज टाइम जो डूरेशन हुआ वह तो एवरेज से अबने लिग लिया तो दिस्ट वेलोसिटी क्या में अब पने उपर क्या पड़ाता एव बराबर एमें से पड़ाता ना अपने एक ही value कि अब निकाल लिती ही वाह से कि E electron और multiply by electric field divided by mass तो वह अपने यहाँ पर क्या है तो की value पुट कर दी है यह किसकी value है यह सारी acceleration की value है एक ही ठीक है और toe average अपने लिख दिया तो क्या मैं इसे drift velocity को इसे लिख से दाऊ VD equal to minus E और यह क्या electric field divided mass और multiply by into तो यह अपने लिखा आगे बढ़ते है तो drift velocity अपन बात करें अपन वापर value रखते हैं तो क्या आता है order of 10 to the power minus 4 meter per second आता है ठीक है इसको थोड़ा और elevate करते हैं मतलब formula को और फड़ा आगे बढ़ते हैं यहाँ पर क्या है कि एल लेंद का अपने क्या लिया वाइल लिया है इसकी लेंद क्या है एल है ठीक है इस पर अपने भी potential की बेटरी लगा तो इसके बीच में अगर मालो कोई भी यहा पने potential लगा तो यहां पर potential difference कितना होगा है यहां पर potential difference और तो क्या मैं यह लिख सकता हं है यह तो अपने को पता है dv numa मैंस i.dr 때는 cdl बात में लिख सकते हैं यह अपने क्या किया कि स्मोल के लिए लिए यह क्या किया कि देल वी के लिए अब पूरे के लिए मैं बात करूं तो वहां पर क्या लिख सकता हूं कि वी इक्वल अब यहां पर वी बाइल हो गया तो एमल और इंटुट तो यह समझ मैं आप अपने को क्या निकालना है कि रिलेशन अपने वेल्यू निकाले पर रिलेशन अपन देखना चाहते है किसमें करेंट और डिफ्ट वेलिशिटी में रिलेशन क्या होता है सिंपल साय अपने क्या देखा करेंट क्या होता है कि करेंट पर यूनेट एरिया में जितना चार्ज फ्लो हो रहा है किकना टाइम हो ले रहा है उसको करेंट बोलते हैं आय बराबर DQ भाई DT थेखरा है अब इसका कुछ कुस्ट्र सेक्षयन अगोंगल आ है और आपन बात कर फ़ेक offers करेंडर वाल्यों के वाल स्कूराइब कầnक्टर इयुनिट वॉल्यूम में वाल्यूम में कितना है किससर म n ही कितना हो जैगा нем एल ए हो जाएगा पूरे वोल्यूम से डिवाइड करतो ना और वोल्यूम क्या हो गया एरिया और लेंथ लेंदिकल की अपन बात करें से लेंदिकल सिफ में होता है तो टोटल चार्ड ओन इस फ्री एलेक्टॉन डेल क्यों बराबर क्या हो गया कि ओई एलेंडी नवणी फी आकट्यू क्या होता है चार्ड क्या होता है इन अपन ने निकाल लिया कि वहां पर क्या होगा एनपन्ने तोटिल अपनको पता है कि वहां पर एनपना चार्ड नस कोONG t मूदा है तो फोक्रों सेक्शन कंड़क्टे येष ट्यक्ना घ्रैं कितना होगा आपना जानते हैं हिंदी में बोलु ज़ мозस्ण बराबर बूरी बाता समें बी बिबिक हिए सब्सक्राइब यह अर्वना वैलोसिटी होगा तो वैलोसिटी फूपन लिए लिख सकते हैं वी बराबर एल बाइटी तो फेलोस टेल टी क्या हो गया एल बाइटी अब डेल टी को अपन क्या करेंगे की तो डेल क्यू चार्ज कितना होगा डेल टी टाइम में कितना चार्ज फ्लो होगा तो डेल टी से मल्टिपले कर दो आने को ईक्वल्ट टू इंटू डेल्टा टी यह क्या मैं पास या फिस इंति कम्रेकर टो और किख्व objetivo DLQ by DLT, DLQ की value यहां से put करो, DLT यहां से लिखतो, तो I equal to मैं क्या लिख सकता हूँ, I equal to N, E, A, VD, ठीके, VD क्या है, drift velocity, उसको अपन ने क्या दिया, E, V, divided by M, L, और, तो average, यहां पे चाहो, तो E, E, divided by M, और तो, V को क्या लिखा, V को लिखा, अपने V, E को क्या लिखा, V by L, और वहां से VD की value यहां पे put करेंगे, ठीके, VD की value अपन यहां पे put करेंगे, तो यह क्या हो गया, current इसका क्या हो गया, I equal to E, V, tau, M, L, E, N, L, ठीके, अब मान लो कर किसे को याद ने रहे, तो इसको ऐसे भी लिख सकते हो, I equal to V, now, I equal to V, E, N, A, V, now, ठीके, VD की value, diff velocity, electron N, और A, ठीके, तो अपन ने आज क्या पढ़ा, अपन ने आज diff velocity पढ़ी, उसके वज़े से current अपन निकाल सकते हैं, ठीके, और यहां से गर potential निकालना चाहो, तो V equal to क्या हो गया, M, L, I, N, E, square, A, J, ठीके, तो यह आज अपन ने पढ़ा, ठीके, अपन ने यहां पर क्या पढ़ लिया था, अपन ने अपना VD current पढ़ लिया था, VD क्या होता अपने पास, कि drift velocity अपन जिसको बोल रहे हैं, ठीके, तो VD जो अपने पढ़ लिया था, और उसके साथ-साथ अपने relation किसमें देख लिया था, current के साथ relation देख लिया था, यह अपने कल वाली class में पढ़ लिया था, तो basically अपने क्या देखा था, कि current जो होता है, I जो होता है, N, E, VD, जिसको अपने विना यह बोला था, ठीक है, अपने VD को क्या लिखा था, VD क्या लिखा था, E, electron, ठीक है, फिर electric field, फिर क्या होगा उसका time, और divide by उसका mass, ठीक है, F बराबर म से अपने निंकाला था, यह पता होना चाहिए, अपने दोनों साइड के force बराबर किये, force क्या होता है, QE, force होता है, अपने चेंज होता है, चेंज होता है, तो, आज इससे आगे बढ़ेंगे, तो अपने यह भी तो लिख सकते है, पोटेंशल में change हो रहा है, पोटेंचल में नेगेटिव चैंज जो होता है वी क्या लिखेंगे वी लिख देंगे नीगेटिव साइन अड़ जाएगा क्यों जाएगा कूँकि अपने पर वल्टेज की बात करें तो व्ल्टेज क्या है अपने पास की वोल्टेज जो है अपनी स्केलर कॉंटिटी वैसे यहां पर कोई सांद नहीं वह था तो वीडी जो हो गया इवी एमिल यहां पर नेगेटिव सांद की अधर से रहता है कि अपने वोल्टेज में मतलब यहां बहुंद की निलीव घ котором दिए जब तक करन्ट कि एसे यह आत करलो और न से अपन बाथ करें तो गेट इंटु एप अिन्तु एम और धीजिए और ये इस्कवाय Kaiser चृइए और ँसको अवे निकाल ठीए आइक बोला आई एमेल एमेल वी की वेल्यू निकाली वी एमेल डिएड़ बाई इस्क्वाइर एन टो और आई अपने पास आगे ठीके यह अपने देखा अब बेसिकली अपन चाहो तो यहां से और चीजे भी अपन यहां से डिराइव करेंगे और उसको आगे देख लेंगे करह डेन्सिटी पुड़़ ब्रसेगें अपने आपसे तो चलता नहीं है और अपने अपने आप से खलता नहीं करने क्या है करेंट एक वायर के रूप होगा तो यहां पर क्या कर रहे है कि इस एंगल काटा है अब करेंट के से जाएगा अगर तो आपने पर तो इलेक्टरन करना चाहते हैं तो आपको यह सब पूछा जए कि अपर देपिनिशन पूर्म करना चाहते हैं current density at any point inside a conductor is defined as a vector having magnitude equal to current per unit area surrounding dead point. मतलब क्या है? ऐसा है, तो current density direct हो जाएगा, अपन क्या करदें current के लिए? current density जिसको अपन J से denote कर रहे हैं, ठीक है? ये क्या होती है? vector quantity होती है, एक तो पहली चीज़, ठीक है? तो इस cross section area में से जितना current flow हो रहा है, उसको मैं current density गोल सकता हूँ, ठीक है? यहाँ से I current flow हो रहा है, अब माल लो ये plane theta angle, मैंने उसको तिर्चागा, तापसी दी बात, ये theta angle पे है, और ये क्या है, J मेरी current density, area vector ऐसा है, तो दोनों का multiplication होगा, कौन सा multiplication होगा? अब देखो, I तो है अपने पास scalar quantity, अपन current density को बोल रहा है, vector quantity, और area vector को भी अपन area vector ले दे, अगर मैं इसे बोलूँ कि ये दोनों तो vector quantity है, तो दो vector quantity, एक ही scalar quantity कब देती है, जब उनका dot product को, तो कभी भी अपने को I निकालना है, तो J dot A में कर जूँँगा, और अगर मैं छोटा area ले रहा ह ठीक है, तो per unit में से जितना current flow हो रहा है, उसकी इसाफ से में उसको dot product ले लूँगा, तो basically current density अपने को समझ में आई, क्या है current density, कि area जिस area में से, cross section area में से, जितना current flow हो रहा है, वो उसकी current density हो जएगे, density का मतलब यही तो है, मालो एक कमरा में 100 बच्चे बढ़े हो रहे है एक cross section area कि उसका gate है, अपने school की बात कर रहे है, कि school का gate है, कि उसका area कुछ है two by two का, जिसमें से एक बच्चा ही जा सकता है, एक मिट में, तो आपको सो बच्चों को निकलने में कितना time लगा है, वहां की density क्या होगी, कि एक बार में एक ही जा सकता है, तो फिर उस वाले बा volume में कितना है, वही density वाली बात है, तो density क्या है, कि वहां पर कितना current जा रहा है, पर cross section area, ठीक है, तो current density अपने इसे लिख सकते हैं, एक पॉइंट जे इक वाल टू डिया बाई डिये को मैंने क्या लिखा, यहां पर देखो इस वाली बात है, कि डिये area vector इदा था, अब इन कर अपने को resultant देता है, इसका मैं क्या करूँगा, डिये के दो component करूँगा, एक तो इदर theta angle पे, जो जे के direction में है, ठीक है, और एक perpendicular direction आ जाएगा, तो da यहां पे क्या हो जाएगा, यह वाला vector क्या हो जाएगा, अगर यह vector, da vector मेरे पास यह है, theta angle पे, तो यह क्या हो जाए जाएगा, da sin theta, अब j vector इदर है, a vector इदर है, तो मैं कौन सा हो जोगा, current के लिए, उसके direction वाला, तो j का direction में कौन सा होगा, कि j की direction में हो जाएगा, da cos theta, तो di को, मतलब small current को मैं क्या लिख सकता हूँ, कि j da cos theta में लिख सकता हूँ, और current की में बात करो, j da cos theta हो गया, अब इ यही तो सिखा था, क्या होता था, कि j और dot da, अगर कहीं dot product में लिखे हो हैं, तो अपन क्या लिखते थे, magnitude of j, magnitude of da, ठीके, और फिर उसके बाद क्या लिखते थे, post theta लिखते थे, ठीके, तो यह वही दिया हुआ है, तो इसको मैं dot product में ऐसे लिख सकता हूँ, ठीके, समझ मे क्या ही बात का मतलब, आगे बढ़ते, current density केसी quantity है, vector quantity है, यह यार रखना, कभी-कभी पूच में आ जाए, तो गलती ही मत करना है, इस वाली जीचा, ठीके, unit इसकी निकाल सकते हो, कैसे निकालेंगे अपन, आराम से निकाल सकते है, unit, यह क्या है, current है, current किसमें होगा, ampere में होगा, और area किसमें होगा, meter square होगा, तो महां से अपनी ampere और unit की ampere per meter आए गया, किसका current density के unit, ठीके, और dimension निकाल होगे, dimension पता लग जाएगा, ठीके, आगे बढ़ें, कुछ अच्छे point है, जो अपने को पता होना चाहिए, ठीके, एक बाप, read-out कर लेना, अच्छी ठीके, in a metallic conductor uniform cross section area, क्या बोला सर आपने, तो समझ में नहीं है, मतलब क्या है, कि I is same along the wire, एक wire ऐसा है, जिसका पीछे का area vector A1 है, इसका area vector A2 है, तो current जो होगा, वो हमेशा same होगा, ऐसा नहीं है, कि area यहां का बड़ा है, तो current यहां पे ज्यादा होगा, और वहां का छोटा है, तो current सिंपल से अपन नलकी बात कर लो, इसी cross section area पे पानी का flow होता है, तो यहां से flow इतना होता है, वो अपने को लगता है, कि वहां पे क्या हो जाता है, वो flow कम हो जाता है, area अगर बड़ा, तो उस वाली जगर पे क्या होता है, flow कम हो जाता है, मतलब ऐसा नहीं यह current कम हो रहा है current तो उतना ही है, ठीक है, पर वहां पे अपने area vector की बात करें, तो current density multiply by area, तो current same है, ठीक है, यह वाली चीज़ी आ जखनी है, तो किसी भी इसमें क्या बोला गरा है, कि conductor wire में, conductor wire में क्या होता है, cross section area change होने पर, change in its cross section area, because current is simply the rate of the flow of charge, मतलब क्या होता है, current जो है, flow of charge है, वह पर कितना flow हो रहा है, वही उसका, flow of charge जिसको अपन बोल रहे है, वही उसका current कोद अपने को देता है, तो एक current में, metallic wire में, जो होता है, uniform cross section area है, तो वहां पर current सेमनी होगा, मतलब यहां पर जितना current होगा, वहां पर भी उतना ही current होगा, यह अपने को पता होना चाहिए, मतल मतलब यह point है, अब देखो, मैंने क्या बोला इस वाली case में, कि यहां पर मेरा माल लो i1 है, आपने बोला, sir, i1 और i2 है current, आपने देखा कि उधर से current जा रहा है, जो i1 है, और बाहर जो निकल रहा हो i2 था, wire कुछ ऐसा था, ठीके, अब अपन बोल रहे है, मतलब हम बोल क् है, पतला है, wire यह तो कहीं दिया हुआ है, उधर तो बीच में रिष्टर भी लगे होगे थे, फिल पर अपन क्या बोल रहे है, इधर से जितना है current जाएगा, उधर से उतना ही वापस आएगा, मतलब current same है, तो area vector अपन ने क्या बोला, कि current तो same है, और current को मैं क्या लिख रह है, current density अपन बोल रहे है, j equal to i by a, क्या यही बोला अपन ने, j equal to क्या हो गया, मेरा पास i by a हो गया, ठीके, अब मैं क्या बोल रहा हूँ, कि current तो मेरे पास same है दोनों situation में, current तो दोनों situation में same है, तो मेरा क्या है, area vector काम है, और a2 जादा है, तो मेरे पास current density क्या हो जाएग यह चीज समझ में आनी की, ठीके, current density, same है, अपने पास electric field की वहाँ पर बात हो जाएगी, और वहाँ पर drift velocity भी ज्यादा होगी, simple सी बात है, यहाँ पर ज्यादा होगा, यहाँ पर पानी प्रेशर से जा रहा होगा, जब एरिया चोटा होगा, अगर नलकी अपन बात करें, म अपन क्या है, पानी वहाँ से जा रहा है, वह यहाँ पर गिरता है, अपन उसका area जैसे ही कम करते हैं, वहाँ पर प्रेशर ज्यादा हो जाता है, तो पानी तो उतना ही निकल रहा है, उसकी range बढ़ा दी जाएगी, ठीके, तो current density अपने को इससे पता लग जाए, यहाँ पर 1 upon में, भई J क्या हो गया, J inversely 1 upon A हो गया, A ज्यादा, तो J कम, area 2 का ज्यादा, तो J 2 कम हो गया, simple था है, किले रहें, आगे बढ़ते हैं, ठीके, एक statement दियाता है, second statement की बात करें, if there are n particle per unit volume, each having a charge Q, per particle per unit volume है, जिसके पास charge क्या है, Q है, and moving with velocity V, then the current throw cross section area A, I बराबर अपन क्या जानते है, DQ by DT, DQ by DT, ठीके, DLQ by DT, यह अपन लिख सकते हैं, तो I बराबर क्या हो जागा, N, Q, V और A, क्या हो रहा है, per unit volume में कितना charge है, Q charge है, तो N volume में पूरे में कितना हो जागा, कि area into charge, और यहाँ पे Q आजाएगा, V अपने पास आगे, if a charge Q is moving in a circle of radius, R with speed V, then its time period, T equal to, क्या हो जाता है, 2 pi R, divided by mu, अपन लिख रहे हैं, I बराबर क्या होता है, I बराबर क्या होता है, Q by T होता है, ठीके, अब अपन यहाँ पर बात करें, कि, यहाँ पर क्या हो जाएगा, उसका, I बराबर तो Q है, और T क्या हो जाएगा, अपने पास, V upon 2, pi और R, ठीके, तो अपने को कहीं करण दिया हो आओ, ऐसे कुछ circle में, तो अपन उसको ऐसे करते हैं, एक दो क्यूशन आगया आने वाल है, तो वो अपन करेंगे, ठीके, कुछ अपन ने terminology पढ़ी थी, उसके बारे में जान लेते हैंगे, उसका magnitude क्या होता है, ने, नॉ इस वाज़े से हो आप अपने को दिखता है, semiconductor में कितना होता है, इसके comparison में ये कम है, तो semiconductor में हलका फुल का अपन current flow कराते हैं, semiconductor वाला capture पढ़ेंगे, तो उसमें और चीज आएगी, कि उसकी जो होता है, आपन बात करते हैं, बहुत सारा आपन voltage दे रहे हैं, तो कहीं अपने क्या mean free path बूल गए हैं, एक अपने बीच में volt लगा दिया, बीच से 0 पे, electron जा रहा है, electron ने क्या किया, कि एक collision किया, उसके बाद दूसरा collision किया, तो mean free path दो collision के बीच का, यहाँ पर पहले जा रहा था, वहां तो कोई collision नहीं है, वहां से तो जा रहा था, ठीके, एक collision हुआ, फिर उसको टकराया, तो दूसरा गया, तो यह जो path होगा, यह mean free path आता अपने इसको बोल रहा है, जिसको अपने लेमडा से denote किया, ठीके, लेमडा और टो, तो क्या है, कि रिलेक्शन टाइम है, कि उसने कितना रिलेक्स किया, दो collision के बीच में, वह क्या 10 तो बाद 14, drift velocity अपने find out कि 10 तो बाद माइनस 4 मीटर पर सेकिंड, अब मीन 3 बाद आप कंड़क्टिन इलेक्टोन, क्या होता है, कि लेमडा एक्वल टो टो इन्टु वीडी, drift velocity और रिलेक्शन से ताइम, यहां से भी देखना जाओ, तो यहां से भी magnitude में देख लो, 10 तो बाद पाद माइनस 4 और 10 तो बाद दोनों को अपने किया, multiply, तो क्या हो जाता है, 10 तो पाद अपने माइनस 10 के order में आता है, एक हलका सा question, छोटा सा हलका सा तो क्या है, ठीक ताक, छोड़ा सा logical जिसमें vector का use करते हैं, देखो, कभी भी simple ऐसा question नहीं आएगा, मतलब अगर normal भी जाएंग ना, या तो formula output करने वाल आएगा, पर logical आएगा, थोड़ा सा, थोड़ा सा अपने को किसी chapter से relation देखने में बिलेगा, क्या तो उसी chapter में दो concept 8 होके आएगे, single question आ रहा है, तो कुछ ने कुछ वो, कुछ नया करने ही कुछ करता है, क्या दिया हुआ है, the current density of any point j, अपने को क् 2 into 10 to the power of 4, jk, ampere per meter, अपने को square दिया है, find the rate of charge flow, अपने को find क्या करना है, rate of charge flow, throw a cross section area, s अपने को क्या दिया हुआ है, cross section area का s, जिसको आप a vector भी गोल सकते हो, वो क्या दिया हुआ है, 2iK plus 3 jk, ठीके, centimeter square, तो इस question को करो, कैसे अपन उसमें करेंगे, यह वाली बात मैं को बताओ, कैसे करोगे बिटा, और अगर हो जाए, तो कमेंड में से लिखके बताओ, try तो करो, at least अपने को हो नहीं हो, तो बात की बात है, पहले इसमें try करो, किसे इसको attempt करोगे, ठीके, अपने अभी जैस्ट पढ़ाया है, तो मैं देखने चाहता हूँ, कि धियान से अपन क्या करेंगे, आपने को क्या दिया, करुंवा है, ठीके सर करन देनसीटे मुझे पता है, मुझे तो बस यहीं पता है, क्योंकि यहां से नहीं की सीटेंड टेनसीटे,एअब सब यहां से में किस्न कहले हुए हुआ है कि यहां से कि यहां से क्या होता है यह zustा पुर्ण क्या होता है मैं हिसको इसके अब यहां यह तो दोनों वेक्टर फोन में दीवा हैं और मेरे को पता है यह दोनों वेक्टर हैं दो वेक्टर जब एक स्केलर कॉण्टे लिए रहा है तो उनके बीच में क्या वब जो प्रोडक्ट होगा तो मैं क्या लग मुँंगा टू इंटू टैन्टू इट्रीफ पावर ठीके और यहां इसको कए मेरे मिरे में बदलना चाहिए नहीं स्कों मुंट जाए इसको सेंटिमीॉटर स्कॉयर इक मैं कटेंगे एक मीटर सो चाहिए gotta सबसे पहले एक मेटेज़ा WITH that लिए तो अगर झाल कहीं है तोुक्त कहा है ठीक है डेंट सब्सक्राइब कर दिया क्यों कर दिया अब इसमें क्या दिया हुआ है यह जेकेप में हैं ठीक है और यह दोनों पर प्रीजिज़ तो यह तो समझने वाला प्रेंट होता है वहाँ पीड हो जाएगा अगर फिस्पीड जादा लग रही तो तो आपन ने क्या दिखा कि वेक्टर अगर दोनों वेक्टर सेम डारेक्शन में हैं तब उनके बीच में ठीटा क्या हो जाता है क्योंकि अपन वेक्टर क्या लगते हैं इसमें क्या है आई केप को आई केप से मिल्टिप्लाइं करेंगे सेम डारेक्शन में तो इसका क्या देगा अपने को में इस वाले पार्टिकल से अगर मैं मैं डारेक्शन में जो जीरो जाएगा 2 x 10 to the power minus 4 ये केप और ये क्या हो गया 3 ik तो इससे मल्टिप्लाइं करूंगा minus 4 तो मेरे पास i क्या जाएगा 2 x 3 equal to 6 ampere मेरे पास answer आजाएगा आया आपका है answer किस किस का है answer है 2 x 3 equal to 6 ampere अपना answer आगया ठीक है आगे बड़े नहीं आया हो तो यहां से tape लेना छाप लेना करने वाला है topic resistance basically होते है कि की कोई भी चीज हो जो अपना क्या है क्ट करें यहां मैं मान लोग होता है किस ने आपको रोग लिया वह आपको रेच्टर कर रहा है वह पेन में चलाने कोशिष कर रहा हूं चल नहीं रहा है क्यों हो गया क्यों चल रहे है तो फिक्रण का रहा है क जैसे पेर में ने रखा वेसे ही मुमेंट होना चालो हो जाएगा तो कोई भी चीज क्या होती है जब किसी भी चीज की गति का विरब मतलब उसमें जो डारेक्शन है और उसमें जो मेंगनिटूड है उसके साथ से जो कहीं जा रहा है उसका अपोज करें तो सिंपल सी बात है बात करें पर करेंगे तो चार्ज को पोज करने का काम करें वही क्या है रिस्टेंस है जैगे जा रहा है यहां पर नॉर्मल तो अपन मानगी चल दें कि अपने पास कुछ शोषाजिशन निया जब सिंपल वायर कणेक्ट करते हैं तो कुछ श्यक्तिन्स नि मानगते हैं पर जहां कहीं कैसे रेजिस्टर को ऑपन ऐसे दीनोट करते हैं तो यहां पर पर अपन क्या करेंगे कि वह जो है रिस्टेंस प्रोवाइड कर रहा है तो और एक और चीज अपने देखी थी लेखो आर एक्वल टू वीबाई आई होता है वह करन्ट डारेक्ली पॉपुजिनल तो आई अपन करते हैं फिर आर अपन लाते हैं वह भी ठीक है पढ़ने के सा पर आर अपन वीबाई आई अपन जानते भी यह वाली बेसिकली है ना तो आर एक्वल टू वीबाई यह सब को पता होना चाहिए बहुत सारे कुशन बहुत सारी चीज़ें इससे सोल होती है बहुत सारे कुशन सिंपल लेंगे तो अपने को यह पता होना चाहिए यूनिट बी होता है वो भी अपन पड़ेगी यह क्या है अब देखो अपने आप भी तक पड़ा ना उसका यूज करके कुछ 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 करते हैं इसके बाद अपने क्या था क्या था क्या अपने फाइंड आउट किया था इलेक्ट्रों इलेक्ट्रिक फिल्ड टाइम अपने देखा था वह अपने यहां पर पूट कर दिया वी बाइल की फोर्म में तो N e squared तो A V by ML, V को मैं उठा के यहीं पे रखा और I को में चलाया इस quantity को में सारा इदर ले गया इस quantity को में इदर ले गया और I को में यहां पर ले आया, V by I के में हो गया मेरे पास तो V by I मैंने लिखा तो V by I क्या लिखूंगा मैं यहां से तो वो हो गया M L divided by N E squared तो और यह यह चीज़ समझ में आनी कीज़िए तो V by I को पनने क्या बोला V by I क्या होता है रिजिस्टर होता है M L E squared ठीके तो A मेरे पास क्या हो गया R हो गया तो R देखो ऐसा होता है R क्या होता है R जो होता है M L N E squared तो A जो अपने पास क्या होगा R होगा ठीके तो बेसिकली यहां से अपन क्या find out करने ही पिशिस करता है R को अपनने formula पढ़ा था कि R सर A by L हमने पहले पढ़ा था तो बेसिकली बेटा वही चीज है अगर मैं M N E squared टो को हटा दू तो R बराबर रो L by होगा तो resistance किस किस पे depend कर रहा है अपन यहां से वो वाली चीज पढ़ने की पोशिश कर रहे है तो इसमें क्या है mass of electron mass of electron में divide कर रहा है अगर किसी चार्ट की बात करें तो चार्ट के mass पे length of the conductor length of the conductor directly proportional है तो जितना length बढ़ा होगा र उतना बढ़ेगा ठीक है number of free electron उस चीज में number of free electron कितना है अब अपन ने दो चीज़ अब ही देखे थी conductor में कितना पावर था 10 to about 28 number of free electron क्या है वहाँ पे ज्यादा है तो number of free electron जितने ज्यादा होगे उसके inversely proportional है तो ज्यादा अगर three electron है number of free अपन आर एक्वाल टू वन बाई अगर यह ज्यादा है तो आर कम होगा मतलब conductor में क्या होता है 10 to about 28 है तो number of electron जादा है तो resistance वहाँ पे कम होता है उसके comparison में number of electron कम है तो किसका resistance क्या होता है ज्यादा होता है ठीके electron charge of the electron जितना चार्ज ज्यादा होगा तो क्या है average election time अब average election time कम ज्यादा होगा कि अपन voltage अगर माझलो voltage मेंने कम लगा तो voltage difference कम आया उस पे क्या efforts कम रहेगा तो number of अब उसका जो है average election time ज्यादा हो जाएगा बई माझलो कोई कहने वाला ही नहीं है आप से कहने सुनने वाला ही नहीं है आपको कोई daily जो है update हिन लेता तो अपन क्या है थोड़ा relax ज्यादा कर लेता है और जब कोई daily अपने को परिशान करता है मेरे असपास voltage ज्यादा लगवा था अपन ज्यादा ही पड़ाई करते है तो वो चीज़ भी हो नहीं करते है area of cross section जितना area ज्यादा होगा उतना current पर depend करेगा अब sir आप बोलोगी कि current तो अपना area of cross section पर depend नहीं करता है current नहीं करता resistance करता है वो चीज़ भी आपने वहाँ पर देखी ठीक है वहाँ पर आपने क्या किया था area of cross section तो depend नहीं कर रहा और क्या अपनी जे डिपेंड कर रहा था और यह अपना जो छोटा था तो वहाँ पर आपने जे जो है flow of charge की बात की ठीक है क्योंकि जितना यादा temperature बढ़ाएंगे उतनी ज्यादा collision बढ़ती जाएगी और तो resistivity करती है डिपेंड करती है temperature पे और material पे तो resistivity डिपेंड on natural of material temperature of material does not depend on the size and shape of the material because it is the correct state property of the conducting material ठीक है यहाँ तक अपने को बात समझ में आगे पढ़ता है अपने तो अपने यहाँ पर क्या देखा देखो resistivity है आर जो है रो एल बाई यह और रो जो है अपना l ne square by a यह रो क्या था बेसिकली रो क्या था अपने यहां से derive किया रहा यह समझ में आई अपने को तो अब देखो अपन यह तो जान रहे है कि temperature change करने से कुछ ने कुछ चेंज जा रहा है अपन यहां पर यह तो पढ़ा तो वही चीज़ अपन पढ़ रहे है कि temperature चेंज करने से resistivity और resistance पर क्या चेंज आता है वह चीज़ अपन आर बराबर ml n e square तो भाई यह था और रो बराबर मेरा m e square L है आर बराबर रो भाई L लिखा में तो अगर मानलोग T temperature में मेरे पास आर नोट है T temperature में register आर नोट है ठीक है मैं temperature बढ़ाया ओपिसली बात है कि resistance बढ़ेगा मैंने delta T दी बढ़ाया स्मॉल सा delta T मैंने बढ़ाया तो मेरे पास resistance क्या हो गया आर प्लस DR हो गया तो देखो अब कैसे इस को कैसे अब करें कि आर नोट कि अब अबरा पहली चीज़ तो DR किस पर dependent करेंगी डियार इनिशल रेस्टेंब्स पर dependent करेंगी कि उसके क्लिजिन कितना और अर्नोट पर देपेंड करेंगी और DR किस पर डिपेंड कर रहा है किसे DR temperature पर डिपन करेंगा तो DR किन की चीज़ों पर depend करेगा R0 पर और temperature पर, DR जो मेरा किस पर depend करेगा, DR equal to R0 और temperature दोनों के directly proportional है, तो अपने एक constant लिया, proportional कोट आने के लिए alpha, ठीक है, DR equal to alpha R0 dt, ठीक है, alpha क्या है, temperature coefficient है, of resistance, temperature coefficient of resistance, अपने temperature coefficient resistance क्या है, अपने पास है, ठीक है, तो अपन क्या इसमें, देखो, R variable है, वहाँ पर T variable है, दोनों साई integration कर देते हैं, ठीक है, अब यहाँ पर मैं मान रहा हूँ, कि T initial पर क्या है, मेरे पास resistance कितना था, R0, और T final पर मेरे पास resistance कितना था, कि वो जो है, अपन R final के अपन बात करें, R0 क्या था, initially resistance है, जब मैंने T नहीं बढ़ाया था, तो पर माना था ना अपने, और T final पर ही है, तो integration करेंगे, DR का R के एपक्षा यहाँ पर क्या है, तो R हो जाएगा, और alpha R0 तो constant है, वह तो अपने constant माना ही है, वैसे भी वह तो constant है, R0 B के एपक्स है, DT change हो रहा है, तो DT क्या होगा, T होगा, तो अपने R क्या लिख सकते हैं, यहाँ से R क्या लिख सकते हैं, कि R final minus R0 equal to R, T I minus T F, तो alpha अपने constant माना, R माना, तो R final अपन क्या लिख सकते हैं, R0 R plus alpha T F minus T I, तो R final में पास क्या गया, R0 1 plus alpha delta T, delta T, अपने क्या लिख सकते हैं, तो R final में पास क्या गया, R0 1 plus alpha delta T, तो यहाँ तक कोई भी doubt हो, तो बोलो बेटा, कुछ समझ में नहीं आया हो, कुछ confusion हो अपने को, कुछ चीजे में दिक्कत हो, किसी को अब डिक्कत नहीं है, आगे बढ़े ही, ठीके चलो, तो बेटा, एक चीज तो R0 तो हमीशा आएगा ना, यह तो fix है, R0, depend किस पर किया, R और temperature के change पर, R0 के साथ alpha और temperature, तो coefficient अलग-अलग होगा, किस चीज के लिए, अलग-अलग material की property के लिए, मतलब एक बार मैं बात करो, delta T, तो मैंने सेम बड़ा है, अब हो सकता है, wire जो है, semiconductor है, wire जो है, semiconductor है, wire ज करेगा, R, करेगा, R, तो Rt का, resistant of T degree centigrade, R0 का, resistant of 0 degree centigrade, delta T का, जो है, आपने पास temperature, कॉपिजिजिन, तो अपने केलवीन में लेते हैं, यह चीज अपने को यादख में, तो for material, alpha positive होता है, material के लिए, alpha positive होता है, और semiconductor के लिए, अपन क्या करते है, alpha जो है, negative या, insulator के लिए, राज नोट में से मेरी कुछ कॉंटिटी माइनस हो रही है तो तो टैंप्रेयचर बढ़ाने पे रेजिस्टेंस कम हो रहा है किसके लिए semiconductor और insulator के लिए पर temperature बढ़ाने पे alpha positive है किसके लिए रेजिस्टर के लिए तो temperature बढ़ाने पर इनका resistance भी बढ़ता है ये बात अपने को पताओं चीए जैसे मेंने temperature बढ़ाया मेरा resistance भी बढ़ा और जैसे ही मेंने temperature कंड़क्टर सेमी कंड़क्टर में बढ़ाया तो मेरा resistance जो है कम हो गया ठीक है आर बराबर क्या होता है तो एल बाइए तो रो टी एल बाइए अपने रखा सेम वेसे करेंगे तो अपने पास रो का भी क्या आ जाएगा रो टी कोल टू रो वन प्लस अलफा टी ये अपने पा कर रहें कि जाएं कभी कि एक अपने को बोला अब ये condition क्या है जनर्र कंडिशन है मुझे अपने मालो एक register देखा उसको calculate कर लिया अपन पढ़ेंगे की के से register क्या जाता है अपनने calculate कर लिया अपन calculate करके उसके लगा कि और यह प्लों में अपने आट जाता है यह कुछ ग्राफ अपने को दिये हुआ है है यह information के लिए अच्छा है अपने को पता होना अच्छी है temperature बढ़ा रहा है अपन और रो अपना क्या है तो जीरो डिग्री पे भी क्या है कुछ ना कुछ कुछ पास स्याय तो कर फैसे अपने पास आपने या पैसे और larger के लिए है इसके बाद अपनेने कामिक यह था वाला यह किसके बीच में यह भी रो और टी के बीच में दिया है ती जो है अपना मिली एंपयर पर सेंटीमेटर है और टेम्टेशर पन केल विन में तो इसमें भी क्या होता है कुछ ने कुछ कि तो सब्पर्यों ऐसे की काम नहीं आते बहुत हाइं चले गए तो वाले चीज पढ़ना जरूरी है तो इसको जो है सर्कुलर में नहीं होता पूरा ऐसे करके ऐसे शेप में पूरा होता है होडा सा दंबरू की तैप में होता है और कभी-कभी क्या होता है और यहां पीम क्या है यह तो कलर क्या है वान पूर तो देखो सिस्टम कैसे बनाया वन और तू नमबर अपने तू जी जिज में होते हैं वह सो के बाद में कया है तो फिर मैं उसको क्या लिख सकता हूं यह दोनों तो क्या बताते हैं बताते हैं यह जो थड़ वाला है यह बताता है और यह देखो किसी भी चीज को अपन परफेक्टली मेजर नहीं कर सकते बात तो मैंने की की टेंपरेजर बढ़ाने पर इस्टेंज होगा तो उसमें कुछ क्या होगी उसमें कुछ हार्मोनी होगी तो परसेंटेज चेंज अप को अक्यल करेंट रिंस के बात करें बीजिए आतक羅 कने में फ़स्ट और बेंड आपने को अपनु से कि क्या होते हैं आगे वाले दो पड़े हैं तर्ड वाला बेंट जो ता है मल्टी पल देता है ओडर ओफ मेंगनिटुड मेंगनिटुड का कितना ओडर है वह अपने सब्सक्राइब कि लिए भी प्सक्राइबर में अपने को पता होना चाहिए थोड़ा सा च्छोटा कर लेता है तक इसलड़ा एक साथ फ्रें पोली जै के अ कि इसमें क्या क्या दिए हो है इसका नंबर है मल्टिप्ला और तोलरेंस अपने की लिए हैं और यह देखे लिए ब्लेक के लिए उसका नंबर अपने जीरो डिसाइड क्या हुआ है अपने नहीं क्या हुआ है अगर आपको थर्ड वाले नंबर पर दिया हुआ है और आगे कुछ भी दियो है तो इसलिए तो इतने शार है हमको केसे आद होँए बिटा याद एक बार में तो होनी नहीं प्रेक्टिस करनी पड़ेगी अब कुछ तरीके इसकी एक दो वह बता देता हूं जो अच्छी लगे वह अपना लेला कोई बोलता है वह वाली कोई बोलता है यह वाली आपको जो याद रहे वह आपकी इसाब से लिख लेना और आप बना सको आपनी बना होगे यह वह भी आते चाइगे इसको जन्रली क्या बोलते हैं बी corazón 1 बी बी तो एक बी बी रोए रोए पूरा एक साथ है बी बी को आपने लग ले रहे हैं ग्रेट बिटेन वाच ठीक है ग्रेट बिटेन इसको ग्रेट बिटेन ही रेते हैं पूर को बीबिटेन वहाच भी बूल सकते हैं लिखना चाहें तो लिख सकते हो कि बीबी रोए र्रेट बितन वहैरी गुड वह डूग लेसकते हैं और आपको ऐसे याद नहीं तो crimes याद नहीं कि तो पहली दो चीज तो ब्लेक ब्राउं दो सबको पता होता है इसे बाद रख सकते अपने को बेसिकली डारेक्ट अगर नहीं रखना चाहों तो ब्लेक बाउंड इसको उल्टा चला दो विभ्योर को पर वहां पर आई को खा जाना ठीक है और ग्रेट और वाइट को अपने को वाइट तो सबसे लास्ट में ग्रेट उसके उपपर है यह चीज अपने को पता होनी ठीक है अच्छा लगता है अधिक टीन लाइनिंग टे अपने को देती थार वाली लाइनिंग जो है यह वाली तभी आपको गोल्ड की दे तो उसमें क्या होगा प्लस माइनस 5 परसेंट शिल्वर की दे प्लस माइनस 10 प्लस माइनस 10 परसेंट और 9 नहीं नहीं दे कभी यह अपने को टोलरेंस ही नहीं है उसमें क्या होगा सबसे ज़्यदा उसी में है जोचा जिसमें कोई कलर नहीं है वहां सबसे ज्यादा कितना 20% 20% मतलब 1 by 4 मतलब जितनी भी निकाल रहो ना उसकी चांस है कि 1 by 4 3% हो सही है पूर मतलब 75% ही सही है 25% आप रिजल्ट निकाल लो तो कमसे का मेसा लो जिसके फिसे गोल्ड रिंग हो ताकि 5% ही वेरियेबल हो जद्धा अपना रिजल्ट वेरियेबल नहीं है ठीक है इसके बेस पे एक दो पिशन अपन कर लेते हैं चलिए करिए तो अपने पास है रेड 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 सिल्वर और यलो वोईलेज ब्राउन अब अपने को पता होना चीए कौनसा करणफ गया है अगर आपकी साड़ से आता है तो फीक है नहीं आता है तो जिक्त वाली बात है बताओ क्या लिखेंग इसका अंसर गॉल्ड शीलवर ब्राउं मतलब इसका मतलब तो गॉल्ड शीलवर अपने को दो क्षिशन देएं साथ में एक बार सुल कर लेते हैं ठीक है गोल्ड क्या है और गोल्ड जो है प्लस-mाइनस फाइब परसेंट व्यरिएबल है शीलवर क्या है प्लस-mाइनस 10 पर सेंटे मैं आपके लिए इसलिए बेट कर रहा हूं ताकि आप लोग इनका पता कर लो जब तक मैंने इसलिए बेरियेबल तो फिर भी आर जाएंगे पर आगे का पता हो ना चीए ठीक है रेड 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 जलोव वाइले ब्रॉड पहली बात तो आर का पता लगा तो यह तो आपने को पता लगे जाए और सबसे बात फिर क्या आएगा तो आर का क्या है तो इंटो सेकेंड वाले वाले का क्या लिख हूं मैं अब आपन ने देखा निए बीवी रो है यह पता है ना बी बी रोई अब ग्रेट बिटेलड वेरि गुड बहुच्ज वेरि गुडव ही बी रोई और ग्रेट बिटेलड वर्पेन वेरिगुड वाई तो वहां से इस होई चीच्चा भी अपने पास यहां से देख लो ना कौन कुन सा है यलो में 4 है वहां प Kathy है यलो है पिर उसके बाद है ब्राउन तो सब से उपर यह ब्राउन का क्या हो गया वोईलेट का सेवन हो गया वह यहां से आपन देखना चाहिए बीडियो लोगा कितना हो गया कि लोगा सर आपने बोला 1234 वी रोए तो अपने पास आगया 47 इंटू 10 पाउर अपने पास आगया ठीक है कर लोगे सिंपल है आगे नया टॉपिक स्टार्ट करें ठीक है चलो नया इस्टार्ट करते हैं अच्छा यहां से स्टार्ट होने वाला है तो सबसे इंपोर्टेंट टॉपिक आपका जो है ओम फ्लोव ही है ठीक है और इसको फिनिश करते हैं अपन आई करते हैं और कुशन जो है फिर उसके बाद ट्राइं करेंगे दा पोटेंशल डिफ्रेंस अक्रोस दे एंड ओफ अ कंडेक्टर इस डार एक्सप्रिमेंटल और इस ने क्या बोला जो पोटेंशल सब्से सम्ट्राइब्स करेंगे साच Wassi करणी करूंच्ण सी ऐए तो है ट्मप्रेचर प्रेशर प्लेंग आए तो समस्ट्राइबाब्स प्रपोजिए और क्रसी कंडेक्टर क्णिशन से अम रखनी पड़ेगी तो देखो भी इसमें देल भी जो आ रहा है और दारेक्ट ली प्रोपोजिनल आइवां तो वी फईनल माइनेश वीचल इक्वल टू आ रहा है ये एक्स्पेरिमेंटल था आप ने पर पॉपोज़नल ख़ेंगा था अब आपने यहां पर पॉपोज़नल करफेंगे यहां तो कों सेंट पूर्ण के लिए लिए अपने यहाओँ आया था मतलब उसका रेस्टाइंस नहीं हो रहा था हो एक उसकी फिक्स वैली दे रहा था ओमे कंडेक्टर पे लिए बात करें देशन मास अब क्या होता है कि वी और आई में यह वी और आई में ग्राफ किचा ठीक है ओमी कंडुक्टरी के लिए क्या होता है यहां पर इस्टार्टिंग पॉइंट क्या होता है ठीटा से मुझा उसके बाद थोड़ा सा वेरी कल दें ठीक है वैसे इसको जाना के साथ सीधा जाना था पर यह सीधा नहीं जाता है इसे ट आप कर सकता हूं टेंटीटा क्या होता है अब देखो माल लो यह क्वांटिटी दीवी ठीक है यह क्या है वी है यह इस दोनों क्वैंट में बात करूंट यह यहां पर कितना चेंज वाई हुआ तो डेल वी भाई आई कितना हुआ टेंटीटा अपन क्या लिखते हैं यही त तो perpendicular divide by base लिखोगे तो वो क्या हो जाएगा अपने पास 10 ठीटा हो जाएगा 10 ठीटा एक्वल टो डेल वी बाई आर जो है वो constant होगा फिर ठीटा यहां से यहां तक के लिए तो constant है ना तो वी इक्वल टू आई आर अपन इस चीज के लिए लिख देते हैं तो अपने पास क्य आई आई बराबर क्या आर बराबर क्या है रो एल बाई अपने जाना ठीक है आगे बढ़ तो वी इक्वल टू आई आर अपने को पता होना चीए current per unit area अब जो current जो फ्लो हो रहा है तो पर unit area अपने क्या लेंगे उसके current के फ्लो में लेंगे उसको अपने क्या बोला था उसको अपने जे बोला था चाहा है current density अपने जे जे इक्वल तो आई बाई अपने देखा था इस दा magnitude of uniform electric field in the conductor whose length is L then the potential difference V across the its अपने क्या पढ़ा था कि कहीं भी अगर potential difference दो जेगे के अपन बात करें ठीक है तो V equal to minus E dot DL अपने पढ़ा था व इक्वल टू इडोट DL पढ़ा था तो potential difference अपने अगर बात करें तो V equal to E dot L हो गया और E dot L मेरा क्या है रो यह समझ मैं नहीं है सबसे इंपोटेंट जे रो और L जे रो और L काहां से आया सर current density अभी पढ़ी है वहां से मैंने क्या किया दोनों के potential को बराबर कर दिया तो जे रो अपने पास E क्या हो गया जे और रो दोनों को multiply करेंगे the about relation about relation for magnitude E and J can indeed is the case in a vector अब E और J दोनों क्या है vector quantity E क्या है electric field vector quantity J क्या है ये भी vector quantity जो अपने क्या बोला था current density तो इस relation को अपन क्या कर सकते हैं कि vector की form में लिख सकते हैं E vector equal to J vector और row vector ठीक है और रो क्या सिग्मा क्या होता है वनापन रो होता है तो अपने यह पर क्या है क्या है यह अपने पास यह quantity दोनों अपने पास होने चाहिए यह क्या था कि और में conductor के लिए अपने बात कर रहे थे उसके साफसे मेरा बढ़ रहा था विक्वल टू डारेक्ली पपोजिन आई को लेके चल रहे पर हमेशा वेसा होगा नहीं अपने यूनिफॉर्म होई नहीं सकता उसमें तो यह नोन लीनियर वी आई ग्राफ के लिए अपने बात कर है अपने चैप्टर पढ़ाएंगे समीकंडक्तर वहाँ पर आएगा महीं का यह है अब इस देख लो क्या से उसमें क्या होता है कि स्टार्टिंग में जैसे वोल्टेज बढ़ाता है करन उसका स्मॉल चेंज होता है कि करन उसका क्या प्र एक ब्रेक्डाउन टाइम आता है इसके बात क्या थोड़ा सा बनाते उसके अंदर जो है तूट में लग जते हैं वह पण पढ़ेंगे तो वहां पर क्या होता एकदम से करेंट में क्या होता है तो सब्सक्राइब यह अपन गेल से मदाघ उसके लिए बात करें उसमें स्टार्टिंग में की तरह होता है फिर क्या होता है एक क्वेंट तक वह आप जाकर फिर अपन को दिया गया है अब एक कुशन जो है कि अपने आप अ वह में ले ले लेता है ठीक यह तैम अपना हो गया था हम वर्क करके लाना स्को at room temperature 0 degree the resistance of heating element is 100 ohm, calculate the temperature of the element if the resistance is found to be 117 ohm, the temperature coefficient of the resistance, temperature coefficient अपने को दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, कि उसका material के कितना है, 1.2 into 10 to power 0.7, थोड़ा scientist देने लग चाहूं, तो अपने को क्या पूचा गया है, अपने को आज टाइम पर पूचा गया है, इनिशली अपने को क्या दिया हुआ है, देखो, delta T पूचा है, क्या पूचा है, कैसे पढ़ेंगे अपने को, 8 room temperature, 0 degree पे अपने को क्या दिया है, R note अपने को दे दिया, ठीके, उसके बाद, अपने को temperature चेंज किया, उसकी वज़े से क्या हुआ, अपने फांड किया, कि R अपने पास 1.7 हो गया, temperature coefficient अपने को दिया हुआ है, तो formula लगाना, answer निकालना, मैंने question मैंने आपको दिया था, जहां पर आपको resistance निकालना था, वही मैंने question अभी यहां पे लगाया हुआ है, ठीके, तो किस-किस का answer इसमें आ गया था, एक बार comment में में आपको लिखके बताओ, ठीके, ताकि फिर अपन इसको देखें कि इसको कैसे solve करना है, अपरोच करना है, अगर सही था, तो अच्छी बात नहीं था, तो फिर अपन जो है, आगे बढ़ेंगे कि कैसे उसको solve किया जाएगा, ठीके, तो मैं बताओ कैसे इसको solve करेंगे, कि अभी जो है, आपने किया ही नहीं है, अपरो प Amanda ho에는 down-range कने गलतिया ना सकिए टीकर तो सके अपने को 가 Garcia चल्टिया हुआ इस कि शनमें किवन डारा क्या ता कि TEMPRAirdi फैर पर अपने को by लगा इंस टारिद में 0 डिग्री संटी ग्रीड करें त्यकर अृ aynı एलेमेंट 고 to 177 मतलब R जो अब हो गया मेरा R0 से बढ़के कितना हो गया 177 ठीक है the temperature coefficient resistance alpha आपने को क्या दिया हुआ था 1.7 into 10 to the power minus 4 ठीक है तो इसमें मेरे को क्या क्या data दिया हुआ है देखो इसमें मेरे को क्या given है solution अपन कर रहे है ठीक है अपने को क्या दिया हुआ है और alpha क्या दिया हुआ है 1.7 into 10 to the power minus 4 एक बार यह अपने को क्या दिया हुआ है 1.7 into 10 to the power minus centigrade तो इसमें अपने क्या फॉर्मुला पड़ा था और कैसे वेरी करता था कि सब्सक्राइब करता था और अपना जो है कोफिक्षिंट अलफा के साथ वहां से अपने आर के लिए निकाला था आर जो होता है वो क्या होता है अपना आर नोट वन प्लस अल्फा डेलट यह फॉर्मुला अपने को पता होगी अपने चीज कर सकते हैं अब मालो मेरे को फॉर्मुला पता नहीं है तो फोड़ा सा लोजिक लगाना और उसके पास जो आए उसके साब से देखना एक बार कि वह से भी इसली कर सकते हो अगर आपके पास टैम है और समय नहीं है तो अपने को फोर्मुला पता होना चाहिए टैम बचाने के लिए आर की वेल्यू क्या है मेरे पास आर की वेल्यू 117 दियो है आर नोट मेरे पास क्या है 100 डिय वाए 1 प्लस अभी अलफा वाल फार एंदे डि ठीक है तो क्या मैं इसको इदर ले जा सकता हूँ और पिसली बात ही ले जाना पड़ेगा सोल करने के लिए तो अगर सोल नहीं करना चाहते हो तब तो बात लगे पर अगर सोल करना चाहते हो तो लिजा नहीं पड़ेगा तो यहां पर मल्टिप्लायर में था यहां पर equal to क्या हो जायागा 117 upon 100 minus 1 मेरे पास है plus 1 का इधर जायागा तो minus 1 अपने पास आ गया ठीके इसको आगे solve कैसे करेंगे alpha delta मेरे पास क्या आ गया 117 ठीके LCM लिया 100 minus 100 हो जायागा क्या यह आ गया alpha delta आया मेरे पास 17 upon 100 ठीके अब मेरे को given data क्या है क्योंकि alpha की value मेरे क्या दीवी है 1.7 into 10 to the power minus 4 ठीके तो delta में यहाँ से find out कर सकता हूँ delta यहाँ से find out करना है कैसे find out कुरूँगा delta delta जो मेरे पास हो जाएगा 17 upon 100 alpha नीचे चला जाएगा alpha की value क्या है 1.7 into 10 to the power minus 4 ठीके कैसे करोगे इसको simple calculation है अगर चाहो तो डारेक्ट आता है तो आपको डारेक्ट कर लो पॉइंट आदो simple बता रहा हूँ मैं 17 से 17 cancel out हो जाएगा 10 से 10 cancel out हो जाएगा 10 to the power minus 4 और 10 multiply करो 10 to the power minus 3 बचेगा और उपड जाएगा तो 10 to the power 3 हो जाएगा ठीके या इसको मैं क्या लेक्ट चुक्ता हूँ 1000 अपन का सब यहां पे degree centigrade में लिया इसलिए डेल्टी उसमें आया अगर Kelvin में अपन कंवर्ट करेंगे तो Kelvin में कंवर्ट करने का मतलम नहीं आता हुआ बिना क्यूशनव ट्रेक्प्रेक्टिस के आप सो करेएगे नहीं हो जाएगो कि आपको किस्टरी के करना ही क्या आपन जूभ सकते हैं किसे निकाल सकते हैं क्वांटिटी दी हुई है एक कोई क्वांटिटीटी फूची यह बाकी बाकी अदर dvと लेशन क्या है अपने को पता होना चाहिए वाली ठीक है आज जो अपन पड़ रहे हैं अपने रेजिटर के बारे में पड़ाता आर बढ़ावर रोल ये पड़ाता पर थोड़ा सा इसको थोड़ा लेवल पर चले जाने देते हैं तो उसके बाद एक क्लास में क्लास करेंगे ठीक है अपन यहां पर क्या पड़ रहे हैं combination of register combination अब अपने केपिसिटर भी पड़ाता लाश्ट में ठीक है अब register का combination करना चाहते हैं किसी भी चीज़ का मतलब combination किस तैप में हो सकता है या तो मैं continue लगाओ या उसको एक छोड़ के लगाओ मतलब या तो series combination हो सकता है यहां पर बात कर रहे हैं तो रिजिस्टर में सबसे पहले वाट रहे हैं combination क्या है कि एक के पीछे एक मेंने लगा दिया तो उस पर डिफरेंस हो रहा है मतलब एक जैसे अपन सप्लाई की बात करें यहां पर सप्लाई आगया और यहां पर सप्लाई आगया ठीक है अब मैं स्रीज में करना चाहता हूं आपके घर में कुन सा connection है यह आपको समझ में आ जाएगा इसाले एक packaging यहां से प्रहिया है क्या है और ऑठीक है पिर आपको यह यहां यहां प्रहित लगानी चाहिए यह यह मैं इसका मतलब क्या है कि मैंने इसमें क्या किया मतलब क्या हो रहा है इसका मतलब मेरे पास इधर से करण्ट आया तो वह इसमें जाएगा फिर इसमें जाएगा फिर इसमें जाएगा और फिर महां पर जाएगा लास्ट पॉइंट पे जाएगा अपने घर में क्या होता है एक वा पिसके पास नोगों मतलब यहां पे सपास महालना पड़ेगा तो करेंट net निकालना पड़ेगा ळोड़ेगे पर यहां से पहरे पर यहां से यहां से यहां से यहां से गई फिर वापस यहां पर और और अपने बीच में इसे हाथ लगा दिया ठीक है तो आप में से current आई और इसे इसे लिए अब रिजिटर उदर का ज्यादा है इधर का ज्यादा है इस पर depend करेगा simple सी बात है अपना तो register क्या है अपने में तो current flow होगा इसी तो जिसे हाथ लगाएंगे धर-धर-धर-धर काम खटम ठीक है तो इस चीज से बचें औरहां कि आरे कोलेंट एड़ा होगा है यहां से यह क्रांट जा रहा है तो यह क्या हो जाएगा आयार फिक है यह क्या हो जाएगा हुआ कि i और r हो गया यहां पर क्या voltage हो गया इसके ir i और r हो टो इसमें अपन क्या करेंगे कि इसमे जितना voltage ज्य्यस समालों इसको मैं मालता हूं इसका यहां पर चीड़ा क्राइगा ठीके तो यहां से पर चonne में वर्टेज ढोगी और यहाँ पर क्या हो जाएगा जीरो जाएगा और उसको पंसौन कर लेंगे तो ओंसे अपने भील्ट मिल जाएगा यहाँ पर क्या लिल ऑख किसके हो भील्टायों हो रा सिंपल से बात है V equal to IR है अब I तो अपना क्या है constant है मतलब I तो अपन मान की चल रहे हैं कि पूरे सर्कुट में एक ही चल रहा है तो voltage directly proportional किसके हो गया R1 के मतलब R के हो गया जिसका R जादा उसके across voltage जादा drop होगा जिसका R कम उसके across voltage कम drop होगा तो V इसे लिख सकते हैं V1 बराबर I1 R1 V2 बराबर I2 R2 V3 बराबर I3 I और R3 ठीक है तो total voltage कितना हो जाएगा V बराबर V1 प्लस V2 प्लस V3 ठीक है इसको ऐसे direct भी लिख सकते हो और चाहो तो ऐसे लिख सकते हो यहां से में चला V ठीक है यहां पर इसका voltage क्या था वी 1 इसका V2 मान लो इसका V3 मान लो तो V-V1 क्योंकि voltage drop हो रहा है माइनस V2 क्योंकि voltage दोग हो रहा है माइनस V3 क्योंकि voltage दोग हो गया है यह क्या हो गया? equal to 0 positive में क्या है? बाकि सबको उजर बहे है दो तो V1 बराबर V1 plus V2 plus V3 V बराबर क्या हो गया? कि V1 plus V2 plus V3 यहां से भी वह इस चीज़ से मारी है तो अपन लूप में चलें, circuit लूप में तो उसमें voltage वाला लगा सकते हो या फिर voltage drop वाला लगा सकते हो डोनों का ही resultant सेम आता है और जिस current की direction में अपन चल रहे है पाथ में not battery or anything अगर पाथ में अपन current की direction में चल रहे हैं और वहां पर कोई resistance आ रहा है अब इसको अपन क्या लेखेंगे इसका मतलब क्या है इसका sum of the voltage across all the resistor is equal to voltage applied across the circuit अपने जितना voltage लगाया वो सारा जाके उसमें drop हो गया तो वो total कितना था अपने मान लिया कि उसका equivalent कितना था r equivalent था तो वापर voltage drop क्या हो गया i r equivalent equal to open ने क्या कर दिया i r1 plus i r2 plus i r3 ठीके मतलब क्या हुआ इसके similar मेंने ये circuit था मेरे पास r1, r2 और r3 ऐसे कुछ circuit था ठीके इसके equivalent मेंने क्या बना आया r equivalent मेंने बना दिया इसको ठीके ये r equivalent में रहो गया ये r1, ये r2 और ये r3 ये b था ये b सेम है current सेम है ठीके यहाँ पर current सेम है तो इसके across जितना voltage drop हो रहा हुआ वही चीज़ अपने आपे लीगी current सेम है तो current को अपने क्या किया common लेकि cancel out कर दिया ऐसा नहीं कि आपने 3 में प्लस लग रहा था किसलिए i common ले लो तो r1 प्लस r2 प्लस r3 तो r equivalent अपना क्या हो गया कि r1 प्लस r2 प्लस r3 मतलब क्या है मतलब समझो इससी कि series connection में register क्या हो जाते है aid हो जाते है series connection जब भी होते है register अपने क्या हो जाते है कि register अपना aid हो जाता है इसमें कोई वो वाली बात नहींग तो दिमाग में जादा रहेती है यह सी भी चीज को compare करके पढ़ोगे ना तब ज्यादा क्या होगी क्लियर्टी रहेगी मालों कोई 10 गंटे पढ़ रहा है तुम्हें पता है कि 10 गंटे में डेटा है कंजूम नहीं कर रहा हुतना मतलब वह पढ़ तो रहा है पर टाइम पास ही तो किसी का भी एक याद कर रोल और बाकी जो है उसका रिवर्स याद कर मतलब रिवर्स होता है मैं आर का ज्यादा याद करता हूं कि बच्छत अपने ने नाइन तेन बीए पढ़ाता यह अपने को पता होता है तो उसको रिवर्स करते हैं अगर हो कभी confusion हो जाए तो इसे एक तो महन रहा हो जाए तो आर बनी एक रहा हो जाएगा तो अगर स्रीज में अपने पास एंड़ेश्टर लगे हूए हों equal resistance के N register हो, मतलब ये R है, ये भी R है, ये भी R है, डेज़ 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 किया, तो R equivalent अपने पास क्या हो जाएगा, R equivalent हो जाएगा, R common लिया, 1 plus 1 plus 1, डेज़ डेज़ तो ये क्या हो जाएगा, N R अपने पास हो जाएगा, एक important result आता है, तो अपने को पता होना चाहिए, तो R resistance अपने पास स्रीज में है, तो N R हो जाएगा, जिसमें कुछ छोटी मोटी चीज़ है, तो अपने ने क्या पढ़ा, कि register का स्रीज connection पढ़ी है, तो दूसरा type का अपने पास क्या हो जाएगा, combination, parallel combination हो जाएगा, दूसरे type का combination क्या है, parallel combination है, parallel का मतलब क्या है, अब देखो, उसी example को लेके चलता है, कि अपने घर में light आ रही है, लाइट तो घर में आती है सर, आप क्या बोल रही है, light आईगी ना वेटा, तभी तो अपने घर में instrument चलेंगे, अब अपने घर में light आई यहाँ से, अपने क्या किया, अब जो है, थ्रीज में ना करके parallel क्या, parallel क्या किया मतलब, यहाँ पर मैंने लगाया, बल, ठीके, उसके बाद यहाँ पर मैंने लगायी, tube light, ठीके, और यहाँ पर मैंने चलाया, चक्री वाला पंखा, घर-घर-घर वाला, ठीके, पंखा चानी बना, उनने वाला पंखा बन गया, और इन दिन्दों के बीच में अब क्या था, अपना voltage आ रहा था, ठीके, अब एक बाद बताओ, पहले वाले series connection, यहाँ पर देखते, इसके पास across voltage drop हुआ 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 connection में अपने क्या किया कि इसमें जो है करन्ट सब में अलग अलग है क्योंकि क्या है अलग अलग जा रहा है पर इनके अक्रोस वोल्टेज क्या है कि सब्सक्राइब इस पॉइंट पर जीरो है यहां पर वोल्टेज जो होगा वी होगा यहां पर वोल्टेज सर्वी है और यहां पर अगर आपन सेरीज में कर रहे हैं तो उसमें कम जा रहा है मतलब उसमें वोल्टीज कम जा रहा है एक पर लाइन में बच्चों को और इक के रहे हैं तो अपने के कम होता गया तो नेक्स वाले बच्चे के पास अपने उनको चोईस में डिवाइड करना है वह उसकी मर्जी से आके एक केला ले सकता है तो लाश्ट वाले के पास तो क्या हो उसके पास चीज को अपने क्या किया अब उसी चीज को अपने क्या क्या तो यहां पर क्या हो रहा है कि वोल्टेज से आप तो इसम हो रहा है तो अपन क्या जानते हैं हम तो यह जानते हैं और अगर ज़्यादा है आई कम होगा तो आई और आई का क्या होगा अगर वोल्टेज Scorpion में सेम ले रहा हूं तो R inversely proportional to 1 upon I हो गया, या I लिखना चाहो तो inversely proportional to 1 upon R हो गया, यह चीज़ समझ में आई, inversely मतलब कि आगर मैं तेरे को दूँगा, और जोड से मैंने दी, तो तो बिलकुल नहीं देगा, तो पहले ही डेहर हो गया, पर अगर तेने मेरे को दे ली, तो मैं पहले ही डेहर हो जा ज़्यादा लगा दिया अपने, तो उसमें वहाँ पर क्या होगा, उसके across current कम जाएदा, तो V equal to I वहाँ पर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, voltage drop वहाँ पर कितना हो जाएगा, approximately V हो जाएगा, मतलब बराबर V हो जाएगा, किसी के across voltage कम है, ठीके, voltage मानलो कम, मतलब resistance कम है, current, voltage आ रहा है जाएगा, ठीके, अब resistance है कम, तो V equal to क्या होगा, I R होगा, अब R मानलो बहुत कम रख रहा हूँ, R को बहुत कम रखा अपन, बहुत ही जादा कम, मतलब छोटा सा, I क्या हो जाएगा, बहुत जादा हो जाएगा, I R कम हुआ अपने पास, तो I क्या हो जाएग जा रहा है, तो voltage जादा आ गया, अपने वहाँ पे R तो कम रखा हुआ था, I मेरे पास जादा हो गया, तो I जादा हुआ, तो वहाँ से current flow जाएगा, तो क्या होगा, वहाँ पे heat चलो होगा, I square R T जो अपन बढ़ते हैं, energy depreciation पढ़ेंगे आगे, कोई डिक्कताली बात नही के लिए बात करने हैं, तो वहाँ पे क्या होगा, current जादा हो जाएगा, तो wire पिगल जाता है, और circuit ब्रेक कर देता है, इसलिए अपने internal circuit फोल्ट में होगा, तो इसमें क्या होगा, I अलग अलग होगा, R तो भी R की value अलग अलग है, तो I की value अलग होगा, अपन ने माल लिय अलग है, R1, R2, R3, तीन रजिस्टर अपन लगा है, V अगर यहाँ पे मेरा voltage, मैंने V दिया, I current उसमें जा रहा है, तो I current क्या होगा, divide हो जाएगा, I1 में, I2 में, I3 में, ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पे अपन clean कर लेते हैं, इस वाली चीद को, ताकि comparison में बढ़िया रहे हैं बटा, equivalent circuit क्या है, मैंने equivalent circuit रहे लिया, उसके equivalent circuit क्या है, यह अपने इसके equivalent कर लिया, तो V उतना ही जा रहा है, I और R ही जा रहा है, ठीक है, अब देखो, इसमें समझने वाली चीज क्या है, कि इसके across voltage जो है, क्या है, V है, तो इन तीनों के across voltage भी है, और यहाँ पे इसक कितना हो जाएगा, इसके across voltage कितना हो जाएगा, I1, R1, ठीक है, इसके across voltage क्या हो जाएगा, कि I2, R2, और इसके across voltage क्या हो जाएगा, I3, R3, ठीक है, I3, R3 अपने पास voltage, अब इसके across voltage जो है, इसके across voltage बराबर होगा, ठीक है, अब इसके across voltage क्या है, I into R equivalent, ठीक है, I into R equivalent क्या हो गया voltage हो गया मेरा तो ये तो बोल रहा है कि I जो है अब देखो इसमें क्या property लगी कि current divide हो रहा है तो current को मैं इसे लिख सकता हूँ कि I जो मेरा कितने part में divide हुआ I जो हो गया वो क्या हुआ I1 plus I2 plus I3 ठीक है I1 plus I2 plus I3 अपने पास हो गया तो I की value रख तो I तो divide हो आना तो I की value रखेंगे तो I की value यहाँ पर क्या है सर यहाँ पर तो I की value क्या आगी मेरे पार I equal to V upon R equivalent और यहाँ पर I की value क्या रही है कि सर I की value इसमें I की value क्या रही है V upon R equal R1 आई टो की वेल्यू के आ रही वी अपॉन आ रही है वहां पर रखेंगे तो अपने पास सोलिशन आएगा बहुत फर्दर अपन लिखा हुआ है तो यहां पर क्या आता है देर है देर इस पोतेंशल डॉप अकोस इच रहर रिश्टर के अक्रोस अपोतेंशल डॉप हो रहा है चरण इन एच रिश्टर इस इंवर्सली प्रोपोजनल टू डवेल्यू अपने देखा आई वन जो है वी इंट। आर वन के हो रहा है अपने इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, I directly proportional to R हो गया, इंवर्सली proportional to R हो गया, इवर्स भी लिख सकते हैं, I, R जो है, inversely proportional to I हो, तो I1 बराबर V by R1, I2 बराबर V by R3, I3 बराबर V by R3 हो गया, तो I total I कितना हो गया, इस circuit में total I क्या हो गया, I1 plus I2 plus I3, it is the current flowing in the circuit, is the sum of the current in the individual resistance, ठीके, तो अपने पास R equivalent क्या आगया, 1 upon R equivalent equal to 1 upon R1 plus 1 upon R2 plus 1 upon R3, ठीके, R equivalent अपने पास आगया ये, R1 plus R2 plus R3, अब इसको मानलोग केपिस्टिन सा अपन compare करें, parallel में अपन केपिस्टिन लगाते रहें, तो वहाँ पे क्या होता था, C1 बराबर C1 plus C2 plus C3 हो जाता, तो वहाँ भी अपन देखेंगें, तो वहाँ से क्या हो जाएगा, कि वो भी इसका इनिवर, इसका जो register होगा, उसमें अलग होगा, और उसका अलग होगा, अपन यहाँ पर करें, 2 की बाद, 2 register की बाद करें, तो मैंने क्या लिए, 2 register ले लिए, अब मालो मैंने same 2 register, same quantity किये, पहले R1, R2 से देख लो, और फिर अपन same लेके एक बाद देखना है, ठीके, यह मैंने R1 ले लिया, यह R2 ले लिया, अब इसका मैं क्या निका लूँगा, R equivalent, और अपोन R equivalent क्या हो गया, अमें पास, 1 अपोन R1 प्लस 1 अपोन R2, तो सबसे पहले क्या करो, सबसे पहले सर, इसनका L से हम अपन ले लिते हैं, और अपोन R equivalent अपने पास क्या हो गया, कि R2 प्लस R1 अपोन R1 दोट R1 इंटू R2 अपने पास आ गया हो, ठीके, R1 और R2, ठीके, R equivalent में लिखूंगा, तो क्या हो जाएगा, R1 प्लस R2, R1 इंटू R2, अभी इनिवर्स हो गया ना, बिटा, R1 इंटू R2 डिवाइड बाई R1 प्लस R2, इसमें कोई doubt है, डारेक्ट लिखल देखना चाहो, तो अपने इनीचे किया होगा है, तो R equivalent क्या हो गया, R1 प्लस R2 डिवाइड बाई R1 प्लस R2, ठीके, इसमें देखना चाहो, इसर R जो है, अगर मानलो मेरेको दो रिष्टर, सेम दिए होगा है, ठीके, ऐसे मेरेको R दिया हुआ है, ये भी R दिया, इनका equivalent में निकालना चाहो, तो इसमें R equivalent क्या होगा, इसर यहाँ पर रख देते हैं, कि पहला वाला R है, सेकेंड वाला R है, पर्ष्ट वाला क्या है, R है, प्लस R है, तो ये क्या हो गया, ये सर हो गया, R by 2, क्या ये सही है, कि नहीं है, पहले ये बताओ, सबसे important चीज पहले है, ये सही है की नहीं है, अपने ये किया, जो R equivalent सही है की नहीं, इसर ये तो सही सही लग रहा है अपने पास, तो ठीक है, फिर तीन दिश्टर लो, तीन दिश्टर में क्या होगा, 1 upon R, R plus 1 upon R, 2, 1 upon, same R के तीन दिश्टर लिए, कि R equivalent क्या होगा, 1 upon R equivalent equal to 1 upon R, plus 1 upon R, प्लस 1 upon R, तो उपर क्या, 1 plus 1 plus 1, 3 हो गया, और नीचे क्या हो गया, R हो गया, तो वो क्या हो गया, R by 3 हो गया, अगर मैं 3 के लिए बात करूं, मैंने एक और R इसमें या पर जोग गया, ठीक है, अब इसका एक बार देख लिए, किसे करेंगे इस वाली चीज को, समझ में आ रहा है ना बिटा, किलेर हो रहा है ना टोपी, कुछ दिक्कत तो नहीं आ रही है, दिक्कत आ रही है, तो कमेंट में लिखके बदा दो, ताकि उसको पन एक बार फिर से रिविजन कर लेंगे, अगर इसा लगेगा तो अपने को, अब इसका मैं R इक्वलेंट ल जायेगा, R by 3, ठीके, यहां तक किलेर है की नहीं, क्योंकि यह वाली प्रोपर्टी अच्छी आती है, अपने को पता होना चाहिए, यहां तक अपना सबका किलेर है की नहीं है, समझ में आ रहा है की नहीं आ रहा बिटा, अगर नहीं आ रहा तो बोलो, ताकि उस वाली जाएगा, मैंने N register series में लगा दिया, तो मैंने जब N register series में करूंगा, तो महां पर क्या हो जाएगा, R equivalent में, 3 की जाएगा, N ही तो है, मैंने 2 रखा तो 2 आगया, अब N रखना हो तो R by N आपने पार, ठीके, तो एक जो है important result यह भी होता है, जब अपने R register जो है, parallel में connect कर द N हो गया, इनको सब को मैंने parallel में connect कर दिया, तो उसका result क्या आता है, यह आ जाता है, ठीक है, समझ में आया, इसमें कोई doubt दिक्कत हो, तो बताओ, यहां तक के लिए है अपने पास, अब देखो, ज़रूरी थोड़ी है, अपन किसी सीच को series में लगाए, और किसी सीच को parallel मे लगाए, आपन mix भी तो कर सकते हैं, मेरा मन हुआ, सर्क कुछ रिस्टर तो में series में लगाऊँगा, जहां पर मेरा कुछ ज्यादा current नहीं चाहिए, और कुछ रिस्टर में लगाऊँगा, पेरलल में, जहां पर मेरा कुछ चीज होगी, मैंने कुछ चीज तो क्या है, देख आप मेरे को लगा, कि मैंने यहां पर दो चीजें ऐसे पेरलल में लगा दिए, और उसके बाद क्या कहिया, फिर series में लगा दिए, अब यह तो पेरलल है ना series है, इसको भी solve करना पड़ेगा, तो mixing of combination, mix combination अपन पड़ेगे, mix combination मतलब यह series में, यह series में है, दोनों parallel है और यह series में है, तो सबसे पेले क्या करते हैं, कि parallel हूरे को soul कर लो, या, क्या तो इसको पेले solve कर लो, या इसको पेले solve कर लो, दोनों को साथ में भी solve कर लो, और उसको एAK combine मना दो, समझ मेह आए बात, फिर इन तो नोगा धो solve कर लो, तो इसoly कीullen है, mixing group के अधीक, अलग-अलग तर the equivalent register corresponding to the mixing grouping can be found by the one of the following method उसमें अपन बहुस सारे method use कर सकते हैं अपन इसमें अभी जो है कुछ successive reduction वाला method पार रहे हैं method of successive rejection method of successive rejection मतलब कि उसमें reduce करते जाओ जो आपको दिख रहा है स्रीज में है उसको सोल करो जो आपको दिख रहा है पहले लेल में उसको सोल करो और देरे-देरे करके अपने इसमें क्या है जैसे this method is based on the simplification of circuit by successive rejection of the series in parallel यह अपने पास एक एक्जाम वाल है अब इसमें सोचों के से करोगे अपने को दोनों को आर ए और बी के है ए और बी के बीच में अपने क्या नेकालना है और बी के बीच में इक्व एक्वलेंट रिष्टन काला है अब अर्क available ड्रप चैसलोप में किया रहा है तो कून सा उसमें हुआ तो सोल कर लो नहीं करेंट वहा पर सेम जा रहा है कि दिवाइड हो रहा है अगर इसके बाद हो गुंक के जा रहा है तो क्या मैं इस पर सबसे पहले किस नोट को से ओल करूंगा इस वाले नोट ठीक है अब तीन रिजिस्टर स्रीज में मेरे पास लगे हुए जिनका मेंगनिटीड हो सकता है लगे यहां पर रहे टू रहे आ रहे मेरे पास एक्विलेंट का क्या होता है कि सर आर एक्विलेंट जो होता है यहां पर तो डारेक आर 1 प्लस जोगी अपने को यहां पर क्लस प्लस आर अपने को दिया हुआ है वह थो चलकार आ पको उलिजर में हो इसलोडे को मेंने हटाया इस पौले ब्लोक को किया कर दिया इससे से फ्लेस कर ठीक है फिर से डाइक है approach उसे डार्यक्त लग जाएगा पर इनदीज्ब इयहां पे करंट भापस खुत-पर तो यहां पे निलगा सकता अब यहां पे मैंने देखा करंट एक डिवाइड हो रहा है दो डिवाइड हो रहा है अब दो डिवाइड हो रहे है मतलब पेलल में और वापस जाके मिक्स हो गया यहां से करंड गया और इस पॉइंट पर वापस मिक्स हो गया अब देखो इसमें यहां से करंड गया ठीक है इस करंड पर य upon r2 यह क्या होता है बन upon r equivalent के लिए आर equivalent के लिए तो अपने क्या लिखा था कि r1.r2 divided by r1 plus r2 अगर rr दोनों से में तो by 2 हो जाता है r की value divided by 2 तो 4r divided by 2 तो वापस से क्या हो गया जी सर इसकी जगह replace करके मैं जो है एक नया रिष्ट लगा हूँगा और वो मेरे पास क्या होगा कि वो जो है मेरे पास 2r का होगा यह 2r अपने यहां से 2r का अपने यहां पर लगा लिए तो अपने को के लिए रहे यह वाली जी जटाए यहां पर आर आर वे साही रहा उसके similar two r लग जया और इसको फिर अपने यहसे कर ले अपका इसमें फिर वापस से हो रहा है वही यह 3 नों स्रीज में आगया इसको फिर solve करो इस तीनों को स्रीज में किया मैने तो यह फिर मेरे पास यहां अब और इसको जो फिर 4R के साथ होगा तो 2R इस पूरे को मैंने क्या लिख लिया कि मैंने इस पूरे को क्या लिख लिया इस पूरे को ही मैंने यहां पर 2R जमाने तो इस पूरे को अपनने क्या माना कि इस पूरे को अपनने 2R मानेगे ठोल कर सकते हैं अब 2R, R, R आपस से 4R हो गया और 4R, 4R फिर से पहले दिन में तो अपने पास क्या आगया 2R आगया और R और R का कॉंबिनिशन में देखूंगा तो मेरे पास A और B के equivalent क्या आगया कि A और B point के equivalent मेरे पास R equivalent जो है R equivalent between A and B मेरे पास क्या आगया है तो कोई दिक्कत वाली बात में है ृ ठीक है अब देखो ये तो एक पहला मेहरता सकसरिशन मेहरत कहीं बार इसे आजाते हैं तो पता ही नहीं लगेगा सथ पता नहीं लगेगा मतलब पता ही नहीं लगेगा कि कैस दो तो उसके लिए कुछ तरी की में ठधाडव है थीक है थोड़ा सा आपको इसे लगेगा सर केसे में थारे पता केसे लगेगा किसके अक्रोस है पर थोड़ी सी अपने को इसमें परेगी एक चीज क्या कि पहली चीज सीमेट्री की हो सकता है कोई सिमेट्री हो symmetry होगा तो उसमें क्या गड़ हैं तो यह method of symmetry method of symmetry में क्या होता है कि एक अपन लाइन ड्रो करते हैं a line drop cross the circuit perpendicular to the line joining the two points between which is registered to be found सबसे important line नहीं है perpendicular to the line joining of the two points between the resistance is to be found a line पर अपन discussion करेंगे ठीक है समझ में आगी तो अच्छी बात ही नहीं तो अपन डिसक्राइब which divide a circuit in two mirror image of a line of the symmetry मतलब उस लाइन के सामने क्या है mirror image this line is an equipotential यह लाइन क्या होती है कि वह लाइन जो होगी जिसको मैं draw करूंगा वह equipotential होगी मतलब उस point पे sub point equipotential होगी ठीक है the point of symmetry is false junction यह कोई real नहीं है false junction होता है current was not gate reduction at this point current वहां पे क्या होता है ऐसा नहीं है वहाँ पे current गया हो जाता है ठीक है by separating the element carrying in the same current the current is made in the soul by the method of symmetry मतलब क्या होता है वहाँ पे current तो flow हो रहा है और वह ऐसा बना रहा है कि इस point पे जो है voltage हो रहा है voltage होने का मतलब क्या है कि current महां से जा रहा है तो कुछने कुछ deficit होगा वे call me okay अपड़े point में सबसे पहली बात क्या कि कि आपन ने बात कि को ले कर डिवाश्य मेरे को सिमेट्री बनानी है तो क्या इस circuit में symmetry में कैसे की सकता हूं कि carbonate सबसे पहले इस को मेनी से सीथा साथ वह बात है इसां को अधर बीच इसको में क्या होगा अब इसमें क्या होगा ये इक वी पोटेंशिल का मतलब क्या देखें यहां पर करन जा रहा हुँगा आई आब टीन पार्ट में डिवाइड़ा आई वन आई टु और आई थी ठीके यह जितना यहां पे ड्रॉप हुआ ठीक है यहां पे कुछ द्रॉप हुआ इसके अक्रोस में भाइब यहां पे डिवाइड हुआ तो इस पॉइंट पे आके यहां पे क्या सारे करण्ट जो यहां से अब देखो आए थितना डिवाइड होगा वह एक बाव बताओ यह सिमिलर है इस पॉइंट का इस पॉइंट का क्या हो जाएगा कि पोनेशार्स का है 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 औरो is में इसको इंडीपेंडेन्ट स्कूं सब्सक्राइक चुकर इस fact you as I As a कि इस में इसको में एक फुर्य के इस पोइंट इस पॉइंट सफ्वार्गिन्टा यहांOULD पूरा तो वह था ही और इस पॉइंट इस प्वार्गेक पूले रहे जीज अपने को पता हो चाहिए मेरा रिमेज जब लेंगे या सिमेट्रिक ओफ लेंगे तब नहीं हटाएंगे क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा ठटप सवाल इजी बन जाते हैं यह नहीं पड़ोगे तो भी सोल होगा पक्का है होगा कोई दिक्कत नहीं आए ठीक है पर दोनों तरीके से पंसोल कर देख लेंगे उसमें करण निकालना पड़ेगा व्र हो इतना अब एक बहुता यहां पर मैंने यहीं तो कि मैं किना कि यहाँ से इतना करन्ट यहा यहाँ से जितना करन्ट गया उत्न ही करण्ट वापस गया मतलब क्या है यह करंग भूम के यहां पर एड़ो बात तो ली ना आई डिया रहा है तो यहां भी ऊपनॉत में गोन पर यहां से गर आई जा रहा है तो यहां से भी क्या होगा वापस आए आएगा तो आए क्या है आए इसे तो मतलब क्या हुआ यह यहां पे रहा है कि यहां पर क्या होगा कि क्या क्या मानते हैं यहां से अगर कोई करेंट आ रहा है और इस दोनों क्या है जाती है और देखो इसको देखने वे शुल करोगे तो पहले यहां से डोप निकालोगे फिर उसको इक्यूलेंट करोगे तो वह जड़ा रीकेट हो जाता है क्या करते हैं इस वाले में सिमेट्रिक बना अब सिमेट्रिक जैसे ही मनें अपने खुल जाएगें कि जैसे ही symmetric बनती है वैसे अपने को पता लग जाता है कि कैसे इसको solve जाना है ठीके क्या सीरीज में है क्या parallel में है तो देखें यह B point था यह A point था इसके बीच में अपने को निकालना था तो यहां से मैं गया यह R है यह भी R है R है R है क्या है यह क्या है तो इन दोनों करेंगे इनकी जगापन क्या रख देंगे बताओ भई तो आर डो आड़ बाई वाई अपने पास 2R by 3 अपना या हो गया और ये ये भी क्या हो गया ये अपना 2R by 3 हो गया कलती तो नहीं है न बटा देख लो भाई 1 upon क्या करोगे 1 upon R करोगे 1 upon 2R करोगे LCM लोगे तो 2 plus 1 होगा 3 होगा समझ में आया कोई दिक्कत नहीं है तो अच्छा है आगे बढ़ते हैं अब ये तीनों क्या होगे सिरीज में होगे आर 2R plus 3 और तो 2R plus 2R plus 3 कितना हो गया 2R अब यह मोग बोलना सा 2R किसलिए आर और और 2R plus 2R plus 3 अपना पास आगया तो 3 LCM ले लो 3 टू जा 6 6 6 और 2 8 तो यह equivalent आगया R by 3 मतलब क्या होगा अगर इसको मैं equivalent circuit यहाँ पे डिरो करूं तो क्या आएगा आए अपने पास कि यह point B यह point A सर आपने बताया और यहाँ पे बीच में तो था हा क्या था 2R था सर और उर उपर भी क्या बनता यह पर यह B आ रही यह तो यह तो यहाँ पर 2R भाई 3 यहां पर जो मेरे पास आया वह 8R by 3 अपने पास स्थानं आर्वन क्या है बेटा उन अपौन आ एक्वेलेंटनी क्या लिखो गेखेशले रघुलेंगा आप only this up in touch क्याई हो गया इस Сब्सक्राइब और हो गया चाहो तो क्या लिभ सकता हूं हे गाधा इंफ यह का रबादर और यह गाधा था ले कृण को इन के seaweed अगर समझ में नाया तु यह से कर लेना ठीक है और 오래 क्या लिख जखता हूँ 3 upon 4 R अपने से लिख सकते हैं ठीक है LCM ले लो LCM क्या आएगा सर LCM आएगा 4R टूक से और 3 अपने पास 1 upon R equivalent है R equivalent उपर ले जाओगे तो अपने पास answer क्या आगया 4R by 5 अपने पास यह जो है अपना answer आगया ऊक्तुसर्च आएं के समझ में आया नहीं समझ में आया जाओगे जबबार गाले तुअन के यह जाथ हैं तो एक बार वापस से इसको करके देंगे इसको soul करके देखनाा वह जब हमताना वह से एक बार इसमें विट्राय कर एक आएब स्था अब कि ये दो पोइंट है ए और बीचने सिमेट्रिल लाएं ठीक है इनके बीच में जुनेट्रिल लगाऊगे तो क्या होगा है सरी शिमेट्री ओफ एक्सिस क्या यह मान सकते हैं कि हाँ जारा भाई नारा जुराया आज बोर्ड मेरे से हैं ठीक है symmetry of axis ही होगी मेरे पास मैंने symmetry of axis ये वाली माल ले क्या इसके आज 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 पास मेरे दिमेज है याँ पे रख दिया तो same to same है आर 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 सारे same है अब क्या ये point और ये point same potential पे है और ये point और ये point same potential है अब मैं बात कर रहा हूँ ये point और ये point VV है और इनके बीच में register R है ठीक है आप एक बाद बताओ उसमें से current flow होगा की नहीं होगा पहले ये बाद बताओ अपने को ये बात समझ में आ रही हैं सी ये मैं किस में से current fly होगा की नहीं होगा अगर current whole होगा तो क्यों होगा ete止 रिच्टोन ब्रीज बताया था कि वने पैसे पर नहीं होता है आप्शारे का होने का मतलब क्या है कि नहीं हो ये क filme Üर को फरक नहीं पड़ मेरा current दुदर जाही लिए यहां से इधर गया तो चुप यहां पे चला गया यहां से इधर आया यहां पर चुप इधर चला गया यहां और पास हे ही नहीं अब यह क्या ता जुन-जुन-जुन-जुन करके सीधा निकल गया फो यहां से इधर चला गया यह सिधा और यहां सीधा तो कैसे बन जाएगा आपना यह यह बनते ही मज़ा आगे अपने दिख की गया सीधा और यह तीनों क्या है पहलेल में हैं में पास इसे हो गए यह तो मज़ा आगया और यह क्या हो गया यह भी टू आरे और आपने बताया था कि सब सेंदियो तो जितने हैं उसको लिखो और उसके नीचे नंबर लिख दो कितना रिश्टेंस कि मैंने कितने पेलल में डाले हैं तो टू आर भाई थिर अपने लिख दिया तो अपना अन्सर आगया तो और वाई method पढ़ें कि पहले कुछन जोलिंग करें रहें पड़ी लेता है कि क्रिशन फिर आप ऊठाख लगा थे के नोडल मेथड क्या हैं अपन को क्या है नोडल में से हैं स्थेके नोड किसको बोलते हैं कि इसी भी जंच्छन या मैं रोड के अपन बात कर रहे हैं जहां पर अच्छा बना हुआ है तो नोड से रचाने के लिए अपन से प्रपान तो अगर इसके बीच में बीट रहती तो अपन उसको क्या करेंगे तो नोड पिक्स कर लो अगर उसके बीच में रेइस्टर है तो उसको एक जगा पर ले आओ यहां पर अपने को डिसाइड करना होता है और उसके बेस पर बात करें अब सर्कीट में होगा नोड क्या होगा तो नोड क्या हो जाएगा तो वेंड टू आर कनेक्टेड भी अग कंडक्टिंग वायर हेविंग जीरो रेजिस्टेंस दो पोटेंशल दिपरेंस अक्रोस दवायर विकम जीरो इट इस दा तू नोड विल हेव सेम पोटेंशल मतलब क्या है कि आगर दो पॉइंट अपन ने दिए ठीक है एक पॉइंट में यहां दे र देखनी अभी यहां पे कुछ लगावाता नीचे तो क्या यह दोनों पॉइंट सेम पोटेंशल पर होगये होंगे की नहीं होंगे अगर मालनों यहां पर कुछ करण्ट आ रही है तो सबसे पहले और कहां पर जाना चाहेगे कि अपन ने देखा था कि शोटे इस पास में ज जादा टाइम लगा कुछ शो ट्रिक देख लेते हैं हमेशा इजी वे जरूरी नहीं है इजी वे अच्छा हो पर इजी वे इंसान हमेशा जाता है वैसे करण्ट है करण्ट चाहती है कि उसके पात में रेजिस्टर ही दिन हो तो सिंपल सा वह वायर में जाना चाहिए अब तो यह कुछ नोड को भी इस नोड के बराबर कर देंगा यहां से इसको जोइंट कर दूंगा तो यहां पर मान लो ऐसे कुछ एक रेजिटर श्क को यहां से और उसको जगह यह रेजिस्टर लाके यहां पर चिता दो तो क्या हो जाएगा नोड जंग्छन हो जाता है एक जोग हो जाता है ठीक है अब नोडल को सोल करते साहें कुछ पॉइंट अपने स्टेप बाइस्टेप दिखें विसो देखो कोई ऐसा पिक्स नहीं है अपने ही सा सब्सक्राइब करना पड़ेगा कि नोड सेम पोटेंशल वाले हैं नोड किनकिन पॉइंट को अपने को देना है नोड काहां काहां देना है वह सबसे पहले आइडेंटिफाइब करो वहां पर क्या है ना मार्किंग डाल लो या तो 1 2 3 4 आप जैसे वन डाला वन डेश डाल सेम पोटेंशल पर 1 1 डेश डाल लो उसको अपन जोइन कर देंगे या फिर ABCD डाल लो ठीके सेकिन क्या है कि डी डॉड दा सरकीट एंड केल्कुलेट दा एक्विलेंट रिश्टेंट इसे कि अगर आ रहा है तो वहां पर क्या करो उसको रीडुरो जैसे इसमें अपन बात और शोड़ा साब पहले छोटी इस पर फिर अपन बड़े बढ़े और यहां पर यहां से यहां पर फाइम क्या होगा तो अब इस पोटेंशल यहां रिश्टर आ गया बीच में तो सेम नहीं हो सकता तो इसको आपन ने क्या वहां गया कि मैंने माग ठीक़े और ये मेरा पास क्या हो गया वी भी हो गया ठीक़े अब इसको में रीडरो क्या सकता हूँ सिंपल सा हेडि कोछ पॉिट जो जुट अपने point मने ऊसको draw कर लो ZY Навी कोई मOOK ऐस um यह हो जरू ही नहीं है तुम कोई step मतलब शिंपल सा डियाग्राम अपने को चार पॉइंट लेने चार पॉइंट कहीं भी ले लिए यह मैंने वीवन ले लिया और में पास यह ले लिया ठीके ट्राइब करो कि वो क्रोस नहों मतलब कोई ऐसा नहों कि उपर से और लेपिंग करनी पड़े अपने तो फिर क्या हो गया और हमेशा वहां पर पॉइंट करो अगर पॉइंट डो नहीं करोगे तो दिक्त आएगे अब यह क्या है अपने इतने पास ले लिए यहां पर मैंने मेरा वीवन ले लिया और यहां पर यहां पर यह समझ में आई बात यहां पर मैं वीवन ले लेता हूं और यहां पर वी ले लेता हूं उसका रिजन भी बताऊंगा मैंने इसा क्यों लिया वैसमें इसा ही क्यों लिया मैंने क्यों उसको वीवन वीवन को चैनल क्या है और वीवन क्या है वीवन और वीवन की पास है ठीक है तो वीवन या वी ले लुए समझ में आया क्यों वे कि बिच में पात करो है बाद कि बीच कि न रखेसे लगभ एसे हैं ड्झी के बीच में कितना सब्सक्राइल ऩुब न कर दो से वी के बीच में कितना लगा हुआ है कि सर वी से वी के बीच में भी एक रजिस्टर लगा हुआ है जिसको आर अपन बोल ठीक है यहां तक की लिए अब बात करें वी और वीवन के बीच में क्या है सर वी और वीवन के बीच में दो रजिस्टर है ऐसे एक रजिस्टर यह है 1 वी 30 के बीच को क्या फाइंड आउट किस्हारा अपने को फाइंड आउट करना है यहां पर इसके बीच में एक पे ऑट्वां के इइसा बनाक ही नहीं बना कि डायगराम में खाली है अब एक बाँ बताओ इसमें क्या हुọn अगर में यहां से देखूँ तो क्रण जाने वाली बात ही नहीं ना तो क्या हो आएगा इसमें चला जाएगा क्योंकि यह सेंपोटेंचेल और यहां पर जो है पूटेशल भीवन ड्रोप होई नहीं रहा तो इहां पर मतलब करन और चला गया वी और वी वी क्या अपना क्या था वे आप कीचके लंबा कर दुंगा उसको खीच के छोटा कर दुंगा उसका क्रेस्ट कर दूसरी चीज वाले क्ुशिन सारे प्रैक्टिस कर लेना उसके अग्ने को बनाएगे को नोर से भी कर लेना ज़्यादा डिफिकल्ट लगे ऐसा लगे देखने में बहुत ज़दा तुसको सिमेट्रिल से करने का ट्राय करना ठीक है वह सा रेक्विशन प्रेक्टिस करना इसका एक्विशन अपन बेसिक से पंचालू करते हैं हमएं फायद प्रेंट ट्रोप इनमें क्या है और प्रेंशल कितना ड्रोप हुआ है यह बताओ इसमें तो इस्टार्ट करो कैसे कि इस कुषन को करेंगे अप्रोज कैसे करेंगी तो क्या मेरे को यहाँ पे दूरे इसमें दिख़ रहे हैं तो यहाँ तो एक रिस्टर है आ है यह होर है और यह यह स्टो बीधिया हुगा क्या इसमें क्या किया है tab हभरत्य आपने होगा क्या कि आथ किश बना ये जो है किसराепने लिए मेरे वोल्टेज कितना है कि यहां पर 12 वोल्ट वहते आ गया है कि अगर मैं कालना चाहँ तो करंट मेरा क्या आ सिंपर रशाट्टीछन है वीबाई आर होता है आइब वी बराबर आई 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 और वीबाई आर तो कितना होगा यहां पर कितना दिया हुआ है अपने क्या लिकाला तू और तो फोर वोल्ट का पोटेंशल हो रहा है तो यहां पर कितना होगा कि कि यहां पर कितना दो पॉल्ट होगा है तो यहां पर 12 से जला यहां तो यह पर यहां पर 12 एड़ इस पॉइंट पर 12 वेड़ थे तो वही जो है यहां पर ट्रॉब को पता लग गया कि यहां पर और हो गया यहां पर एक रिर ठीक है किले रे अपने को पता लए एक क्यूशन और अपन देख लेते हैं ठीक है यह क्यूशन करके दोगा find current and potential drop in each register ठीक है करके देखो कैसे होगा try करके देखो पीटा कैसे होगा तो अपन क्या है try नहीं करेंगे तो दिक्कत आएगी करके देखो इसमें कैसे होगा simple दी बात है कौन सा combination है सर यह simple parallel combination है इसमें mix combination नहीं नहीं mix के भी अपन करेंगे पर इसमें parallel है तो 12 वोल्ट है तो 12 वोल्ट इसके across 12 वोल्ट जाएगा यहाँ पर इजर अगर मैं 12 वोल्ट बोलू इसको यहाँ पर मेरा 0 वोल्ट होगा तो current क्या होगा कि सर पहले इन दोनों को solve करना पड़ेगा तो equivalent कैसे निकालेंगा इन दोनों में 3 और 1 है तो 1 upon equivalent क्या दूंगा में 1 upon R equivalent मेरे पास होगा 1 upon 3 plus 1 upon 6 बरावर 6 LCM लिया तो मेरे पास क्या आगया 2 plus 1 अब equivalent की बात करूं तो R equivalent मेरे पास क्या आगया देखो एरो लगा रखा है एक्वल नहीं लगा रखा है ठीक है तो 6 by 3 equal to 2 आगया मेरे पास ठीक है आप डारेक्ट करना चाहो तो इसे भी कर सकते हो 3 into 6 divided by 3 plus 6 तो क्या हो गया 3 into 6 divided by 9 चीन्थिया नींग और 2 अपने पास आ गया R equivalent equal to 2 मतलब क्या है कि एक सर्किट मेरे पास ऐसा आ रहा है जिसमें R जो है 2 है और 12 वोल्ट की बेटरी रहे तो करन्ट अपने यहां से find out कर सकते हैं आराम से कर सकते हैं V बराबर IR से करो करन्ट अपना क्या अच्छी आगिए ना बिटा के लिए अब देखों की नों का रिष्ठर यहां पर भी अपने अगर मालों में इसको 3-6 मान की जलता तो क्या होता किसमें जारा करेंट होता सबसे पहले एक कंपेरीजन वाल भी अपने को पता होना जाए अभी इसको सोल कर लें त पर निया ख़ो वाई किसके फुर्पॉजिन नर्म निढवाई निवाईड ओगा सर इनवर्सली होगा किसके रिश्टर में मतलब जितना इदर जाएगा उतना ही अधर जाएगा वी बराबर आया हाँ तो है पहले वाले कलिशन में देखें आई क्या हो जाएगा तो क्या है आपर क्या है 12 और 6 अपने पास मतलब क्या हुआ चार और धो इंकर और यहां पर वापस देखो तो मिठ्पास खालगे संदों 2 था जा स्पाइं है उतनी इसे को कमपेर खर लो तोग करें थे मिलेंगे हैं हुआ में लगा दिया और वही मैंने बारा वोल्टी बेट लगा इसका एक्विलेंट क्या बनेगा इसका एक्विलेंट कुछ ऐसा बन जाएगा ठीक है तोड़ा सा उल्टा मेंने बना दिया कंफिजमन तो न तू इंटू 4 इंटू 2 डिवाइड बाई 2 प्लस 4 6 हो जाएगा तो तू से 3 बार तो 4 बाई 3 अपना जाएगा बारा वी बराबर आयार होता है आही निकालूँगा डी बाई यार करूँगा तो इसमें तो सिमिलर आ रहा है पर इसमें कुछ अलगा तो यहां तक अपने पड़ा कुछ ट्रीक जानेंगे कुछ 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 इंट करेंगे तो अच्छे से इसके कुछ पढ़ लेना बात करने के लिए खेली हो कोई डाउट हो तो पूछ लिया करो तो इस्टार्ट कहां से करते हैं यह अपने कर लिया था एक बाप फिर से समझना है इसको तो फाइंट करेंड एंट पूटेशल ड्रोप इन इच रिज़ता देखो यहां पर अपने को पोटेंशल ड्रोप औ अपन एक्वेलेंट सर्कीट बना लेंगे 3 और 6 पेरलल में तो कैसे जूड़ेंगे वन अपन अर्वन प्लस वन अपन आर्टू यह आपन क्या कर सकते हैं आर्वन आर्टू डिवाइड भाई आर्टू साथ ठीक है तो क्या हो जाएगा 6 इंटू 3 डिवाइड बाई 9 6 प्ल डिवाइड बाई 3 प्लस 6 जो क्या हो जागा 3 इंटू 6 डिवाइड बाई 9 9 3 जा 3 2 जा तो आर्टू आपना और आई बराबर क्या जाएगा आई बराबर क्यों बाई टी लिख होगे है वी बराबर आई यार से अपन आई के लिख लेंगे वी बाई यार तो भी क्या आपना 12 और आर कितना है टू तो आई क्या हो गया 6 इंटू जा अब अपने को एक चीज़िसा फाइंड आउट करने की पर साइड में मतलब कैसे इ क्लोगते लीख होगा वी बराबर डू नहें की वेट चाल बना जायर रहा है तो यहां के कि सचाल यहां करंट हिवाइड होगा तो कैसे होगा जैसे मालों यह से आई करेंट आरहा है अब इसमें क्या रहा है आइवन करेंट मैंने मान लिया कि आइवन करेंट इस वाले में जा रहा है और आरवन आर्टू यहां पर रिष्ट्र लगे हुए ठीक है अपने क्या देखा आई एक्वल टू वी भाई आरवन होगा यहां पर अब आइवन ड्रेशियो लुका यहां उन दोमाड़ों इन दौनों के पोटेशियो वी है इसमें भी वी होगा इसमें अब मेरेको पता है इसमें टोटल करेंट कितना टोटल करना से इश में डिवाइड किस रेशू में हो रहा है कि सर 1 upon र 2 और बन और र 2 कि और अब मालोकर इसको आपको केन्ज़ करना है कि इसमें दूड्डीक्ला करना हो से अपने पास के आज आई यहां पर अपने को रेशू निकालना है तो टोटल इसमें क्या हो गया और मेरे को निकालना है आई का अपने को बोल सकते हो यह अपने को पता होना चीए ठीक है यह चीज अपने को पता होना चीए बैसिकली अपने को क्या पता होगा आई वन आई तुका अपने को रेश्यो निकालना है तो इस एकजांपल में थोड़ा था देटा के साथ करेंगे तो कि लेड़ी जिदें जल्दी ज़्यादा हो जाएगे इसमें क्या होगा कि टोटल करंट जो है मेरा तेन यहां से इस सरकीट में टोटल करंट मेरा टेन इंपर जा रहा है कुस्स सरकीट था मैंने वन टू थ्री ओम के रिज्टर लगा लिए अब मैरे को आई वन आई टू करना है टिके सबसे मैं पहले मैं रेश्यों ले रहा हूं की रेशें क्या होगा कि इनवर्सलियो और रिश बीच में constant है तो i inversely proportional हो गया 1 by r के तो i1 का ratio i2 का ratio i3 का ratio लोगा 1 upon 1 upon 1 इसको similar कर लो 6 से सब में multiply कर दो तो अपने को पास क्या आगया 6 3 और 2 ये क्या ratio आपने पास ये आया i1 i2 i3 का ratio आगया पर फिक है में पास total है कि तो кусajami यो झोहरे में पास टैनियुक अब मेरे निकालना है ठीक है आइवन में कैसे का लूंगा आईवन का मतलब मेरे को कितना जा रहे से इन दोनों का recognition सी में क्या करूंगा गरूंगा और डिवाइड दूसे वाले रिश्टर था इसका अब इसमें सर बोलोगे रेश्यो कैसे निकालेंगे सर अपन तो वन अपन आरवन आरटू से यहाँ पर या फिर आईवन का वेल्यू के जो रेश्यो आ रहा है उसका वेश्यो रख दिया मैंने आईवन डिवाइड बाई टोटल आई का प्र यहाँ पर यहाँ पर लेकिन न्युमेरिकल वेल्यू से थोड़ा पर के लिए हो जाएगा तो आईवन क्या हो गया इसका वेश्यो और उसका तो रेश्यो वाला फ्रेक्शन है थोड़ा सा मैथे मेटेमेटिकल ले अगर इसमें कन्यों तो डिरेक्ट अपने में में थर्फ निकालना कोई दिक्कत वाली बास यहाँ पर देखो यहाँ पर जैसे क्या हो गया वी अपने पास आएगा वी क्या हो जाएगा और वहां से इसको डिवाइड करें ठीके नेक्ट कुस कुशन आज मैं अच्छे वाले लाया हूं तो यह वाली चीज इसमें देख बास जब उसको पैलल में किया जाता है तो स्मूल आर ओम के रिजिटर है और उनको पैलल में किया जाता है तो थीक है अब आपने इनको क्या के स्रीज में क्या नेट कॉम्बिनेशन उड हेव अरे इस्टेंज इन ओम एक्वल टू क्या ओप्शन अपने पास होगा यह अपने को बताना इसमें तो एक बार करके देखो कैसे करेंगे इस वाली चीज को पता है आप लोगों को बैसे आता है यह वाली चीज आपने पड़ी है अपने इसको समझा भी था लास्ट में मैंने बोला भी था यह अच्छी चीज है इसमें आना चीज है अपने को ठीके आता है ना बिटा कि नहीं आता चलो करते हैं इसको क्या होता है पेरलेल में जब होता है अपने पास कि पेरलेल में सर अपने पास होगा तो क्या हो जाएगा पेरलेल में कि R equivalent मैंने क्या बोला था parallel में अपने पास होता है सेम है R के end register रखे हुए है मतलब R ऐसे है फिर parallel में connected है R register parallel में कैसे connected है R register ऐसे ये R फिर ये R सब R है parallel में connected होते ही तो क्या होता है 1 upon R plus 1 upon R plus 1 upon R R अपने पास capital R क्या आएगा capital R आएगा 1 upon R करोगे पर 1 upon R करोगे तो equivalent register उसने क्या बोला कि capital R है R equivalent आपने वापर क्या लिखते हैं कि जितने उसके register होगे divide by है ये समझ में आया की नहीं आया पहले ये वाली चीज समझ में आनी चाहिए ये वाली चीज समझ में आनी चाहिए ये वढ़ना फिर आगी नहीं बढ़ पाएंगे कैसे जिसे ये जो हैं एक register दिया हुआ है दो रजिस्तर दिया हुआ है तीन रजिस्तर तीन को लेके कर लेते हैं जो इन की value है उसमें दिश्मेल आपनने तो क्या होगा कि 119-293 हो गया रेकुलेंट्स नोगा नोगा सथे लेका आपने पास क्या एक अब मतलब समझ देशका कि आप यहां पर आर की लिवागी अब उसने क्या पूला इब इस रेइस्टेर वर कनेक्टेड इन सीरी अब यह जो राइस्टेर है ना सारे यह रेइस्टर अपने पहले पहले लाल मिलिये अब इनको उठा के मैं स्रीज में कनेक्ट करेंगे कैसे कने इन सब को सब्सक्राइब में इसे सब्सक्राइब सेम नंबर और दिए ख्लोट फिर और प्लस ऑर क्या होगाए कि इन के लिए ले रहा हूं तो क्या हो जाएगा तो यहां पर एंटू स्कूल और हो जाएगा अगर मैं इसको तो उसा किया कर रहा हूं? तो n into r हो जाएगा सर र की value क्या है? अपने पास r की value है n into capital r यहाँ पर सब में capital r है तो r की form में अपने को लाना पड़ेगा अब यह सोच हो की सर अप्रोच किसे किया? r की form में दिया ओधा तो मेरे र की form में small r को राना पड़ेगा, मैं उसको nr नहीं लिख सकता हूँ तो क्या हो जाएगा option, यहाँ पर मैं nr से multiply कर दूँ n dot n capital r, तो मेरे पास option क्या जाएगा, n square r अपना जाएगा ठीक है, समझ में आया, यह example समझ में आया, तो comment में लिखके बताओ बिटा, देखो अगर बोलोगे नहीं पता नहीं लगाएगा कि कैसे क्या कर चल रहा है, अपन लिखेंगे नहीं बात, मतलब response नहीं करेंगे, तो कैसे उस वाली चीज को आपको कैसे पता लगाएगा, कि यहाँ सर नहीं आ रहा है, कहीं गलती होगी तो उसको फिर clear करे करेंगे, समझ में नहीं आएगा, तो उस पर doubt होगा, तो कुछ उस पर discussion करेंगे, ठीक है, तो यह सब चीज समझ में आई, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं हो नहीं है, चलो, आगे बढ़ते हैं, next question देख लेते हैं, कुशन, electric current में, current electricity में, कुशन important है, कुशन से ही लगाने बेठते हैं, तब नहीं समझ में आथा, क्यों, क्योंकि अपने कुशन प्रेक्टिस नहीं की होती है, कुशन पर concept को क्लेटी नहीं लाया होता, तो कुशन इसके जरूरी है, ठीक है, इसमें देखते हैं, क्या दिया हो है, six register of three ohm, each are connected, अपना 1994 का है, ठीक है, तो important ह यह है, यह है, यह है, ताकि आपको पता लगे की, क्यूशन इजी आते हैं, जादा हाड नहीं आते हैं, six register of three ohm, each are connected along the side of the ihexagon, and three register of six ohm, each are connected along the AC, ठीक है, AC, AD and AF, as shown in the figure, the equivalent register between AB and equal to, AB के बीच में equivalent resistance क्या होगा, A और B के बीच में equivalent resistance क्या होगा, ऐसे वो connected अपने को दिये हो ठीक है, तो इसको कैसे solve करोगे, यह चीज़ आपको पता होनी चीज़, देखो, इसमें तो फिर भी बोल दिया कि ऐसे diagram दिया हुआ है, माल लो आपको diagram ही नहीं दिया हुआ था, आपको hexagon बोला है, बोला है कि नहीं बोला है, आपको बोला है ना वापकी hexagon है, hexagon बनाओ चार-पांच, थ्रियों के register रखे हुए है, उसने ऐसा बोला है बोला है अगर वो नहीं भी देता ना, कि अपने को क्या बोला है, अपने को अगर वो diagram नहीं दिया, माल लो उसने diagram नहीं दिया, फिर क्या करते हैं, फिर तो बनाना ही पड़ता ना, उसने क्या बोला कि each side पे 3 ohm के register दिये हुए है, ऐसे उसने बोल दिया, और A और B को उसने क्या किया, कि उसने बोला बाकी जो mid side है, ठीक है, अब यह से क्या बोल सकता है, वो यहाँ पे, और यहाँ पे, अब वो point देकर उसने बोल दिया, कि 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, और 4, अब एक बाँ बताओ, इन दोनों दिखे हैं, वहाँ पे उसने register जोडने को बोल दिया, ऐसे बोल सकता है, कि on opposite point of the hexagon are connected with a resistance of 6 ohm, मतलब A, B को छोड़ के बाकी सब पे, ऐसे बाकी सब point पे, ऐसे जाओगे, तो आप पे अपने पास C आएगा, D आएगा, अब वहाँ पे उसने naming कर दी, C, D, E, और F, तो अगर एक जगन बना हुआ है, थोड़ा format इसमें अच्छा दिख रहा होगा, उसमें थोड़ा सा आपने को बनाएंगे, तो ज्यादा आपने को लगेगा, कि सर यसे किसे बना दिये, ठीके, तो अब इसको equivalent register निकालना है, कहां A और B की बीच में, क्या आपन निकाल सकते है, equivalent register, कै निकालना केस है, simplification forms है, अपन सबसे पहले simplification form देखते है, symmetry, symmetry सब बाद में देखते है, क्या मैं निकाल सकता हूँ, वरोसा हो गया, A और B के बीच में देखना है, सबसे पहले मैं क्या जाओंगा, यहां से कहीं भी जाओंगा, current क्या होगा, डिवैड होगा, A और B के बीच स्रीज में है, तो अपने पास equivalent register क्या हो जागा, 6 ohm आ जाएगा, इसका equivalent क्या आगया, इसका equivalent आगया, अपने पास 6 ohm, ठीके, अब यह 6 ohm, इस 6 ohm register के साथ क्या parallel में है, इसको मैं इधर निकाल के बताऊं आपको, A और E के बीच की बात करते हैं, A और E point के बीच में, A के register तो डूडा हुआ है, 6 ohm का, ठीके, और अपने यह equivalent निकाला, यह भी 6 ohm का हो गया, तो यह 6 ohm और E 6 ohm, यह क्या दोनों होगे, पेरलल में होगे, तो दो register अपने पास parallel में है, उनका equivalent क्या होता है, कि सर आपने बताया था, और हमें भी अच्छे से आता है, आप तो कि 2 equivalent register उनका parallel, अगर equivalent है, तो r by 2 हो जाएगा, यहाँ पे 2 हैं, तो r by 2 हो जाएगा, तो 6 ohm, 6 is skip ed, 3 और 3 और 3 और 3 फिर क्या हो जाएगा, उनका फिर वापस से 6 हो जाएगा, और 6 or 6 वापस से क्या आ जाएगे, parallel में हो जाएगे तो 3 ohm तो ये सीरीज में तो यह हो जाएगा सिक्स हो जाएगा और थी और वापस से स्रीज में तो क्या हो जएगा तो फाइनल जो पने पास आएगा वह क्या एगा एप और प्रीपॉैंट के बीचे में 10 आयाएगा एक 16 Punkte अपना रिजल्टेंट क्या हो जाएगा ए और बी पॉइंट के बीच में यह भी अगर सिक्सों में तो मैं अंधर में थी ओम लगा देगा ठीक है देख लो एक बार के से अपने यह दोनों सीज में अंधर के सब्सक्राइब और अच्छे के सब्सक्राइब उसके वाले है जो अच्छे वाले हो यहीं पे लें लेते हैं कुशन थोड़े सोल करने प्रहें आपको नहीं करोगे तो ज्ट्रत आईगी करोगे तो ज्यादा समझ में आयगा चीज एक लिया रोई थोड़ा बेसिक से लेता हैं क्यूशन अपने जो R1, R2 वा ले लिए थे क्यूशन में आपके लिए लिख लाया ठीक है दो वायर है अपने पास जिनकी रेडियस ओफ क्रो सेक्षिन जो है आर दिया आपने पास आर अपने को गीवन है गीवन डाटा पर यहां पे लिख लेता है ठीक है मैं क्यूशन पढ़के बता रहा हूं और असाथ के साथ अपन सॉल करते हैं बट अप दू डिफेन्ट मतेयरला आर कनेक्टेट तोगेदर टू एंड टू एंड इंसरीज उसकी मतेयल की जो है अलग-अलग है अपने क्या किया उन दोनों को कि सीरीज में कनेक्ट कर जया एसे कर दो कर दिक है ठीक है If the dimension, if the density of charge carry through the wire of two wires are in the ratio of 1 ratio 4 इसकी charge density carry की जो wire है वो क्या है 1 ratio 4 इसको A मान लो इसको B मान लो R इन का सहम है तो उसके लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ठीके अब इसमें क्या पूछा है The drift velocity of electron in two wire will be in ratio मतलब क्या है बेसिकली बात क्या है कि drift velocity अपने को पूछी गई है इन दोनों wire के जिसकी अपने को J का ratio दिया हुआ है तो इसको कैसे निखालेंगे बताओ इसको कैसे निकालेंगे सोचो इसके बारे में ये किसका ratio है जे 1 ratio, जे 2, जे A ratio, जे B का ratio अपने को दिया हुआ है तो इसको कैसे निकालेंगे सोचो इसके बारे में अपने को इसमें क्या दिया हुआ है अपने को कैसे निकालना है वो अपने को पता होना चीए तो क्या अपन जानते हैं कि I क्या होता है वीडी अपने को दिया हुआ है और अपने को क्या पूछा है अपने को पूछा है कि current का अपने को drift velocity का ratio अपने को बताना है ठीक है, drift velocity of electron of two wire will be the ratio of, ठीक है, अपने को ये दिया हुआ है, ठीक है, वी ए और वी बता दो, या फिर उल्टा रिवर्स में बता दो, कुछ भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, वी ए और वी बता सकते हैं वन, ये अपने पास पता करना है अपने को, अपने को क्या बताना ह आपने को क्या आता है? इस पने को क्या याद आता है? अपने को क्या याद है? वी ना क्या होती है? i equal to n e a v d ठीक है तुम लोग वीना से भी याद रख सकते हो ठीक है अपने को क्या दिया हुआ है कि करंट उसमें क्या दिया हुआ है पता नहीं है ठीक है एरिया क्या है इसर एरिया सेम है तो इस वाली टर्म को तो अपन रिमूव कर देते है डायक लिप अपन लाने को जिस कर और अपने को यहां पता है disp reducingLaughter क्या होगा जोए डोनी वायर में मेरे को पता है कि i मेरे को दिया हुआ है याइवन बर्दाबर अटू मेरे को दिया हुआ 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 है तो मेरे पास number of छ線म्बर ऊफ से क्या होता है इंसीत हैएगी तो वी जो है वीडी Patrol क्या हो और अपने को क्या दिया वन बाई फोर और में वी ए आपउं वीवी निकालना चाहूं तो मेरे पास क्या जाएगा कि वन बाई फोर इसमें दिया वाय एंटू की वेल्यू उपर फॉर अपन बंबाइब पास आंसर आजेए अब दिखने में तो बड़ा-बयानक चीज दिख थी पर आंसर क्या निकाल मैं आंसर तो शोटा सा रेश्यों डारेक्टिंगे इस बहुत कर जाती है वह आपने एंड के लिया था कि एक जो अब एक और किशन करते हैं अब करने आई फ्लो थ्रो आ यूनिफॉर्म वायर अब दाइश्यों करते हैं मृश्यों वायर एक वायर इक दूसरा वायर अपने को क्या दिया हुआ है इसका डायमेटर दिया हुआ है तो के钟 current दोनों में से flow जो हो रहा है वो भी सेम है ठीक है if the mean drift velocity of electron तो अपने को क्या find out करना है a current दुबारा मैं पढ़ देता हूं आपको लोगे के लिए a current flow through a uniform wire of diameter d when the mean drift velocity is v vd को main drift velocity is v ठीक है vd जो अपने v से ले लिया the same current flow through a wire of diameter d by 2 i यहां पर क्या है i जो है मेरा क्या है same है ठीक है दोनों के लिए i same हो गया diameter change हो रहा है ठीक है same matter if mean drift velocity of electron तो i same रखने के लिए इसका vd क्या होगा यह अपन से पूछा है ठीक है option अपने को क्या अपने को दिया हुआ है v by 4 b अपने को दिया हुआ है v by 2 c अपने को दिया हुआ है 4 b और d अपने को दिया हुआ है 2 simple सा इत्मा साई question है अच्छा question है थोड़ा सा बस logical लगाना आना चीए कि कैसे अपने इसको करेंगे तो बताओ इसको कैसे करेंगे क्या option आएगा कमेंट में लिखके बताओ क्या option आता है बता कमेंट में लिखके बताओ थाकि पता लग जाए तो आराम से उसको कर लेंगे चलो करके दे am a a अपना क्या आता है किसर आई तो दोनों में सेम अपने मों तो यह क्या होता है सबसे देखो यह में क्यों एक फर्मूला यार्व याद आता है ? i1 is 3are बजिए अब अपने को इस तर्म में हर तर्म होनी कि अगर आक भी ठर्म पता नहीं है तो इस अ कuation को नहीं करका है व पर üzबांज तो लुंगों में हो रहे हैं तो चैन्चोह पानीए बलाव में न शीक्म た om कि मान लो आई जो है आई वन इसमें माना आई इसमें माना तो सेम रखना है तो अपने को दोनों बराबर करने पड़ेंगे तो अपने पास क्या हो गया ए वी डी ठीक है एक वल तो अपने को क्या करना पड़ेगा ए जो है डी बाइटू का एडिया और इसमें क्या हो जाएग तो यह वाली term मेरे को find out करना है, ठीक है, तो यह अपने को क्या दिया हुआ है, यह अपने को v दिया हुआ है, तो v, d अपने को find out करना है, तो क्या हो गया, area of full upon, इसका area of d by 2 पे, area of d पे और area of d by 2 into v, यह term अपन आराम से निकाल सकते हैं, एक equal to क्या होगा, अपने पास area क्या हो गया, pi r square होगा, जिसमें radius में अपन बात कर रहे हैं, तो वहाँ पे जो अपना क्या हो जाएगा, r square अपना क्या होगा, d by 2 change हुआ, तो d by 2 का square, और d square मेरे पास आजाएगा, area क्या होता है, pi r square होगा, r square में यह क्या हो गया, by pi 2 constant है, यह क्या हो गया, d by 2 का square, और यह मेर पास दी स्क्वाइर आजाएगा दोनों से अपन के इंसल आउट करेंगे तो वन बाई फोर भी अपने पास आंसर जाएगा वन बाई फोर भी अपने पास अंसर भी आवा ठीक है अच्छा क्यूशन था समझ मैं कैसे क्यूशन अप्रोच करते हैं थोड़ी सी चीज़ें आगे चलो एक और रेश्टर का अच्छा क्यूशन है बहुत ही अच्छा क्यूशन है अच्छा तो मैं क्या बोले इसको थोड़ा जग्राफ है एक डाइमेंशन एक अंडुक्टर विट रेक्टिंगूलर क्रोस सेक्शन एरिया है एक डाइमेंशन एक रेक्टिंगूलर अपने को अपना पायर जो अपने को दिया हुआ है वो ऐसा दिया हुआ है ऐसा कि सर इसका जो है अपने को दिया हुआ है ऐसा अपने को दिया हुआ है ठीक है यह जो इसकी लेंथ है यह 2A है यह A है ठीक है और मैं यहाँ पर इसको लेकर जाओ ठीक है यह अपने को यहां पर मान लो और यह इसा दिया हुआ है इसकी जो यह वाली लेंट है यह अपने को दिया हुई है फोर है ठीक है तोड़ा कंफिज में तो नहीं है आप है कि फोर है अपने को यह वाला दिया हुआ है और इसकी लेंट दिया हुई है मतलब यह वाला क्रोशेक्षिन ही रहा, a by 2 का दिया हुआ है, यह अपने को 4a दिया हुआ है, अब इसमें मान दो, यह अपने x-axis है, यह अपनी y-axis है, और यह अपनी z-axis बाहर की साइड में मान की कर दो, यह से जो है मेरी z-axis है, तो उसने क्या बोला, कि a, 2a और 4a अपने प दिया हुआ है, यहाँ पर b point दिया हुआ है, ऐसे b की साइड पर जो अपना area अपने उसको जो register बोला, वो x बोल दिया, ठीक है, यह गोला लगा रहा हूँ ताकि आपको confusion नहों हो, ठीक है, c से d की साइड, c से d की साइड यहाँ पर आपन कहीं से भी निकालो, वो area से माल ज तो x, y और z में अपने को comparison करना है, option अपने को क्या दिया हुआ है, a दिया हुआ है, x बराबर y बराबर z, b दिया हुआ है, x गेटर देन y, गेटर देन z, c दिया हुआ है, अपने को y, गेटर देन z, गेटर देन x, और d दिया हुआ है, ठीक है, यह चीज अपने को दी तो अपने को इसमें अपना रेजिस्टर में क्या जानते हैं कि आर बराबर क्या होता है आज बराबर रो यह होता है थोड़ा सा क्यूशन अलग है इसको उठा देखने यह ताइए कंसिजन बिल्कुल ना हो आप तो वह और तो कि जैसे ही उसने रिश्टर पुछ आपने दिमाग में क्या आना चाहिए उसने लेंथ और डैमेंशन दी ना तो बटई जैसे ही लेंथ और डैमेंशन देखो तो आपके मन में फोर्मूला आना चाहिए कि आर क्या होता है आर बराबर अब यहाँ B by A I by A यहां पर चीज क्या आगी एल और बात आगी यह क्या होता है अगर मैं X कि बात करूं कि आगा ऐने एकसिए यह वाला गया कितनी के मेरे पास के अधार क्या नियुक्त आसे यह आगे वाई क्या है मेरे पास कि वाई सर इस डारेक्शन में तो वाई में लेंथ कितनी आगी वाई में लेंथ ये वाली तो अपने पास आगी एरिया क्या गया कि एंटु फोर ठीक है J के अपन बात करें då उपने पास क्या हो गया J मे लेंथ अपन तो जेड में लेंथ क्या है में पास एफ अर एरिया कितना अगया मेरे पास टुए इंट्टी पॉर ठीक है एसे एक एंशु वेसे भी देखोगे तो अपने पास रिजल क्या है आराम से दिखत वाली बात-में क्या झांस यहां से मैं देखूंगा सबसे small quantity कौन से, divide में जिसके पास number ज़्यादा है, वो सबसे small आ गई, Z मेरे पास क्या हो जाएगा, अब देखो इसमें क्या है, R1 ratio R2 ratio R3, तीनों का ratio ले लो, या तो, तो इसमें क्या कर दो, ये cancel out कर दो, ये cancel out कर दो, ये cancel out कर दिया, 2 से 2 हो गया, तो ये क्या है, 2 by A, ये क्या है, ये क्या है, ये, वो 2 by A हुआ, ये, ये क्या हुआ, ये जो है, 1 by 2 A हुआ, ये क्या हो गया, 1 by 2 A, अब ये अपने पास क्या हो गया, कि ये अपने पास हो गया, 1 by A, ठीक है, तो कौन सी quantity सबसे ज़्यादा होगी अब यहां से आराम से comparison कर दो सकते हो कोई दिक्कत नहीं है इसमें किसी को दिक्कत दिए बिटा समझ में आगए कैसे अपने ज़्यादा कम किया अपने पास क्या हो गया कौन सीटी quantity सबसे ज़्यादा हो गई या कम हो गई तो सिंपल सी बात है एक्स गेटर देन वाई गेटर देन ज़्यादा अपने पास आगया वाई वन बाई एक को कुछ quantity मान लो एक्स तो यहाँ पे यह तू एकस है वो क्या है हाफ एकस है और वो कुछ आ ज़्यादा ही आ रहा है तो यहां से चलते हैं आपन और यह अपने कुछ किशन देखे एक्वलेंट रिष्टर तुम निकाल लोगे इसमें तो कोई दिक्कत वाली बात होना ही नहीं चाहिए आराम से निकाल सकते हैं हो गया बनेगा इसा कुछ मेरे पास ऑष्टर और एख के बीच में नहीं है तो मैं क्या करूंगा नाइन इंटु 6 दिवाइड बाइन प्लस 6 तो 9 इंटु 6 दिवाइड बाइ 15 से मुल्टिप्लाइक हो रहा है तो 5 और 2 तो अपने पास क्या देया 18 बाइट इंपल था वैसे देखने पर लग रहा था अब किसी को यह सड़ने जली-जली कैसे कर देया कोई बात निया आराम से ए और बी के बीच में इफेक्टिव रिश्टन निकालना है इसलिए लिए एक्जामपल ताकि अपने को फिर फोड़े डिफिकल्ट में जाएंगे शीट सोल करेंगे ताकि दिक्कत निया थी क्या थे पैलल में है तो मैं क्या करूंगा शिक्स बाइट्री मेरे पास तू और अगर एक्टा क्यों आ जाए तो देखते हैं अपने उड़ा देंगे तो यह दिक्कत वाली बात ठीके आगे बड़े इसमें अब कॉंसर्ट कुछ जान लेते हैं कुछ अच्छी से कुटी किरिचोफ लो देख लेते हैं अब ठीक किरिचोफ लो लो क्या कहता है किरिचोफ लो वे से हमने पढ़ा आrar आई-फैन भुए लिख्टा वाली बात तो आनी नुक्किये ठीक और basically किर्शोप के क्या दोला लो दो टाइप के देखिए एक तो इसने बोला था kurz कि लिए और दूसरा क्या बोला था चैसे पॉला था कि क्या करणड के लिए बोला कि एक प्योंट पर आने वाले कितना होता है कि जितना ऊस्मइशन होता है वह क्या होता है या होता है कि Exactly के साथ जिसको लेना चाहते है तो अपने को क्या दिया हुआ है कि छोफ लोग क्या है देहर आट टू लोग जीवन बाइदा के चोफ और डिटर्माइन ऑफ पोटेंशल डिफेंस इन करेंट इन डिफेंट ब्रांच और एनी कॉम्पलीट नेटवर्क जहां पर कहीं भी नेट और जंक्षन लोबीस को बोलते हैं कैसी जंक्षन पर आने वाली जो करण्ट है वो जाने वाली करण्ट के बराबर होगी मतलब एक गेट से कोई आ रहा है तो दूसरे गेट से क्या होगा वो बराबर क्वांट्रीटिट होगी जितने इस रूम में आया यह वाला बंद कर द यह सिंपल साल हो है इफ एन एलेक्टिक सर्कीट यह जेब्रिक सम ओप दा करन्ट मीटिंग एट एनी जंग्छन इस दा सर्कीट ओप जीरो यह क्या लिख सकतो में चार जनों से दस रूपे लिए और एक को 40 रूपे दे अब आये मेरे पास कितने 40 और मैंने कितने दिये 40 तो क्या हो गया जीरो हो जाएगा और क्या बोल सकते है अपनल इस सम अब दा करन्ट एंट्रिंग दे जंग्छन इंग्छन मतलब क्या है किसी भी एक जंग्छन में मालो यह जंग्छन इंग्छनए अब मẹं को पता नहीं कहीं यहां से करंट आज आ रहा था कहीं यहां से करंट आ रहा था कहीं यहां से करंड़़़ग अब करंडार तो लिखेंगे तो फिगर से अपन क्या देख सकते हैं आई 1 प्लस आई 2 प्लस आई 3 प्लस आई 4 अने वाला करन्ट माइनस आई 5 क्यों को जा रहा है ठीक है उसके लिए माइनस 9 लिए इक्वल टू 0 अपन लिख सकते हैं तो मैं क्या लिख सकता हूं कि मैं लिख सकता हूँ मेरा कि i5 यहां के लिख देते हैं i5 जो होगा वो क्या हो जाएगा i1 प्लस i2 प्लस i3 प्लस i4 ठीक है इसमें कोई दिक्कत वाली बात दूसरा लोग पढ़ लेते हैं या कुछ एक्जांपल देखें सेकेंड लोग पढ़ लेते हैं साथ के साथ पिर एक जांपल एक साथ देखेंगे तो सेकेंड लोग और जिसको बोल सकते हैं लूप लोग बोल सकते हैं किसी लूप में चलने पर अब लूप क्या होता है लूप क्या होता है एक क्लोज पाथ लूप अपन ने देखा था कि close surface अपन बनाएंगे लूप बनाएंगे तो circuit में क्या होगा कि junction पे close path आएगा तो उस close path में जब भी अपन चलेंगे पहले path device decide कर लो और उस close path में जब भी चलोगे तो वहां पे क्या होगा potential जो है zero हो जाएगा if any close circuit the algebraic sum of emf and algebraic sum of potential drop is zero मतलब वहां पे emf और potential drop equal to zero होगा मतलब मैं बोल सकता हूँ sigma ir plus sigma e यह किसके लिए है यह register के लिए बेटरी जहां पे लगी हुई है तो वहां पे i current flow हो रहा है तो वहां पे जो potential drop हो रहा है plus sigma e जो होगा वो क्या हो जाएगा zero हो जाए ठीक है अब साइन के सांथ कैसे लोगे जो drop होगा उसको negative ले ले लेना जो नहीं होगा उसको positive ले लेना एक circuit मेरे को दिया हुआ है यहां से क्या है current जाएगा कुछ आई यहां से current मेरे पास आए गय अब देखो इस points से चला एसे चल के चल के चल के वापस इस पॉइंट परी के अगेशंटे मानते हैं तो बेटरी में negative से positive जाने पर और पॉजेटिव साइन लोगे तो फिर क्या होगा कि करंट की डारेक्शन में जाने पर अगर तुम जो है डारेक्शन प्लड देते हो कि पोजेटिव से में जाऊंगा सब्सक्राइब में तो इस एक्वेशन में अगर यहाँ डारेक्शन और तो पूरा डाले ना और उसको लेकर चलओ तो पूरी तरह उसी को लेकर चलना हर example उसी से solve करना, अगर mix किया तो दिक्कत आ जाएगी, तो अपन negative से positive चले, तो plus ही आया अब फिर अपन current की direction में आ रहे है, current ओपिसली बात है positive से निकलेगा और minus में आएगा, negative side पर आएगा, ठीके, तो इसकी direction में गया, यहाँ potential drop क्या होगा, कि minus I R 1, और इसके cross potential drop क्या होगा, I R 2, अपने देखा है, V equal to I R होता है, तो अपने E minus I R 1 minus I R 2 equal to V 0, मतलब किसी भी लूप में चलने पर, अपन वहाँ पर यह वाली equation दिख सकता है, अब हो सकता है, मानलो, कि यहाँ से कहीं, मतलब कोई यहाँ पर बना दिया, यहाँ पर रजिट लगा दिया अपने, और फिर उसके बाद यहाँ पर उसको करके और यहाँ पर अपने जोड दिया, ठिके, पर जो आएक हो ऐगाid, तो the for I R 2 जई connect तो यहां पर क्या हो जाएगा फिर आइटू करनेटी देड़ जाएगा वापस आके आइवन प्लस आइटू जाएगा तो उसमें कैसे जाना है उसमें थोड़ा सब्सक्राइब को अपनी बेंडिंग करेंगे चीज करेंगे और यह चीज समझ में कब आएगी जब एक्जांप पलसोर करो गया तो वहां पर चीज और आसानी से समझ में आ जाएगी इसको भी क्या हो गया है और टोमेटिक चलने लग गया क्या है तो थोड़ा सा लेंग्वेज की फॉर्म में देख लेते हैं वाहिल मुविंग फॉर्म नेगेटिव तो पोजेटिव कर्मिनल इंसाइड रेजिस्टर इस्टेगन नेगेटिव अपन वहां पर क्या ले रहें नेगेटिव ले रहें सोड़े से एक्वलेंट रेजिस्टर के और एक्जाम्पल सोल्ड कर लेते हैं उसके बाद निक प्लास में आपन में स्टोब दबेटरी के आप फिर आगी के चेप्टर के लिए ठीके, equivalent register for the given figure between P and Q equal to क्या दिया वाया आपने को, इसका equivalent register अपने को क्या दिया वाया है, कि सर, N, R, Y, 3 अपने को given नहीं लिखके बता सकते तो कम से कम एन की वेली एक बार निकाल के देखते हैं इस चैप्着 में आगे बढ़ा है कि और मिर मोध करते हैं की फैले जो है आपने के करें जैसा आप लोगा वेसे अपने कर लोंगे विख rozm तो कैसे करें ड supernatural अपने को क्या देखना है कि तो गिवन सरकेट क्या डियाव executive ऑब इसमेंfy कैसे सोह करहें बिता है अपने कल दो तीज तीन सीज के ती कैसे उस चीज को स्वोल करते हैं देखो क respect कृइज सा कुछ दिया हुआ है क्या मैं इस्तार को स्ट्रेस करके आप इस्तार को इस्तेस करके आपए या अपर और भी आफिला पॉइंट यह वाला पॉइंट को हटा के तीनों की जगें एक पॉइंट भना wond भी हुआ बटन अब कि तीन उलिगा नहीं दोन नों रिश्टर क्या वरनी यह दोना रेजिटर की रिल थ्यां पर यह क्या वोगे आर्फा हमें आहार भाई था झालिफ हम ऑप आदा वे कि अधसर एक में फिर बबाई 3 में जोड़ूँगा तो कितना याँगा और भी आर बाई टू प्लस आर बाई टू अबाई टू ले लो six ऐल से हमाँ जाएगा तो क्या लिए पोट फीजा शीक्स एक्स ओ तुजा ठीक है तो क्या अपन लिख लेंगे तू तू जा तू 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 जा शीक्स 3R plus 2R plus 2 3R क्या हो गया 3668R by 6 यह आपन क्या लिख सकते हैं 4 by 3R भी अपन लिख सकते हैं ठीके और यहां से डारेक्ट देख होगे तो R plus R by 3 R plus R by 3 3 LCM ले लो तो क्या हो जागा 3R plus R equal to क्या हो गया 4R by 3 अपने पास आंसर आ जाए देखने में थोड़ा दरावना लग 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 लाता है देखने में तो क्या देखो अगर यह point अपने को नहीं दिखें तो केसा दिख रहता इतना दरावना लिख लग। बर जीए अपनको combine थोड़ा सा अन्दाजा लगा थोड़ा सा अप्रोक्सिमेशन लगा तो करेंट भी आ रहा है कहीं जा रहा है तो वहां पर क्या होगा देखो सिंपल सी बात इसमें अपने एक चीज़ और इसमें बताने के लिए यह वाला एक्जाम पर लिया गया था मेरे दिमाग से निकल यह वाली चीज़ आप लोग फिर भी और सेकेंड वाले पर गए तो पर्श में इस जङंच्चन में क्या रहा है करंट इस दिवाइट यह हुआ यह अपने पास लेड़ क्या हो गया यह जो है आई-वन- आई-त्ु में-डिवाइड कि अब यहति वापस से गया यहाँ से वापस ससे एक आप इस्को फिर इस-"? और यह अपर हो आप आपने क्या देखा इसके सामने एक पूंट पर तीन दिवायर अगर महां little सिनिलर यहां तो मैं क्या करूं क्या होगा और फिर यह क्या है कि इधर जा रहा एक इधर एक इधर पहलोद आ इस प्योंट अगया इस पहल्स आई और वापस क्या करेइगा हो यह यहां पर इसमें भाइबस करना है कि यह क्रेंट से अपने शचाने किसमें क्या है किश्चेट था यह फीड्लाइगा कि यहां पर चला जाएगा कि यहां पर चला जाएगा सारा करन्ट यहां पर यहां पर यहां पर दिमाग में आना तो चाहिए कि मान लो मैंने दो सरकिट के बीच में डारेक्ट भून लया सारह करंट वहां पे चला जाएका इसकर कोई करंट आएगा कि नहीं आएगा इस पर को ईगल ये बताओ कि कोई करंट आएगा कि नहीं आएगा ठीक है और यहां पे लगा दिया फैन और बाद में जाके वहां पे लगाया कुछ भी और बलग तो क्या मेरा फैन नहीं चलेगा चलेगा नहीं चलेगा घर में घरवाली बाग अपन कर रहे हैं कि यहां पर स्टार्ट में घर पर आते हैं अपने कुछ सिरीज में जो है उसके कुछ जोड़ दिया और बाद में पेलल लेके उसको किसी और पर कनेक्शन चल जा तो कनेक्शन में दो दोनों होता है मतलब क्या होता है अगर end to end a to b यहां पर जुड़ा होता तो शायद नहीं जाता अगर जुड़ा होता तो उस वायर में करंट नहीं जाता और यहां पर क्या है इसके बाद टोटल में बीच में रिष्ट करा रहा है तो एक करंट यहां पर जाएगा एक करंट यहां भी जाएगा अब इसको equivalent अपने को बनाना है तो यह a point है तो यह भी क्या होगा a point होगा मतल हम भी क्या होगा यह भी बी point है ठीक है समझ में यह बाद इसका मतलब क्या है एए पॉइंट यहां पर है और बी के भीच में एक रिष्टर आर है अब देखो जो दिखता है वह अमेशा होता नहीं है a-or b-c. एकॉर रिष्टर आर और और बी के बीच में एक और रिष्टर समझ में आया यह वाला पॉइंट लेने का एक्टियों जरुबेंस आपके अगर यह नहीं लेते हैं तो अपन क्या सोचते करो कि इस सर डारेक्ट चला जाएगा यहां पर कोई दिक्कत ही नहीं आएगा इस पॉइंट से इस पॉइंट के बीच में पोटेंशल डिपरेंस तो ह म?. को 0V1 , तो है यहां पर 10V है और यहां पर 0V है तो 10-0 你y रो मिलं यहां पर हो रहा है तो 10-0 तो current क्या हो रहा है कि इस पॉइंट को खीच के यहां पर लिया क्या वहीं क्या, तो तूर क्या हो हो जाए पे पेर्लेलिक झीऩ ह nue gez find out करेंगे सोचो इसको कैसे अपन बनाएंगे सिंपल सा है खो जाने के बाद तो पर नहीं होगा तब तक तो सोचना पड़ेगा कि कैसे अपन इसको solve करेंगे और लास्ट वाला समझ में नहीं आ रहा हो तो बता दो ताई कि इसको भी अपन एक बार देख लेंगे कोई भी दिक्कत आ रही हो तो इसमें नहीं आ रही दिक्कत चलो बढ़ते हैं ठीक है अच्छे कुशन है देखो कुशन ही जो है सिंपल सा आपने देख लिए स्रीज पेरिलर सीख लिया पर जब तक ऐसे टाइप की कुशन नहीं करेंगे तब तक फील निया आया और फीजिक् माल लिया और एक बीपाइं आप लुए और बीकर बीच में यह तो अपने को एक प्वइंट्ट और मानना पड़ेगा यह क्या मान लो ओं प्लेंटिस तो और एक बीच में क्या है कि सर एक रजिस्टर दिया हुआ है जिसकी वेली क्या है आरे वह और एके बीच में हैं क्लियरबाद अब ओर पीके बीच में क्या है तीन रिजिस्टर जुड़े हैं क्या सिरीज में जुड़े हैं नहीं प्रेलल में हैं ठीक है ऐसे देख लो ओ और बी के बीच में एक रिजिस्टर ये दूसरा रिजिस्टर ये और तीसरा रिजिस्टर ये मैंने जोड़ गया और ये ओ और बी के बीच में जुड़े हैं ऐसे जुड़ा होँ है series में और बाकी तीन रेष्टर जुड़ा होँ है parallel में इसको आराम से गत्रते होें यह क्या हो जाएगा R हो जाएगा आर यह त्री का क्या होता है इसको ऐक्विलेंटाइस्टन सुट्राइट फाइंड आउट कर लेंगे यह नेख्ट विसको इसको करते हैं अब इसको कैसे करोगी क्या इसमें तुम्हें बीच कभी लगेगा कभी नहीं लगेगा तो कैसे इस वाले को स्वाले क्योशन को स्वाल करने में थोड़ा सा त्रिकीनिस अपनाना पड़ेगा तो इस वाले क्योशन को कैसे वाल करें हैं यहां पर इस वाले और बी के में पीछ में पीछ में क्या मैंसे मानों मालू इस पॉइंट को डारेक्ट से कलिया सब 255 मैं एक प्वेंट लिया और एक प्वेंट लिया देखो अपने पास इंपल को मने देखो यहां पर किया था अपने पास कितने सब्सक्राइब करना हो तो उसके लिए उपर वाला इसमें आ जाए गाया तो ए और बी के बीच में एक रिष्टर जूड़ा हुआ है तो यह देख लो ए और बी के बीच में पauth है एक रिष्टर आरहों यह कनेक्टर मेंने क्रशें ठीक है बी और एक रिष्टर जूड़ा हुआ है पट लग् 나오는 को फिर मीचे ओन oven का तरना खनी से लक्रों का ओन समय होते जायो है कि C और C पे आरोमका रिष्ठर जुड़ा है। यह C और यह S से आरोमका रिष्ठर जुड़ा है। और सасकहां जुड़ा हुआ है। इह वाला चीज़ तो शोट हो जाए। नफ़ाए आप A और C पे क्या जूड़ा हुआ है। यह वाली चीजा पूल्य है करने एक और सी पर आरुम गा और अपने पाश पास तो ला रोड़ा एक दो तीन चार पांच और एच्छे एक दो तीन चार पांच और छे अपने बास आगे यह सारे रिष्टर अपने एड़ कर लिए एड़ कर लिए बीच का ठीक है तो ऐसे बना अब इस सर्कुट को किसे सोल कर वह देखो यह तो इसी पॉइंट को आगे जोट रहा है तो मतलब कुछ ही न करना है तो ऐ और वी को बड़े कॉइंट डेते गरके आपको कैंशा जाए लिए और आरोlog किया है अपने पास जो हैं यह आपने पास पैलल में तो यह ऑझा और यहां हो जाएगा हो जाएंग आरोर दो हो जाए और आपकर यह चीज़ समझ में आए कि इसको दुबारा बताएं कुछ कन्सुजिन रह अपके पास इसको दुबारा बताना है फिर अट फी समझ में नहीं आया है अट को समझ में झाय आया है संसक्छ कर दूबरा करके दिखंग बाठそう कि इसमिल सी बात प्रूद काई छोट का मतलब क्या है अगर सी और सी के बीच में कोई रिष्टर जूड़ा हुआ है इसको अपन केल्कुरेक्ट में करेंगे तो फिर अगर मानलों इसके बीच में रिष्टर में बोल देता या कुछ वायर जोड़ देता तो उस उस पॉइंट से उसी पॉइंट पर जुड़ा हुआ है तो उसमें क्या जाना चाहिए चलिया भी जाएगा तो अपस भूंगे उसमें आ जाएगा तो पॉटेंशल से में तो करन्ट फ्लो होगा नहीं इसका होने ना होने का कोई मतलब नहीं समझ में आया बात का मतलब यहां समझ में आया तो ठीक है यहां तक ही रहने देते हैं इसको आज के लिए इतना ही प्रेक्टिस करके आना क्रिशन तोड़े से अच्छे लेवल के भी आते हैं अभी अपने नॉर्मल क्यूशन लिए है थोड़ा सा इंक्रीज करेंगे क्लास में और साथ के साथ अपन इसको आ हम ने देखो पढ़ा अपन नि sn 5000 विच पढ़ा अपने समनी है क्योंकि आपन जो हैा Pre我是 अपने सब्स्सकों पढ़ते हैं तो क्या होता है थे कहीं एक लिए बेड़गे अपने पास, ठीक है, तीन जो है नोन रिजिस्टर के बारे में बात रही थी, कि यह जो अपन को R1 इसको मान लो, इसको R2 मान लो, इसको R3 मान लो और इसको जो है अपन एक बोक्स मान लो, ठीक है यहाँ पे अपने को एक unknown register था जिसका अपने वो पता नहीं था तो अपन क्या कर रहे थे इसमें experimental किया क्या गया था कि इन तीनों की health से इसकी value निकाली गई थी ठीके इसमें बीच में क्या लगाते थे पोटेंशल सेम होने पर अपन नहीं पड़ा था ना कि current किस वज़े से flow होता है कि due to potential difference ठीके potential difference की वज़े से current flow होता है अब यहां पर अपन बात करें मैंने बूल दिया दोनों point same potential पर अगर यह वी पर है और यह भी वी पर है कुछ यहां पर e मान दो इन चाहिए यह मान दिया ठीके अगर यह दोनों point B potential पर यहां पर current नहीं जाएगा तो यहां से जितना current जाएगा उतना ही current यहां पर जाएगा अब यहां पर अपने को R1 पता है R3 पता है यहां पर R2 अपने को पता है तो अपन उससे क्या निकाल लेते थे mathematical यहां पर जो fourth जो अपने पास से पर्टी यूज़ करके reverse करते हैं, तो wheat stone bridge क्या है, ठीक है, वो definition यहाप है, wheat stone bridge devised by charge wheat stone in HT43, ठीक है, in the arrangement of four register which can be used to determine one of the them in the terms of rest, मतलब एक को जो है, दूसरे के opposite अपनने उसो किया था है, ठीक है, मतलब यहाँ से कोई current pass नहींगा, R1, R2, R3, R4 अपनने दिया और R5 को यहाँ रखा, A और BK, the configuration in the adjustment figure is called wheat stone bridge, इसको अपन wheat stone bridge बोलते हैं, कब बोलेंगे, जब यहाँ से कोई current pass नहींगा, ठीक है, अब इसको wheat stone bridge बोल देते हैं, अब balanced wheat stone bridge किसको बोलेंगे, यह तो क्या wheat stone bridge, उन्होंने ऐसा रखा, जरूरी नहीं कोशिश करने के लिए, यह तो unbalance है, मैं इसको बोल नहीं सकता है कि यह balance है, यहाँ से कोई current pass हो रहा होगा, कोई दिक्कत नहीं है, पर मेरे को अगर balance करना है, तो यहाँ से कोई current pass नहीं हो रहा हो, तो वो बात आती है, balance wheat stone bridge में, तो balance wheat stone bridge का बोला गया, there is no current in which register RS, ठी इसको define क्या, A, B.O, C.A, D.A, R1, R2, R3, R4, तो यहाँ पर क्या होगा, कि BC और BD क्या होगा, point के potential बराबर होगे, जैसे ही अपने को पता लगा, कि इन दोनों point के potential बराबर हैं, तो क्या होगा, यहाँ से कोई current pass नहीं होगी, मतलब यहाँ पर register लगाना और ना लगाना, को C और D point have the same potential, तो अगर यहाँ पर same potential है, तो क्या बोला गया, कि R1 by R2 equal to R3 by R4, यह जो है result अपने लिए important है, ठीक है, ज़रूरी नहीं है, अपन यह बोले R1 by R2, अपन बोल सकते है R1 by R3, देखो, R3 को इधर ले जाओ, R2 को इधर ले जाओ, तो कहीं बार क्या है, बच्च ना लगा हुआ हो, कहीं बार बच्चे, ऐसे को भी वीट इस्टन भी समझके गायब कर देते हैं, पर जिस axis पर अपन बात कर रहे हैं, वहाँ पर नहीं होना चाहिए, ठीक है, axis of symmetry पर अपन बात करनी चाहिए, तो इसे इसमें दो टाइप से लिख सकते हो, आप लोग, कि R1 by R3 equal to R2 by R4, या तो ऐसे लिख सकते हो, या फिर इसको ही ऐसे लिख सकते है, R2 को इदर ले जाओ, R3 को उज़र ले जाओ, तो R1 by R2 equal to R3 by R4, confused नहीं होना है, result कोई भी एक यार रख लो, वहाँ से अपने question बन जाएगे, समझ में आया, वीट इस्टन भीज अपने case से इस है, पर अच्छा concept है, ठीके, इसको पूँ भी करना चाहो, तो पूँ भी कर सकते हो, किसे पूँ पूँ करेंगे, कि जैसे मान लो यहाँ से, अपन यहाँ से i-current जा रही है, इसमें मान लो i-1 current है, मैं थोड़ा सा इसका brief दे देता हौ, आप लोग भी पूँ अपने में से अता नहीं है या कामका नहीं है फिर भी अपने को फता होना चीए कि केसे उसको पूइ किया जायेगा तो wissen कर लेते कि के कररन्ट को इनिशल करनंटeb काई यह अपने पास ही है तो अपन उसी पर discussion करेंगे ठीक है थोड़ा board इदर उदर हो गया है उसको manage कर लेते पहले ठीक है तो अपनने क्या बात की आपने यहां पर एक बार देख लेते हैं क्या क्या बोलना की कोशिश कर रहे हैं अपन की एक यह circuit है मेरे पास ठीक है यहां पर मैंने EMF V माल लिया और यहां से मैं वीट इस्टोन बीज क्रेट कर रहा हूं ठीक है यह अपन ले रहे हैं कैसे इसको drive करना है वो एक बार मैं roughly answers कर रहा हूं वैसे दिक्कत वाली कोई बात नहीं है ठीक है इस circuit में current मालो कि यहां पर I1 जा रहा है तो अगर यहां पर I1 जा रहा है तो इधर कितना जाएगा I-I1 ठीक है I-Y1 अब यह इसमें क्या लगावा है कि बीच में एक register लगावा है यह register लगावा है अब condition 2 हो सकती है क्या क्या हो सकती है कि यहां पर अपन C point मान रहे हैं यह A यह B और यह C और A-D point है ठीक है दो condition हो सकती है V-C greater than V-D मतलब potential V-C greater than V-D हो ठीक है दूसरी condition क्या हो सकती है एक condition तो यह हो सकती है कि V-C greater than V-D हो एक condition क्या हो V-C less than V-D हो और जो important condition अपन balance बिच की बात करते हैं वहां क्या होता है V-C बराबर V-D तो अगर किसी भी एक condition को ल abi इसे low में के ख्राइब तो इहां पर कुछ current आपने माल ले कि I2 इहां पर जया रहा है ठीक है तो यहाँ पर total करन क्या हो जाएगा I minus I1 और minus अपना plus या जिसको अपन plus कर रहे हैं तो plus I2 वहाँ पर कर लो अब इन दोनों को add करोगे तो देखो I1 से I1 cancel I2 से I2 cancel अपना resultant वापस से क्या आगया I आगया फिर यहाँ पर क्या करो किड्चोप लोग लगा लो कि V यहाँ पर V potential है तो अपने इसके लिए equation लिखेंगे तो equation क्या लिखोगे वी यहाँ पर माल लो यहाँ पर 0 माल लो वी वोल्टेज की बेटरी लगई है तो V minus I1 R1 ठीके यहाँ पर current लिखो फिर उसके बाद I1 minus I2 ठीके क्या लिखोगे यहाँ पर I1 minus I2 ठीके यह break it into R3 बराबर क्या आया जीरो आ गया एक तो अपने पास equation यह होगी और दूसरी equation क्या हो जाएगी वी माइनस इदर क्या माना अपने आई माइनस आइवन अपने नहीं माना ओरिजनल में वह अगर इदर जा रहा है तो आई माइनस आई वन इदर आजाएगा टोटल करेंट आई है आई माइनस क्या माना तो इदर कितना जाएगा अने वाला करेंट बराबर जाने वालगो расп तो इहां पर क्या हुआ इधर नों सबस्ट सरक्याइगा तो यहां पर वाइड उन माइनस आईटी्ट प्लस प्लस आईवन माइनस अइटीट कर जाएगा अपने पास cancel out हो के I current आ जाएगा मतलब अपने जो create किया circuit को बराबर है तो यहां पर क्या किया फिर अपने R2 लिखा ठीके माइनस हो यहां पर क्या लिखूंगा मैं यहां पर मैंने लिखा I-I1 plus I2 और यह मेरे पास R4 यह भी क्या हो गया 0 जो एक्वेशन आगी अब इसको solve करने का तरीका या तो दोनों में से V बराबर कर दो या दोनों को V एक इस्टोन बीज में क्या होता है कि दोनों पॉइंट बराबर होते हैं और यह जो है यह दोनों सिमिलर ही हैं दोनों रिजल्ट अपने को पता होना चाहिए यह समझ में आया बिटा कोई दिक्कत यहां तक माना है तो इसके बीच में बेटरि माना अब यहां पर क्या है यह अपने को आर दिया हुआ ठीक है आर की वेली कुछ पी दियो यह तीन चार पान छे साथ आठ नोटस कुछ अपन क्या करेंगे i1 r1 r2 by r2 r4 करके देखो बराबर आ रहा कि नहीं आ रहा या फिर यह दोनों बराबर आ रहें दो पान और 2 और वायन वेली तो स्वेश इसको निकाल हुए उसको निकालेगे कि R1 यहाँ पे दर लिख देता हूँ ताकि युदर solution कर लें R1 divided by R2 equal to R3 divided by R4 अपने resultant बड़े आ रहा है बराबर है 2 और 2 दोनों का ratio आ रहा है तो अपन इसको solution कैसे करेंगे कि equivalent अपने को बनाना है तो equivalent बनाना तो अप सीख गया होंगे सब लोग कैसे करेंगे यहाँ पर आकि यह mix हो गया उसके बाद इधर एक ओम का रिष्टर और इधर जो है अपने पाद दो ओम का रिष्टर तो दो ओम चार ओम ठीक है वन ओम एंड टू ओम ठीक है श्रीज परेलल अपने को सोल करना आता है यह दोनों क्या होगे परिष्टर करते हैं माँड पर इक रिष्टर यहां पर लगा हुआ हूँ तो समझ में आई बात के मतलब ठीक है अब देखो अगर वहां पर अपने पास करंट आया वी बाई आर अपने पास करंट आगया अब 6 इंपियर जब मैं इसमें क्या होगा डबल करेंट और इसमें आदा करंट होगा अगर मैं व्ल्टरफ निकाल से क्या और अकरन्ट क्या हो जाएगा और यां पे सब्सक्राइब हों कोने के बात करंट आएगा वह एक्वल आजाएगा तो अगर वह एक्वल आगया मतलब इस लाइन पर कोई करंट फ्लो हो नहीं रहा था देखो एक्वेशन से तो अपन करी सकते हैं पर इसको फिगर के थू समझना और क्वांटिटी लेकर समझने में ज़्यादा ही जी तो वह है कि एक्वलेंट करी अपना क्या होगा कैसे इस कुशन को करेंगे रीड्रो एक बार कोपी पेन लेके बेटो रीड्रो करके देखो ठीके रीड्रो करना मैंने सिखा यहां तक अपने आज तक जितना भी बढ़ा उसमें किसी को कोई डाउट हो प्रीवेस लेक्चर में हो को कोई डाउट आ रहा हो आप लोगो तो बता सकते हो कोई दिक्कत वाली बात में है कि कैसे इसको रीड्रो करेंगे रीड्रो करके देखो एक बार और क्या आएगा अपने पास इक्वलेंट वह एक बार बता के देखो क्या आएगा अपने पास इक्वलेंट तरिश्टर करें solar देखू कैसे करो यह point क्या है यह point को दिया हो ओ कि दिया होग स्पथ को मैं x मान लेता हूँ और इसको मैं y माल ठीक है अब मैंने एक चीज़ बताएंग चार Key दो तो चार deposit को क्या है लो है अपने जो है square के form में बनाओ, जैसे a और b यहाँ पर बना रहे हो, ठीक है, a और b में ने बनाया, तो यहाँ पर x और y बना लगा, ताकि क्या हो, symmetry थोड़ा जमाना आसान हो जाएगा, अब यहाँ से, यहाँ तो linear चल जाओ, या दो point के बीच में, a और x के बीच में एक register है, r का, तो a और x के बीच में एक register में draw करूँगा, r का, जिसका resistance हा रहे है, फिर a और y के बीच में, x, a और y के बीच में कितना register है, r, बनाते जाओ, तो हटाते जाना, वनना क्या होगा, और जोहाँ पर जब होगा, तब थोड़ा ज्यादा, और वैसे अपने को अभी मेंजीन होना चाहिए, कोई अठाने की जो अपने को धीरे धीरा पन क्या करेंगे, सवाली चीज़ को eliminate करेंगे, जब तक नहीं सीखते हो, तब तक अटा सकते हो, जब सीख जाओ, उसके बाद नहीं आता ना है, अब ये दोनों point कवर होगे, अपने पास X और Y के बीच में एक register है R का, ठीक है, तो X और Y के बीच में मैंने एक register दिया, ये जो R का, ठीक है, तो register थोड़ा बड़ा बनाएं गया, ठीक है, अब ये कवर होगे, ये और X में कितना है R होम का register थोड़ा, ठीक है, अब दिखरा है वीच टोन बीच, अब इजिली दिख ज़्या होगा, अब ये दिखतो गया आपने वीच टोन बीच, पर इसको कैलकुलेर करना है, कैसे, एक परसेंट केस में नहीं आएगा वह एडवांस लेवल पर चला जाता है ठीक है वह भी सोल करना अपने सिखेंगे आगे वाला केसी स्टेडी में इसमें अभी ना जादे जोड़ी है तो मैं क्या कर सकता हूं अगर मेरे को ए और बी के देखो इसमें भी दो कंडिशन है अग अगर जल्दी बोल रहा हूं किसी को नहीं डीकोड करने में आ रहा हो किसी को तोड़ी दिक्कत आ रही हो तो एक बार उसको धीरे करके सुन लेना या फिर दुबारा एक बार रहे करके सुन लेना आर और आर क्या है सिरीज में है तो सिरीज में रिष्टर जूड जाते हैं तो यह टू आर हो जाएगा यहां भी क्या हो जागा टू आर हो जाएगा यह टू आर और यह टू आर क्या है पेहलल में है तो पेहलल मे प्लस आर टू को अपन करेंगे तो आर क्या होगा एगा फोर आर पोर से खोर केंसिल आउट आर से आर केंसिल आउट अपने पास क्या बचा अनली आर ठीक है थोड़ा सा स्वोंग वाले टाइब हो गया पर ठीक है चलता है यह वाला क्यूशन करके देखो अब इसको रीड्रो करने में थोड़ा दिमांग घुमेगा पहले तो यह चीज देखो यह वी टिस्टों भी है या नहीं है है तो कैसे इसको रीड्रो करोगे क्या सब जगर ठीक दिया हुआ है उसा तो नहीं है जो दिमाग घुम रहा है कि सब में और निकालना है और एकवलेंट बिट्वें एंड दी निकालना है सिंपल सी से बात है यहां पे बेट रिक ले अब कैसे जाए मैं इसमें फार्ट मांट कर दो पार्ट में बटेगा यहां यहां के जाने के बाद फिर यहां से जाएगा आप देखो इसको रीड्रो करने से कैसे सिंख्लिफाय हो जाता है यह अपने को आना चीज है कोई करके देख रहा है के वेटाई रीड्रो एक दो मिनिट ले लो पर ट्राइ करो उस वाली चीज को क्योंकि अगर ट्राइ नहीं करोगे तो समझ में नहीं आएगा ट्राइ करना सबसे ज़रूरी चीज है आपने को चाहिए थोड़ा सा कॉंसेप्ट वाइड अपन जो है अच्छे हो जाए तो प्रेक्टिस तो क्या है अ इसके बाद वो कर लेंगे फिर अपन आपन नहीं टोपिक भी थोड़ा सा बढ़ लेंगे सेल के बारे में सेल सी आएगगा आप तो अब तो प्रेक्टिस है अपन जितनी जदा कर सकें अभी स्टाट कराँ करें हैं कि आप लोग शीट के स्चिछ ने लगजाओ और पिर जो तो इसको रिड्रो हो गया केसे अपने किया इस पॉइंट को माना मैंने ए पॉइंट इस माना अपने बी पॉइंट ठीक है यह पॉइंट क्या होगा कि देखो अब इस पॉइंट को मानलो यहां से कुछ अलाग है एकस मानलो इस पॉइंट को एकस और इस पॉइंट को एकस औ ठीक है और यह प्याइट मैंने वाई अब इस प्याइट को वाई मानोगी क्या हुए प्याइफ अब इसमें देखो मैं क्या वाई अब इसमें देखो कितने पुएंट मेरे पास एक है दो है तीन है और चार ही पॉइंट है तो इस्क्वाइर पॉर्मेशन कर दो सिंपल साथ दिक्कत वाली बात ही नहीं है ए और बी के बीच में फाइंड आउट करना है तो ए और बी करो फाइंड आउट के बीच में और इसमें रहा है सिंपल से बात है ना इसमें के से पता लगया वीट इसमें बंद रहा है तो फिर मैं इसमें क्या करूँगा देखूँगा रेश्टर कितने एक दो तीन चार पांच छे इसमें चे हैं अब छे हैं तो कुछ इलिमिनेट हो रहे हुआ है कुछ सिरी जा रेश्टर में लगे एक्स और बी के बीच में क्या है यह आर है ठीक है एक्स और वाई के बीच में भी क्या है एक्स और वाई के बीच में भी यह आर दिया हुआ है ठीक है उसके बाद यह देखो ए और एक्स के बीच में अपनने देख लिया एक्स और बी के बीच में अपनने देख लिया यहा A और B के बीच में क्या दिया हुआ A और B के बीच में एक रिष्टर दिया हुआ यह अब इसमें एक को देखो A और Y के बीच में R रिष्टर दिया हुआ है A और B के बीच में भी रिष्टर दिया हुआ है तो A और B के बीच में भी रिष्टर दिया हुआ है किलेर यह वाली बात अब एक बार बताओ क्या इस रेजिस्टर के वज़े से इस सर्किट पर इफेक्ट पड़ेगा इन दोनों पॉइंट के उपर इफेक्ट पड़ेगा या नहीं पड़ेगा यह वाली चीज अपने को किलेर होनी चाहिए कि इसकी वज़े से इफेक्ट पड अलग बनेगा होगा तो अलग बनेगा वाला सरकिट ठीक है अपनी शीट में भी दिया हुआ ना किया ता यहां सप्राइब कमेंट में जल्दी से लिखके बताई कि अपनी वाले कुछण को आराम से आगे बढ़ें क्या अंसर क्या है सब में कर लिया बिटा effect होगा की नहीं होगा देखो simple सी बात यह है अपने को भी यहाँ पर देखना पड़ेगा यह क्या है R है यह R है यह R है यह R है और यह भी R ठीके यह देखा अपने से पर ले इसमें कोई current जाएगा I जो अपने वहां पर लेकिक है इसमें current गया इसमें current गया और इसमें current जाएगा यह current डारेक्ट पास्वन होरहा हा बी पर तो यह तो क्या हो गया अलग हो गया अब पीछे वाला diagram देखें पीछे वाला अपन डायग्राम दे रिखेंगे तब इसमें यहां पर कोई current जाएगा ठीक है इसमें यहां पर कोई current गया और वो क्या करेगा वो यहां पर कुछ potential difference करेगा माल लो यहां पर अपने current गया वो तीन में डिवाइड हुआ तो यहां पर कि देखो circuit ऐसा बनाओ मैं ठीक है समझ मना इस वाली चीछ को यहां पर equivalent रिष्टर कुछ आएगा उसकी वज़े से current कुछ आएगा और तीन पार्ट में डिवाइड होगा किस किस में एक यहां पर एक यहां पर और एक यहां पर ठीक है यहां पर voltage क्या है इसके बीच में voltage कुछ भी है इसके बीच में voltage कुछ भी है भी करने सब में क्या होगा अलग अलग होगा होगा और पिर डिपेंड करेगा वो किस पर अपने individual register पे सामझ मैं यह वाली बात बिटा कि कैसे अपन इस वाली चीज को सोच रहे हैं कि यह जो चीज है कैसे अपन इस वाली चीज पे बात कर रहे हैं कि individually कैसे independent होगा ठीक है आगे बड़े आगे इस topic से तो देखो इसमें अपन कैसे इस चीज को solve करेंगे इसको करेंगे symmetric method कुछ example पहले symmetric दे ले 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 लेते हैं तो इसके बाद इसको discussion कर लेए हुआ ठीक है अब इस symmetry के कुछ equation equation अपन लेके चल रहे हैं ठीक है equation है symmetry का अपने देखा था पहले ठीक है एक यह weight strong इसके साथ भी follow होता है इस वज़े से बता रहा हूँ ठीक है यह 2R का register यह 2R का register यह R का register दिया हुआ है तो इसको symmetry से कैसे करेंगे अगर weight strong पहले पहले जाना चाहते हैं तो symmetry पहले चीज देख लो symmetry क्या है बनी है तो भी कहीं के ना कहीं main concepts हैं symmetry जो concept मैंने पहले बता दिया था पर वो निकल के कहां से आई है वो अपन discussion करने ही कोशिश कर रहे हैं तो देखो मैंने क्या किया एक center of line डाल दी A और B के across मतलब एक को center लेके अगर मैं इसको fold कर दो तो 2 और 2 और R होगा देखो paper folding से सिखोगे तो symmetry बहुत ही जी है या फिर mirror से सिख रो कि mirror रग दिया तो 2 का इधर जाएगा पर यहाँ पर क्या होगा आप number को imagine करने लग जाओगे इसलिए मैं कभी mirror folding से ने बता मैं बोलता हूँ कि इसको fold कर दो तो आपको क्या लगेगा कि 2 और 2R है इसको क्या अपन वेसे भी अटा सकते हैं अब यहाँ पर इसकी value कुछ भी हो क्या फरक पढ़ता अपने को नहीं पढ़ता तो यह वाली चीज़ ऐसे कर सकते हैं दूसरे point पे चलो इसका equation तो निकाल सकते हैं अपने easy लिए 2R पे ललल में है मतलब series में तो 4R हो जागा और यहाँ पे क्या हो जागा 2R हो जागा दूनों को करके देखो यह बन अपोना 4R into 2R divided by 6R 4 by 3R 4 by 3R अपने answer जाएगा दिक्कत वाली बात भी नहीं होनी चीज़िए थोड़ा सा मैं जानता हूं past calculation कर रहा हूं पर easy लिए आप लोगों से हो जागा कोई दिक्कत नहीं हो सकता है आप लोग मेरे से भी past कर रहे हूं कोई दिक्कत नहीं है होना चाहिए ऐसा अगर आप से जल्दी हो रहा है तो अच्छी बात ठीक है यह क्या होती है यह होती है mirror symmetry अपने चेंटर को लेकर mirror symmetry बात कर रहे हैं अब एक और symmetry बात कर रहे है axis symmetry axis symmetry में क्या होगा axis symmetry में मैं अगर बात करूँ axis symmetry में क्या होगा मेरा देखो same वही problem कि same वही सीज़े पनने problem दी क्या यह इस axis के लाओ according A और B पॉइंट जहां से जा रहा है उसके according में क्या फोल्ड कर सकता हूं क्या कि अगर इसको 2R इसको 2R इसको 2R इसको आर और इसको आर लूँ तो क्या मैं इसके according फोल्ड कर सकता हूं कि हाथ सब फोल्ड कर सकते हैं तो इसको अपन क्या बोलते हैं folding symmetry बोलते हैं कि इसको बोलते हैं folding symmetry, इसमें क्या होता है इसमें भी same, यह वाला point क्या होता है, देखो register guide नहीं होता है, point का potential same हो जाता है, कभी क्या होगा, इसको फोल्ड कर दिया तो यह वाली चीज क्या होगी यह दोनों होगे पैलल में यह थोड़ी समझने के लिए थोड़ा सा दिक्कत आएगी आप लोगो की यह दोनों चीज अब उसमें क्या था देखो इसमें वाली चीज नहीं है और टो इतुर यह अपनेत हिए लागा एव कि लगा सकते हैं एक उसमें उपन क्या सकते हैं ए और क completed लगा सकते हैं नहीं लगा सकते तो किसे करेंगे इसको सोल करके देखो और फिर उसके बाद जो है इसको अपन इजी में मतलब क्या से सोल कर सकते हैं वह एक बार डिसकेश कर लगें ठीक है इसमें कोई symmetry लग सकती है axis से दूसरे देखो अगर मैं इसमें draw करूँ इसे तो क्या symmetry बना रहा है क्या हाँ R का इदर आ गया 2R और R पे इदर चल जाया तो क्या ये दोनों ये potential same point पो होगा तो इसको मैं इसे draw कर सकता हूँ और यहां से मैंने R लिया उसके बाद यहां draw किया देखो थोड़ा सा इदीवे में बनाने कोशिश करना हूँ एक बार समझने कोशिश करना R और R यहां पे हो गया इसके बाद यह जो point है यहां से निकला और उसके बाद R और एक point और की हो जाएगा A और B देखो अभी भी मैं ड्रो करूँ तो symmetry मेरी वही आ रही है देख लो कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी की तो जैसे ही मैंने ये ड्रो किया वहाँ तो easy लिए अपन निकाल सकते हैं R, R, R और ये R, और ये R ये R है, ये R है ये R है, सीरिज में 2R 2R के साथ 2R पेलल में R हो गया, R, R, R 3R, 3R और 2R 3R इंटो 2R डिवाइड बाइ 5R ठीके, 5 तूज़ा 6 6 बाइ 5R, अपने महां से डारेक्ट कर सकते हैं ये वाली, ठीके, एक और टॉपिक चालू करते हैं, जो अपन सेल्स के बारे में डिस्कृशिन करना चाहा रहा हैं अगर किसी को फिर भी डाउट रहे गया हो किसी में आपन जो है, शीर्स ओल करेंगे तब एक बार डिस्कृश कर लेंगे, थोड़ा सा एक बार टोपिक अपन सेल से स्टार्ट कर देते हैं ठीक है, सेल समने पड़े हैं मैं जानता हूँ, अच्छे से अपन ने उनकी equation भी निकाले होगी H2O, अपन देकर में रखके एक बार cathode, एक बार anode के साथ वो experiment भी कर रहे होंगे, पर यहां पर अपन electric cell की बात कर रहे हैं, तो chemistry में तो नहीं जाएंगे अपन, पर थोड़ा सा brief ले लेंगे, उसके बाद अपन जाने हैं, ठीक है तो सेल को अपन से denote करते हैं, इसको E से भी लिख देते हैं और कहीं बार इसको B से भी लिख देते हैं और पोपरली जब अपन डाइग्राम बनाते हैं तब इसके साथ एक internal register भी लगाते हैं, ठीक है यह अपन ऐसे भी लिख सकते हैं कहीं बार क्या होता है, अपन ऐसे भी लिख देते हैं सेल को बनाते वक E का मतलब क्या होता है, EMF होता है E का जब भी मतलब लिखते हैं अपन EF में लिखते हैं और बेटरी को जब भी लिखते हैं V सेल देते हैं, ठीक है तो आज सेल converts chemical energy into electrical energy, तो सेल की basic अपन जब definition देते हैं यही देते हैं, जी chemical energy को electrical energy में convert कर देता है यह सब अपने को पता है सेल प्रोवाइड electrical energy to all the circuit elements तो सेल का है, सभी में बिना भेदबाओ के सभी में energy देता है, प्रोवाइड करता है ठीक है, current flow कर वाता है सीदी सी बात है, अगर वहाँ पे दिया हाज ठीक है, अब इसमें EMF की बात कर देते हैं बिसिकली बात वही यहाँ पे कर नहीं है क्योंकि सेल्स अपन पढ़ेंगी chemistry में पढ़ता है, यहाँ पर अपन सबसे अपनी इंपोर्टेंट बात क्या होती है EMF की होती है the potential difference across the terminal of a cell when it is not delivered any current is called EMF EMF जब अपन बोल रहे हैं connect कर देता हूं तो उसका क्या होता है EMF भी change हो जाएगा क्योंकि अपन उसको circuit में connect कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ electric होगा और वेसे भी वह रखा रखा भी क्या होगा कुछ ना कुछ में internal resistance की वज़े से तीरे तीरे वो decline होता जाता है पर एक बार connect होने के बाद active होने के बाद the energy give by the cell in the flow of unit charge in the whole circuit including the cell including the cell is called EMF of the cell तो जो energy हो देने वाला है including the cell मतलब उसका internal register अपन convert या calculate करने के बाद जो total देता है वो है अब EMF dependent किस किस पर चीज़ पर करता है अपने अब तोड़ा circuit भी लिया है कि EMF dependent किस पर करता है nature of electrode और दूसा nature of electrode ठीके तो अपने क्या क्या electrode अपन जो लग रहे हैं और electrode अपन लेंगे एक cathode होगा एक anode होगा इसमें क्या होगा अंदर कुछ liquid होगा जिसमें अपने electrode डूबे होए हैं तो वहां से जो energy होगा EMF किस पर depend करेगा area of the plate पे जितने ज्यादा area plate अंदर dip होगे ठीके उतनी ज्यादा क्या होगा अपनी reaction ज्यादा होगी area of plate पे करेगा distance between the electrode अब देखो distance ज्यादा है तो रेजिस्टर ज्यादा लगेगा flow of charge का तो रेजिस्टर ज्यादा लगेगा तो लिक्वीडीज होए कुछ travel तो करना पड़ेगा तो उनकी बीच के distance पे डिवेंट करता है size of the cell पे अब छोटा है एक बड़ा है एक बेटरी आती है और एक जोह अपने अच्छे वाले लगाले यह वह है तो basically इसको के से denote करते हैं EMFE और internal register internal register basically होता क्या है वह अपन देख रहे है ठीक है तो resistance offered by the electrode of the cell when the electric current flow through it is known as internal register मतलब क्या हुआ सर्थ कि मतलब बेटा यह हुआ कि जब भी अपन electric current pass करवा कि अपने जैसे ही equation अपनी चाल हुई reaction अपनी चाल हुई redocor resistance अपनी चाल हुई तो क्या होगा कि कुछ electron जा रहे हैं कुछ वापस आ रहे हैं अब वह वापस आने के बाद यह तो उपर वाली बात को नीचे अंदर बीकर में क्या हो रहा है कि इधर से electron बूस से anode से cathode की तरफ जा रहे हैं तो वहाँ पर क्या होगा उनको कुछ resistance फिल करना होगा तो वही internal resistance होता है distance between two electrodes increase क्या करता है आर को increase कर दे रहा है मतलब internal resistor को increase कर दे रहा area dipped by electrode increase जितना area ज्यादा decrease होगा मतलब जितना area यह होगा उसमें वह आर को अपने क्या करेगा decrease कर देगा और electrode increase कर देगा ठीक है temperature ज्यादा होगा तो आर डीक्रीज होगा जैसे temperature ज्यादा होता है आपन जानते electron क्या करते हैं यह प्रेली बोड़ी है temperature ज्यादा होगा तो connect कर पाएंगे हैं अपने को पता होना चाहिए ठीक है terminal potential difference वी किसको बोलते हैं अब देखें तो यह जो हता है E minus IR अगर इसने I current flow किया तो E minus IR क्या हो जाता अपना terminal voltage तो दोनों भी difference है जब अपन circuit में current connect कर देते हैं तो वहाँ पर अपन क्या लिखते हैं वी लिखते हैं और normal इसको यह अपन बोलते हैं ठीक है When the current is drawn through a cell और current is supplied to it then the potential difference across this terminal is called the terminal voltage तो terminal voltage किसको बोल रहे हैं वी जब अपन किसी circuit में क्या दे रहे हैं current flow दे रहे हैं तो वहाँ पर क्या होगा किस circuit में terminal voltage हो जाएगा अपने पार यह बात अपने को clear होनी चाहिए When I current is drawn from the cell the terminal voltage V अब V क्या होगा कि बिटा I current flow हो गया तो मैं ऐसे लिख सकता हूं V minus IR हो जाएगा V minus small r ठीक है small r अपना जो internal resistance है वह अपना क्या हो जाएगा V equal to हो जाएगा V मतलब E total यहां पर है और I current इसमें जैसे flow होगा तो अपन जानते है drone होता है तो इसको ऐसे लिख सकते है V equal to E minus IR यहां पर अपने equation में पूरी चाहिए अपने लिख हुई लिए तो यह अपने को अगर कहीं पर दिया हुआ है कि इतनी है और फिर अपने उसको connect कर दिया उसका internal register दिया तो फिर अपने आपने वोल्टेज ऐसे जिए बन होगा ठीक है तो वोल्टेज यह क्या है terminal voltage यह अपने पास यह current है अपना जो register में flow अपने circuit में flow हो रहा है और यह क्या है internal register ठीक है तो इसको अपन ऐसे भी लिख सकते है equation में यहां पर मानलों मैं यह रिष्ठर मानलों कि यह मेरा वोल्टेज है यहां पर क्या है एमेर कि यह identity हो रहा है तो वी बी मैंने सिर्फर यह अठाऊ ऊबligen नेगेटिव यह लेंगे थिक प्लिए एक्वी लें टो इस नगा वह कुद्छ अब VA-VB अपने केलक्वेट किया तो वो क्या रहा है VA-VB एकोल टू माइनस E-I रहा है यही अपना क्या है EMF ठीक है यही अपना EMF है यहां तक समझ में आया किसी को कोई भी डाउट हो सेल्स के बारे में जाना पनने अब एक बार बताओ आगे बढ़ें कि कर लें जो लाश्ट क्लास में अपन नहीं किया थोड़ा बेसिक बेसिक डिस्केशन कर लेते हैं ताकि फिर अपन जो है में शीट अपन ही डिसकस कर लेंगे कि पढ़ें इसके सीरी जो पर वेसे combination भी ठीक है जादा दिक्कत वाली बात नहीं combination में पर section A discuss कर लेते हैं करने लेक्सरी में section A में जो basic question अपने को दी हो है starting के 10-15 question वो discuss कर लेते हैं ताकि sheet का एक साथ आपके पास load नहीं आएगा ठीक है तो पहले question में अगर doubt था पहले basically क्या पूछा हुआ है अपने blank page ले लेते हैं ताकि वहाँ पर discussion कर लेंगे किसी को कोई भी discussion नहीं हो ठीक है यहाँ पर तो अपन क्या कर रहे है current electricity की sheet discuss कर दे हैं बनाई नहीं बनाई बेटर लगाई नहीं लगाई बताओ अगर नहीं लगाई हो तो फिर कल discuss करेंगे आगे बढ़ते हैं और अगर की हो तो discuss कर लेते हैं comment में लिखके बता दो की आ नहीं की पहला question अपने को दिया गया है electric current है उब भोस magnitude and direction तो electric current क्या है vector है skler है tensor है या फिर क्या है electric current I क्या है vector है tensor है scalar है क्या आपने को दिया गया है किसी को कोई दिख्कत हो इसमें तो अपने क्या बात की थी कि electric current क्या केसी quantity scalar quantity ठीक है scalar quantity क्यों है क्योंकि यह direction भी रखता है magnitude भी रखता है पर vector की एक को definition है कि उसमें vector law of addition follow होने चाहिए तो vector law of addition यहाँ पे follow नहीं होते है क्यों नहीं होते हो बता देता हूं ठीक है जैसे एक wire में current आ रहा है I ठीक है अब दूसरे वारे current जा रहा है I1 ठीक है एक wire और current जा रहा है यहाँ पे I2 ठीक है तो अपन इसमें क्या लिखते हैं इसमें तो लिखते हैं अपन I1 I equal to I1 plus I2 लिखते हैं ठीक है वाली बात इसी चीज को कैसे लिखेंगे कि एक इदर जा रहा है और एक जो है तीनों जो है 1-20-degrees ये एक अगर यह और यह यहाँ से यहां जा रहा है तो इसका result कि इसमें क्या हुआ इसमें फुद्स उपने डारेक्स नं किया तो यह ship current अपने कौण सिकान सी कौंटिटी एक केरे बढ़र और इसमें कोई दिक्कत वाली बात अब इसमें अपने को दिया हूँ है एक अपने को कृष्टन है केंड वाला क्कौंजप अच्छा था किसीको डाउट है तो बिटा पूसकते हो पहले से दस्वितक्त में आपने sheet discussion कर लेते हैं basic अपना section का पहला ही ले रहे हैं कि क्या हो ज्यादा आप लोग को समझ में आए कि यहाँ sheet की भी important है और आप उसको solve करने पर भी थोड़ा ध्यान दो ठीक है second है potential difference of 10 volt apply across a conductor of 1000 ohm 1 kilo ohm ठीक है the number of electron flow through the conductor of in 300 second 300 second में कितने electron flow होंगे ठीक है अपने को क्या दिया हुआ है potential difference V दिया हुआ है dust volt R दिया हुआ है 1000 ohm ठीक है और अपने को time दिया हुआ है t equal to जो है 300 second इसको कैसे करोगे किया था किसीने answer आया था किसी को doubt है कि अगर doubt नहीं हो अगर किसी नहीं कियो तो फिर अपन-बाद में करवा लेंगे और अगर की है तो फिर देजल निकाल की बताओ व भेजिआ इसको अ मैं d और r से क्या हुआ मैंने r calculate कर लोगा ठीक है यहां से क्या होगा i होगा i को यहां पर देंगे अपन n को अपने find out करना है अपने पास given है यह अपन जानते हैं आई अपने पास है तो इन अपन क्या कर सकते हैं find out कि है अब इसमेंए और के और क्युस्टरं कहां अपने योजगें धी हो तह यह इस वाला देख लो क्या दिया हुआ है एक करंट टेन एंपियर का आई जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है ठीक है उसके बाद उसने क्या दिया है conductor cross section area जो दिया हुआ है ए जो दिया हुआ है वो अपने को क्या दिया हुआ है वन सेंटिमेटर का square if number of density of free electron तो number of density of free electron मतलब इसका मतलब क्या हो गया n जो अपने को दिया हुआ है 9 into 10 to the power 28 अपने को दिया हुआ है ठीक है drift velocity of free a clone VD अपने को find out करना है यह इसली find out कर सकते है नहीं कर सकते है अपने को अपने को दिया हुआ है कि आई अपने को दिया हुआ है यह अपने को दिया हुआ है इलेक्टोन का आप जानते ही हो 1.6 into 10 to the power minus 19 अपने को दिया हुआ है तो अपन इतना सब जानते है तो आराम से वीडी निकाल सकते है आइक वीडी करना डिवाइड करना हो जाएगा ठीक है आगे बड़े पोटेंशल डिफेरेंस आप लोग कर लोगे रो फाइंड आउट करना है आर वाला तो भी हो जाएगा टू वाइर एंड भी सेम मेटेरियल हेविंग रेडियस ओप रेशो वन रेशो टू के री करन्ट अप द रेशो इकल टू इकल टू पॉर इंटू वन दें डिफ्ट विल और सिटी फाइंड आउट करनी है देखो यह कुशन भी वही है जो अपनने उस टाइम पर करके आप पर हैण आउट करना है अपने को जो है drift velocity find out करना है ratio किसका vd1 ratio vd2 vd1 ratio vd2 find out करना है अपने को ठीक है और अपने को option दिये वह हैं ए दिया वाए 16 ratio 1 दिया वाए अपने को option में 1 ratio 16 दिया वाए अपने को cv तो देगा direct d दिया क्या दिया वाए 1 ratio 4 और d दिया वाए 4 ratio 1 कैसे find out करेंगे मिटा अपन जानते हैं आई बराबर एन एए वीडी ठीक है आई क्या होता है मेरा कि आई बराबर एन एए वीडी यह होता है यह मेरे को पता है ठीक है इन क्या है दोनों का material से में इन से हो गया एक तो से में ही से एरिया क्या होगा एरिया में यह है तो एरिया क्या होता है प्यार इसक्वाइर सप ऐसे में आई निकालो इसके लिए यह क्या हो जाएगा और इसके लिए आरिया क्या हो जाएगा तो फोर यहां एक चलो वाला कर ला आपको याद रहा नहीं रहा एक क्यूशन है इसमें कलर कलर वाले बनाएं इसे नॉर्मली बना दे लिग देते हैं कलर पर ठीक है और ना सर बोलो यलो वाला यलो बनाओ और लास्ट वाला जो है पर खाली मिश्क्राइब यह जो दिया भाए यह दिया वाए यलो यह अपने को दिया हुआ है यह ब्राउन और यह अपने को दिया हुआ है वोईलेट दिया वाए इसको ब्राउन और यह गोर्ड एक बार इसका रिष्टर आर के से लिख होगे वह मेरे को चेट में लिखके बताओ क्या इसका होगा सबको पता है क्या आपन बोलते हैं क्या आपन बोला जाता है सबको पता है ना क्या क्या बोला जाता है बिटा इसमें क्या होता है क्या आपन बोलते हैं जानते हैं सब लोग इसमें क्या पता है अपने को एक सब को पता है इसमें कैसे उस चीज को करेंगे उस चीज को इंग्रीड करना अपने को आवाज आ रही किलिए मेरी किसी को वह इस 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 तो नहीं है आई कि गर्कों हाप"... हाँ कि अपन जानते यौशा y आगया तो for जाएगा भी भी तो ब्राउन आ जाता रहे क्या होता है। क्या होता है वोलेटे यहां पर तो ब्राउन के लिए लिए टॉपन भी भी रोह ऑप red bit वरी तो वेषिक नाता है और इसके क्या हो जागा या फिर इसको कई सकते हो इसमें क्या करो 40स ऐलोड उसके बाद 5 परशन लिखा होता है यह आपन कर सकते है ठीक है तो अपन ने आज जो है थोड़े से किये अब बेटा शीट डिसक्रशन हो सकती है कभी भी तो यह सा मस्सोचना कि अपन करके नहीं है कि अपने क्या पड़ लिया था कि मतलब कैसे सेल का फोर्मेशन होता है और एक चीज़ अपने जाने थी अपने को सबको समझ में आई थी और अपने इसको बुला भी था कि अपने को पता होना चीज़ कि वोल्टेज और इमेंडिफरेंस क्या होता है तो यह चीज अपने जान लिती अब बेसिकलिए अपन नंके कॉम्बिनेशन की बात करेंगे कि कॉम्बिनेशन के साथ जैसे अप कि पारी मोट वाली कार में दो रिमोट लगा हों घबी जो है अपने ूपने रिमोट में न दो रिमोट लगाने का अगर अगर केस से उसको लगा रहता है उर एल डाल पिर जबने उसमें ni s fine लोगभी सब्सक्राइब तुग जानए अज तो तो सिरीज में क्या होगा कि अपन ने जब एक से लिया फिर दूसरे से लिया उसको क्या है स्रीज में कंबाइन किया लगातार उसको एक के पीछे एक जमाते जा रहे हैं स्रीज मतलब क्या होता है कि लगातार एक के पीछे एक जैसे अपन बोलते हैं कि सब लोग लाइन में खड़े जाओ या स्रीज मे एंड इंटर्णल रजिस्टर ऑप दे शेल इन लिए कि तीन अपने पास है एवन हे एटू है और इच्टी एप अब भी अब अब आपने सब की सेम रखिए पोरेल्टी का मतलब क्या होता है कि एसे कोई सेल है ठीक है तो छोटा वाला सिंबल जहां होता है अपन वहां पर माइनस दिनोड करते हैं और यह पॉजिटिव दिनोड करते हैं तो अपन इसके माइनस से इसके पॉजिटिव को जोड रहे हैं फिर इसके माइनस से इसके पॉजिटिव को जोड रहे हैं ठीक है दो तरीके क्या क्या हो सकते हैं कि मैं दोनों के पोजेटिव को पोजेटिव नेगवेटिव से जोड़ू मतलब यह पोजेटिव जोड़ा फिर उसके बाद मैंने यह तो तरीका यह हो सकता है और एक तरीका क्या हो सकता है मैंने इसके और फिर नेगेटिव से पोजेटिव ज पहले अपन नॉर्मल सी बात कर लेते हैं इनके बारे में ठीक है इसमें क्या होगा जो इसमें बोला गया है कि अपने जो EMF होंगे जितने भी सेल्स के सेल्स के EMF होंगे उनका क्या हो जाएगा सम हो जाएगा सम कैसे पॉररील्टी के अकवोडिग Heya 2and Ea । और अपने रेजिस्टर क्या है सीरीज में है आपणके जाथे यहीज में जब भीर रेजिस्टर कनेक्ट होता है उनका भी क्या हो जाता है अगर और यहाथाँ्ट R2 और R by N अगर N रिष्टर जूड़े होना तो वो N R, ठीक है, N R अगर सिरीज में जूड़े होना तो N R हो जाएगा, मतलब यह आपका अगर मैं E देखना चाहूं, टोटल E equivalent के अपन बात करें, E equivalent की बात करें, तो क्या हो जाएगा, E1 plus E2 plus E3, ठीक है, और R, small R equivalent की बात करें, तो वो क्या हो जाएगा, R1 plus R2 plus R3 अपना small equivalent हो जाएगा, मतलब डारेक्ट क्या करना, आपने को इसको sum करना हो, ठीक है, देख लेते हैं नीचे अपने यही चीज़ लिखी होई है, कैसे देखा था अपने, equivalent कब बनाते हैं, equivalent जब यह अपने बनाया था, उसमें अपने current और voltage से वो चीज़ करते हैं, मैं यह चीज़ बोल सकता हूं, कि इसमें जो current जा रहा होगा, इधर से जो current पास हो रहा होगा, इसके पास जो current गया, फिर अपना sales आ गया, तो अपने यहां से VB भी जा सकते हैं, मतलब voltage difference वाले, जो अपना voltage वाला method था, उससे भी अपने यह चीज़ कर सकते हैं, तो अपने इसके equivalent एक circuit बना लिया, E equivalent और R equivalent क्या हो गया, E1 प्लस E2 प्लस E3, और R equivalent क्या हो गया, R1 प्लस R2 प्लस R3, अब अपने क्या किया, quality change कर दी, मतलब इसको मैंने उल्टा करके connect कर तो अपना E क्या हो जाएगा, E equivalent अपना हो जाएगा, जब अपन positive से negative गया, E1 अपने लिया, फिर positive से negative गया, E1 अपने लिया, फिर अब इसमें क्या है, उल्टी positive होगी, तो minus E2 और minus अपने पास हो जाएगा E3, पिर सर आपने तो बोला था negative से positive में जाएगी, जब प्लस R2 मातों किंपल सी बात क्या होती ही आपन क्या करता है जैसे utilityete र्लिया और यह क्या हो गया R3 अपना पास होगा, R2 और R3 होगा, अपन यहां पे अगर एक V potential मालने, यह पे 0 मालने तो उसको अपने एसी कर सें, अपने को पता होना चीए कि कैसे अपन रिजल्ट निके लेंगे, अब एक क्यूशन आपके सामने, अपने देख लिया है, पहले अपन आगे बढ़ें, यह तब क्यूशन करें, पहले क्यूशन कर लो, ठीके, इसमें क्या दिया हुआ है, एन सेल और एम इंटर्नल रिजिस्टर आर, ठीके, मतलग इंटर्नल रिजिस्टर आर है, और एसे जो है, अपनने कितने सेल जोड़ दिये, एन सेल जोड़ दिये, एक का है, और आर एक का है, इसे अपनने कितने सेल जोड़ दिये, अपन बात करें, यह मानलो यह दो हो गया ठीक है, E और R हैं, ऐसे करके हुए अपने N से जोड़ दी, ठीक है, यहीं समझ में है, ठीक है, अपने कैसे उसको सीरीज में कैसे किया, negative to positive, मतलब एक negative से उसका दूसरा positive connect कर दिया, ठीक है, and external register, R is connected, इस combination, मतलब अपने क्या किया, जितना यह N था, यहां तक N था, उसके बाद मैंने क्या किया, कि external register, जिसकी value क्या है, R है, जिसकी value क्या है, R है, वो मैंने यहां पर connect कर दो, ठीक है, अब उसने क्या पूछा है, if quality of M cells are reversed, अपने इसमें से क्या किये, कि M cell का N greater than M है, N जो है greater than M, तो कुछ जिसे 10 में से 3 cell या 10 में से 5 cell अपने निकाले और उनकी quality कर दो, ठीक है, तो अपने क्या किया, उसको उल्टा कर दिया, find current in external register, तो current अपने पास क्या होगा, वो अपने को find out करना है, तो इसका एक बार solution करके देखो, देखे, कैसे अपन उससे जाल चीज़ को करेंगे, ठीक है, numerical value लेके भी कर सकते हो, और बार में option में put तर लो, पर इसको method से कैसे switching एक बार, वो आपको आना चीज़ है, तो एक बार try करो, comment में लिखके, answer में को दो, N cell क्या है, N cell अपने static में series में लगे, उनका internal register R है, ठीक है, MF उन पे E है, और उसके externally R register connected है, फिर अपनने क्या किया, कि अपनने अपना मन किया, तो अपनने उसमें कुछ cell लिये, उनकी जो है, अपनने negative को positive से change किया, और वापस से उसमें aid कर दिया, तो अब क्या मेरा resultant आएगा, वो अपने को पता होना चाहिए, A, B, C, D, option comment में लिखके, बता दो कि क्या अपना, वहाँ पर answer आएगा, चलो, इसको solve कर लेते हैं, कैसे इस चीज़ को करेंगे, अपने को पता होना चाहिए, अब अपन क्या बात कर रहे हैं, कि मेरे N cell पेले series में है, total मेरा combination में क्या हो जाएगा, N, E मेरा total combination हो जाएगा, और E ugualrant अपना बात पर थे, equivalent क्या हो गया, अब miy क्या क्या कर रहा हूँ, और R equivalent क्या हो जाएगा, कि सार R equivalent जो होगा अपना, वो क्यों हो जाएगा N capital N और small r अपना r equivalent हो जाएगा यह दो चीजे समझ में अब अपने क्या किया इसमें से सबसे पहले क्या किया M cell को निकाला कि M cell को निकाला मैंने तो उनका क्या potential होगा उनका EMF क्या होगा कि माइनस में क्या कर रहा हूं M और E मैंने निकाल जिए अब मैंने क्या किया उनकी Polarity ULTI कर दी मतलब अब क्या होगा इसमें से अब कुछ सेल उल्टे लगे होगे उनकी वज़े से क्या होगा effectively क्या होगा कि N जो सेल है उसमें से अपने पहले क्या किया M E सेल निकाल जिए और Polarity जब उल्टी कर दी तो उनके EMF क्या हो जाएगा एमी हो जाएगा तो यह अपने पास क्या आया इनेट अपने पास आगया नेट यह एक्विलेंट बोल सकते हो तो यह मैं इसको इक्विलेंट बना लो तो हूं यहां पर इसको माल लो कि इसमें अपने इक्विलेंट क्या बनाया इक्विलेंट मेरे पास क्या आगया अब यहा यहां पर मैं लिखूंगा कि मेरे पास XL आ गया और यह एक रिश्टर आ गया जिस पर capital register R जो है मेरा additional में equivalent ठीक है और यह मेरा R equivalent ठीक है R equivalent मेरे पास क्या आया कि R equivalent N R हो गया और E क्या हो गया E equivalent N E हो गया अब मैं इस loop में current निकालना जाता हूं तो यहां से माल लो I current flow और I minus R1 I R और यहां पर I R equivalent और E तो अपन क्या लिखेंगे कि मैं क्या लिख होना E equivalent equivalent लिखेंगे minus I अपन current मान जाए और capital R अपना यहां पर drop हो रहा है कि यहां पर क्या होगा माइनस I और R equivalent अपना drop होगा equal to अपन क्या कर देंगे कि 0 कर देंगे अपन को सबको समझ मैं अब मैं इन दोनों quantity उदर ले जाता हूं और I जो है common तो मेरा I common आगया ठीक है I R plus small R equivalent बराबर E E equivalent ठीक है तो E equivalent क्या है मेरा N अब E यहां से common ले लूँ मैं ठीक है तो क्या हो जाएगा N minus 2 M ठीक है तो E equivalent क्या हो गया N minus 2 M E और मेरा R क्या हो जाएगा R plus R equivalent R equivalent क्या है N R है तो मेरा option क्या हो जाएगा D हो जाएगा समझ में यहां एक किसी को सम्झ में नहीं आया हूँ अपने को कमेंट में नए 산 समझ में समझ में नहीं है उसमें सिमपल सा था पर अपने आना चाहिए वाली कभी कभी कराल में अपन इन दोनों प्रशन में जरूर हो और यह भी हो सकता है किसर में और उल्टे कर दिया तो माइनस और यह जाएगा तो वेसे अपने को पस्ना नहीं इस इंपल सा डायग्राम पे जाओ इक्वलेंट सर्कित बनाओ आराम सा जाए अपने स्रीज कॉंबिनिशन पढ़ लिया अपने पढ़ रहे हैं कि पैलल का मतलब क्या है कि स्रीज में एक बात अब लगा दिया पैलल में जैसे अपने केपेसिटेंस में देखा रिश्टर में देखा वैसे ही अब यहां पे क्या ह होता ही केस्वाली चीद को कि देख बेस्टेंस को है अब देख को सरकिट को ए और ब लेके कर लाएं ehkä तुछ एक्स्टनली सरक्ट होगा कुछ आजुदा हुआ पर अपने को A और B के बीच में equivalent find out करना है तो basically मैंने क्या किया कि इस case equivalent circuit मानलो A और B के बीच में equivalent circuit क्या था E equivalent और R equivalent था तो E equivalent और R equivalent किसी से अपने को क्या करना पड़ेगा कि define करना पड़ेगा सबसे पहले यहां से देखो जब भी parallel की बात आती है तो अपन क्या करते हैं current अपना divide हो रहा है इसे मालगो इसमें i current जाएगा तो i current अपना divide होगा ठीके तो direct result को कैसे आता है अगर एक्वेलेंट जो होता है direct result की अपन बात करें तो e equivalent क्या हो जाता है अपना e1 by r1 plus e2 by r2 अगर n हो जाता है divide by 1 upon r1 plus 1 upon r2 plus 1 upon जिसने भी n होता है और register equivalent क्या होता है अपना r equivalent हो जाता है वही जो parallel में अपन लगाते है 1 upon r1 plus 1 upon r2 अपना r equivalent हो जाता है अगर n register है तो पहन हो जाता है अब देखो इसका prove अपन करना चाहे प्रूब कैसे करेंगी इस वाली पीजा कि मेरे पास अगर current यहाँ पर i आता है और यहाँ से क्या होगा ओपिसली बात है जितना current आता है उतना ही current वापस जाता है अगर यहां से आ रहा है और यहां पर जा रहा है अगर मैं इसको मान लो कि आइवन है और यह i2 है तो i equal to क्या हो जाएगा आपने पास i equal to i1 plus i2 अपन लिख सकते हैं बिलकुल लिख सकते हैं क्यों नहीं लिख सकते हैं तो simple सी बात है आपर potential मान लो कुछ इसके भी across भी potential हो तो वही अपन को यहां पर देख लेते हैं अपने किया हुआ है कि मैंने क्या माना ए और बी के बीच में i1 और i2 current माल लिया तो क्या मैं ऐसे लिख सेथा हूं इस वाले point को आप पोटेंशन लगा रहे हैं ठीक है अब हमेशा सर आप इधर वाली डारेक्शन में लगते हैं इस वाले में उल्टियम में अपने कॉरें डिया से लिख ना आ जाए समझ जओ क्यों एक पोडsal कि अपनने माल ले कि आसके पोटेंश्यल कितना है कि यहां पर सबसे में बीघifferent तो यहाँ पॉझेटीव से मैं दीखा इम फॉटिव से में नेगिटीव जा रहा हूं देखो नेगिटीव से पॉझेटीव जारहे हैं तो अपने सायन कंविंचिन कहले रहे हैं पोगें अपोजिक जा रहा हूँ, तो मैंने क्या लिया, minus U बन, ठीक है, अब अगर अपन current की direction में होते हैं, तो अपन potential drop मानते हैं, इसलिए minus I R1 लेते हैं, ठीक है, पर अपन क्या है, current की opposite direction में है, तो वहाँ पर अपन क्या लेंगे, plus I R1, ठीक है, equal to क्या हुआ, VB हो गया, एक तो अपनी equation ही बनी है, ठीक है, दूसरी, तो यहां से मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, VA minus VB क्या हो गया में पास, E1, I1 और R1, यहां से मैं ने यह लिखती है, कि VA minus VB क्या हो गया, E1 minus I R1, ठीक है, अब मैं क्या निकालना चाहता हूँ, अब इसका potential difference क्या था अपने, इन दोनों point के potential difference क् अपने पास, VA minus VB क्या था अपने पास, V ठीक है, तो अपन यहां से current निकालना चाहिए, तो आराम से निकाल सकते हैं, इसको इधर ले आऊंगा, उसको उधर वेजिए तो E1 minus V हो गया, ठीक है, I1 क्या हो गया, E1 minus V upon R1 अपने पास हो गया, ठीक है, सेम ऐसे second वाले loop में कर क्या जाएगा, अपन क्या जान रहें, I equal to I1 plus I2 हो, टोटल जो current कितनी है, वो I1 plus I2 हो है, मेरे पास, तो दोनों को में जोड़ गूंगा, E1 minus V upon R1, E2 minus V upon R2, I मेरे पास क्या आ गया, E1 upon R1 plus E2 upon R2 minus यहां पर मैंने पोमन ले लिया, V1 upon R1 plus 1 upon R2, ठीक है, यही जो equation हमें अपन इसको क्या लिख सकते हैं, इस वाले तीट को ही में रिवर्सिवल करके लिखा है, कि अपन क्या करेंगे, V upon 1 upon R1 plus 1 upon R2 equal to E1, R1, E2 minus R2 और I1, ठीक है, तो अपने यहां से क्या क्या, पोटेंशन निकाल लिया गी, वो क्या होगा, 1 upon R1 को दोनों साइड अपनने डिव equivalent में क्या है, मैं एक potential मेंने बेटरी ली और उसके एक register equivalent में मानले, इसको मेंने V equivalent माना और इसको मेंने R equivalent माना, तो यहां पर अगर में इन दोनों के बीच में voltage V है मेरे पास, इसमें क्या लिख सकता हूँ, V equal to E minus R1 अपनने लिखा था, यह चीज तो अपने को पता है न, V equal to E minus R, अब इन दोनों को क्या कर दिया, मैंने compare कर दिया, ठीके, V equal to V दोनों में potential बराबर है, क्योकि circuit जो है parallel में, E equivalent मेरे पास क्या आगया, E equivalent R equal, E equivalent मेरे पास क्या आया, यहां पे, E equivalent आया, E1 by R1 plus E2 by R2, 1 upon R1 plus 1 upon R2, और R equivalent मेरे पास क्या आया, कि 1 by R1, 1 upon R equivalent equal to, भई, यह क R equivalent मेरे पास आया, क्या है R equivalent, 1 upon R1 plus 1 upon R2, मेरे पास R equivalent आया, ठीके, यह चीज़ सबको समझ में आई, ठीके, देखो, यह 1 upon R equivalent कैसे आया, यहां पे तो 1 upon R डला हो, तो 1 upon R1, ठीके, 1 upon R1 PLUS 1 upon R2 अपने पास आया, तो 1 इदर जायेगा, तो R equivalent अपने पास यहां जाये, ठीके, थोड़ी सी मिस्टेक हो गई यह तो अपने नोट में भी एक बार इसको क्लियर कर लेना ताकि दिक्कत ना हो समझ में आया थोड़ा कन्विजन होगा क्या बिटा यह क्या है वन अपन आर वन प्लस पन अपन आर टीक है वहां से अपन ने इसको एक बार यहीं किलेर कर लेंगे ताकि जबारा पर पर परशान होंगे कि अपने जरत ना प्ता अब यह जो है अगर तीन जूड़ए होए अपने पास तो अपन कैसे लिखेंगे एक वन अपन आर वन प्लस एटू आपन आर टू प्लस एठी आपन आर टी डिवाइड बाइट बाइवन आपन आर यहां चाहो तो आर एक्वेलेंट भी लिख सकते हो और आर एक्वेलेंट अपने पास की आर अपन आर टू प्लस एठी यहां तक सब को किलेरे सिरीज और पेलल कॉंबिनेशन समझ में आए तो अगे बढ़ते हैं अच्छे कुशन यह आप अपने लिए हैं तो उनको अपन देखते हैं तुछ अच्छे कुशन को ठीक है समझ में आया पिटा एक बार लिखके बता दो कि सर अच्छा समझ में आया कोई दिक्कत नहीं है ताकि कुशन करने में कोई दिक्कत ना आया आप लोगों को ठीक है तो यह कुशन करो अपने जो एन सेल है उनका एक्वेलेंट इह है उनके रिष्टेंट सार है तो सिंपल सी बात यहते हैं कि ऐसा कुश अपने पास सिस्टाम है तो अगर इनका एन है तो अपन केसे फाइंड आउट रहेंगे खाईल वह है कि आर बर यह भी औरली और में परिक्डिक्टेञिकन plural में और उच्वेलेंट के बसिकला क्या है उगां अपने चलिए का लिए लगा हूं उन क्वंटिटीटा है तो एन क्या मैं उनकतर अपने पास अब यह क्या होगा अपने पास मतलब क्या हुआ कि अगर आप जो पोटेंशल को देखो अगर आप जो है आपन आस अपने पास क्या आ रहा है और आको आपने अपने पास जोड़ाओंhalus जोड़नाओं पर मेरे को नुपसान क्या हो रहा है इक्वलेंट तो किसके बराबर है एक के बराबर है अगर में पर अपने पास EMF भी अपने को कमी डिलिवर होता है जितने एक सेल के बराबर है ठीक है एक mix of question है चलो इस पर इसे बनाने दो ठीक है question अच्छा है आपको समझ में आना चीए पहले पूछा हुआ है exam में इसलिए अपने को पता होना की M row of cell, each row content N cell, each EMF E, each cell internal register R, then the find equivalent अपने को E equivalent और R equivalent find out करना है क्या दिया वा है E और R, E और R के N cells row में जूड़े हो है और ऐसे combination parallel M में जूड़े हो है इस वाले को कैसे अपन solve करेंगे approach करके देखो, समझ के देखो और फिर इसको अपन solve करते है ठीक है जिसका आ जाए वो एक बार comment में लिखके बताओ कि क्या आपना वाँ पे आ रहा है कोई समझ में दिक्कत तो नहीं है कैसे इस वाली चीज को करेंगे यह सिंपल सी बात है कि सर आपने क्या बोला जब parallel series में होंगे है इए इस इरीज में हैं तो मेरे पास क्या हो जाएगा कि एन और यह हो जाए यह क्या हो मेरा equivalent मतलब E equivalent मेरे पास क्या हो जागा? N और R मेरे पास ये क्या हो गया? ये E E M F equivalent हो गया. ये क्या हो गया? N R मेरे पास equivalent हो गया. अब देखो ये तो समझ में आगा? अब N E और N R के पन्ने parallel में लगा दिये N. मतलब ऐसे जो circuit अपन बात कर रहे हैं, वो इसे आप equivalent बना के देख लो, एक रोका equivalent बना लो, दूसरी दो में क्या है? फिर equivalent अपने पास आ गया, ये क्या है? N E है, और ये क्या है? N R है, ये क्या है? N E है, और ये क्या है? N R है अपने पास, और ये series कहा ते चलती जा रही? M तक चलती जा रही है. ठीक है समझमाय आगा कि अपने इसका बनाना और इसका बना यापने फ्रल्मुलीअ के इसके आपने पास क्या निया दूर्प इ 상자 पने लका कर दिया तो nr by n अपन करते हैं बहुत रेजिटर को अगर सीरीज में लगाओ तो इतना देख लो कि यह एक रेजिटर है मेरे पास यह एक रेजिटर है यह एक रेजिटर है और ऐसे यह एम टाइम तक जा रहा है तो अपन क्या करते थे इन पी जितनी वेल्यू है अगर इसकी मैं आर अखक कर देता थे और यहां पर कितनी वेल्यू इसकी एन र्वेल्यू हो यहांपर मैंने क्या कर दिया एन आर भई a नहीं को से और है इक्वैंड आणे पास के आ गया कि ए नहीं आगया और थो किया अपने पास means 20 आपने पास किया रिख यका कैना अपने पास दूड़ा एक यह के आई बराबर क्या होगा है यहां से कोई एक यहां माइनस ieरवन थी इग साइब माइनस अगर पोडिंशल अपने इसको मान की चले तो वी डिवाइड बाइड यहां पे एम एन इडिवाइड बाइड आर कितना है आर प्लस एन आपने पास करण्ट लिकल के आगया इसको सोल करो जो के से सब्सक्राइब अगर अपने पास हो जाएगा अगर इसाथ दिया हुआ अब आई मेक्स अपने वो करना है ठीक है आई मेक्स अपने वो करना है मतलब इसको मैं मेक्सिम ले जाना जा रहा हूं को इसको क्या कणना पड़ेगा मधर को मिनीमौम कणना पड़ेगा वहीं हिOoh करण्ट के आपे अपोजित होता है इसको मीनिमौम मेरी मेरा उपना करना है सब्सक्राइब कि minimum करने के लिए अपन क्या करें कि MR जो होगी उसके minimum value क्या हो सकती है वो आपने यह आपर find out कर रहे हैं MR को क्या अपने ऐसे लिख सकते हैं अंदर रूप MR-NR का square प्लस 2MR-NR simple सा equation में अपने जोड़ घटा के whole square बनाना चाह रहे हैं ठीक है यह चीज अपने क्या कर देख पल्ट कर दी मतलब NR बराबर MR हो जाएगा तो अपने पास IMAX ना मिल जाएगा मतलब जितने अपने series में जोड़े उसने ही अपने parallel में add कर दिया तो क्या हो जाएगा अपने को यहां से IMAX क्या होगा अपने पास तो वहां पर N E अपने पास आगया था और R रिष्टर जो अपने NR था divided by M अपने पास आगया तो मैं इसके parallel ऐसा कून सा रिष्टर लगाऊं कि उससे मेरी maximum current IMAX मेरी flow हो के लिए R की जो value रखूँगा में क्या रखूँगा NR divided by M रखूँगा NR divided by M रखूँगा मतलब क्या होगा उस condition में मैं रखू आइमेक्स में लेगा तो अब अपने sales के बारे में बात कर लिए अब देखो बात क्या है कि अपन electric current की जब भी बात करता है घर में अपने खड़ चिखिए हीट कितनी मतलब हो सकता है कि अब आपन वहां पर connect करते हैं तो coels में क्या होती हीट generate होती हीट हीट कितनी हो जाएगे हो आपने किसी भी जगह अपन करण्ट फ्लोग करा रहा है तो चीज अपनी आपनी आसे बेचा है अब देखो आई कोई current है उसके में डिवाइस में कुछ रिजिटर लगा होगा तो उसकी वज़े से उसके क्या होगा आई इन्टु आर से किस correctionists से एक चार्ज को मेंने ऐए चार है डीक्यो उसको वीपोटेंचल में रगा तो क्या होगा वह मूव गरेगा इंपनी बात है पावर क्या होती है पआउर ब्र्था पावर होती यहीं व Applicant i रसेरीफ में चांज होता ह्यों वहीं अपनी पावर होती यह वाली चीज यह चार्ज Q को मैं वी पोटेंशल में रखता हूं तो उसको जो वर्क किया गया वो कितना हो जागा डी डवल्यू बराबर क्या जानते हैं तो सिंपल सा वही तो है वी भाई डी अपने अगर डी चार्ज रखा तो बीच्यू अपने चले ठीक है तो वी पोटेंशल में गए यह चार्ज को लगता है और जितनी हो डिस्टेंस से होल करता है यह माइनस दियार से वी निकाला था और वहां पर रिवर्स करके यहां पर इतना वर्क आ जाएगा अपने पास वी डोट डी चू यह चीज अपने पास समझ नहीं कि डी डी डवल्यू क्या होगा कि अगर मैं यह चैंज ओफ वर्क होती है अपने पास दी डी डवल्यू में आप रखने हो वह क्या हो जाएगी कि वी डोट डी क्यू डिवाइड बाइड बाइड अब यह चीज में जानता हूं कि डी क्या होता है तो यह अपना आराम से जानते हैं डी क्यू बाइड दी जो होता है अब इसमें एक कंडिशन ओ रहे है यहां पर डिसेप्रेट कितना हो रहा है कि आर रिष्टर अगर लगा हुआ है तो यहां पावर वहां पर होगी कि फावर डिसेपरेट रिष्टर रीक्वल टो धी यू अ अगुंग सकते हैं तो आई स्क्वाइर आर वितले क्या डिख सक R से R-squire multiply है to cancel out हो जाएगा. तो अपने पास power क्या हो जाएगी, यह बी इसकी form हो सकते है. तो power में आपन तीनो formula कर सकते हैं. बात आती हैं, आपने फिर तूर तीनो क्यों याद होने चीजहीं. और याध कर लो बात में convert कर लेना. अपने case के coding, माल लो किसी केस में मेरे को केलो right the or polyval valid हाई तुम्हा आ mobility अ आप्हाइन यह वाला जीद्ट अफिर कुना बाइस वेरियाबल मतले मितला कुई थो वेरियेबल यह था तूम्हें को पता होना और सिंपल सा कुछ नहीं तो एक तो पता होना पर एक तो याद होना चाहिए इन तिनों में से जो आपको अच्छा लगे वो याद करें तो बात करते हैं तो याद रख हुए तो बेनिफीशिल ही रहेगा वहाँ पर पावर कितनी होती है आई स्कॉर आर होती है फिर अपन उसमें जब टाइम के साथ मल्टिप्लाइए कर दें तो आई स्कॉर आर पावर की अपन देना चाहिए तो पावर क्या है वी आई वी स्कॉ इनर्जी क्या हो जाएगी इनर्जी क्या हो जाएगी पावर इंटू टाइम अपर मेघ इनर्जी महां ठाट हो रही है अब अवर उसके साथ किपना योग सकता ह्टो अपने पास यहां से अपन देखें तो पी क्या है वी वाई डी टी को क्या लिख सकता है नएनर्जी को करतो नहीं नाहीं लगा चोपेले उल Taliban क्या लिखेंगे हैं थी जी खर स्केय ही कुछ טायम तुस्त ही नहीं टारजी मुआ पर पर पोर्ण लेख रहा था ओर टी टाइम पे अपने माल माँली कि ऑनले इनर्जी क्या डीशीट हुई यह अपने सीड पास क्या है उसकी वेली अपने रखी कि अ पने क्या रखा यहां पर I square R वाली हम रखी अब i2r को इसी भी रख लो किया फरक पाइप अब कोई भी डख सेथे हैं यहां पहल पे आइसकुर्ए आर रा रखा तो उसे क्या होता है रिग्लैट्र करना आशामा जाता है ठीख है I अपना constant है R को अपना constant है सी तो पहर और बीस सरकीट में बात कर रहा हूँ तो power dissipate में कर रहाओ है एप एनर्जी कितनी चेंज़ और हो में I और चेंज नहीं, I भी constant है, मेरा और भी constant है, तो यह दोनी क्या होगे है कि मैंने I square R को common ले लिया, 0 से T तक क्या होगा, DT होगा, DT का क्या होगा integration की, I square R को मैंने इसे ही लिखा, और इसका T 0 से capital T, तो क्या हो जाएगा, I square R T minus 0, तो क्या होगा हमें पास, कितना भी time था, वो energy वहाँ पे I square R T हो जाएगे, अब इसके भी 3 form बन सकते हैं, अपन तीन V क्या होता है, V बराबर I R होता है, तो I और R अपन वहाँ से रखेंगे, तो V I into T हो गया, और energy क्या होगी, V square by R वहाँ पे हो गया, तो तीनों form अपने को पता होना चाहिए, ठीक है, मतलब क्या है, कि current और रेजिस्टेंस मेंने को दिया, तो मैं power dissipation निकाल सकता हूँ, मतल होनी है, तो कितनी heat वहाँ पे generate होगी, simple जी बात, heater वाला देखा होगा, आपने, coil वाला देखा होगा, या गरम पानी करने वाली road देखे होगी, तो कही न कहीं वहाँ सब जगे heat generate होती है, तो ही हाँ आपने बात कर रहे है, कि Joule's law of heating, heating का Joule's law क्या है, when a current I is made to be flow through a ohmic resistance R for time T, heat of Q is produced as energy dissipate, मतलब जितनी energy वहाँ पे dissipate हो रहे है, उतनी heat वहाँ पे produce होगी, तो अपन क्या जानते है, कि energy dissipate कितना हो रहा है, I square R T, P T, V T, V T, I, V square R, T अपनी सारी, ये सारी energy dissipation के पान है, ठीक है, heat produced in a conductor does not depends upon the direction of current, अब ये सब से न को होगी, मतलब ठीक आल रहे है, कि देखो, इसमें कहीं direction की बात नहीं है, कि positive direction मतलब वो direction ऐसे होगी, या ऐसे होगी, तो current की flow की direction ऐसे होगी, या ऐसे होगी, उसमें depend नहीं कर रहा, वो केवाल I square R T, magnitude of current R, और T time, जितना लग रहा है, उसमें पर depend कर रहा है, ठीक है, तो बता सकते हैं अपन भी, अब क्या हो power, meter placed at the premises, to energy consumption, record the electric energy, तो अपने घर में जब आता है, तो अपन क्या देखते हैं, कितनी power dissipate की per hour, एक घंटे में कितनी की, वही अपने bill में आता है, तो अपन इसको क्या बोल सकते है, 1 kilowatt hour, तो इसको भी 1 kilowatt hour कुतना होता है, कि 3.6 into 10 to power, 3 joule अपने पास होता है, इसको मतलब एक unit भी अपन जब बोलते हैं, ठीके, तो यह अपने power जाना, अपने energy कितनी dissipate होगी, वह अपन निकाल सकते हैं, power निकाल सकते हैं, अपने energy निकाल सकते हैं, sales को कैसे connected करने पर क्या effect होगा, वह अपन ने आता हम जाना, ठीके, यह वाली बात के लिए रहे हैं, यहां तक उसके घर में काम आता है, ठीक है, power dissipate क्या होता है, वह अपन सारी calculator में, तो अपने जब बल्ब लेने जाते हैं, टूब लेने जाते हैं, एक चीज देते हैं कि उसका voltage कितना है, वो current कितना खायेगा, अपने घर में light कि कितनी खफ़त होगा, जैसे अपन देखते हैं, AC में स्रीज में आता है, 3 star, 5 star, तोहां पर क्या होता है, उसकी savings कितनी होगी, वो वाली बात है, जैसे हमेशा इसके अंदर कुछ register होगा, पर register तो इससे बताएगा, नहीं नहीं, register क्या है, तो P और V अपने को वहाँ पर, जब भी अपन देखेंगे, तो वहाँ पर पावर और voltage क तो अपन वहाँ पर वैसे भी चरन पिंगाल सकते हैं, ठीक है, तो 8 V, then it will dissipated power, मतलब अगर मैं V voltage दे रहा हूँ, मतलब यहाँ पर क्या है, जैसे हमें उसमें बोला, 220 V पर आपकी पावर कितनी dissipate होगी, 100 V, मतलब अगर मैं 100 V का बलव लाता हूँ, और अपने घर में कितनी 2 V की वोल्ट की आहरी है, तो अगर मैं 100 V का बलव लाता हूँ, तो वो कितनी पावर होडी करेगा, 220 V की वो 100 V पावर इसमेत पावर दिस्केट करेगा, तो यह जो है, इस वोल्ट पर कितनी पावर होडीक है, वो यहां पर रिडिटिंग लिखी हुई होती है। जब अपन कि लाते हैं कि सबस्क्राइब तो कि मतलब 20 वोट की तो 20 वोट की अपने की वो रिश्ट करेगा और सबस्क्राइब कि मतलब क्या है 8-20 वोट देन इत्वील ऑड का मतलब देट 859 जूल एक सेकिन में 100 जूल हो एनर्जी अपनी डिसिपेट कर देगा अब बात आती है सर हमेशा 200 बीट वोट आएगा क्या अपने कभी अपने सुना है ना कि या टूबलाइट दीम जल रहा है अपना दीम हो गया मतलब वहां पर उसको जितना उसको चीजिए था उतना वोट पावर हो जाए वी स्काइर कितना है 220 इंटू 220 और अपने पास पावर क्या है 100 वोट आर जो अपने आया 484 आया मतलब उसके कितना रिश्टर है 484 ओम अपन यहां पर रिश्टर लिख रहें ठीक है यह तो मुल्टिप्लाय करना आता ही होगा या अपने आ से मिकाल लिए अब दिम के अब बात करें कि दिम क्या होगा है कि 220 की जगर मेरे घर पर आया 110 वोल्ट कि सर हमारे घर पर 100 वोल्ट है 110 वोल्ट है अपने यहां पर थोड़ा सा रहा है मतलब एक 1100 दिए बाइट वाए 110 तो 11 सपने आ है तो अपने पास क्या होँआ यहां पर जो पावर आरही हो 25 वोल्ट के रहा है अब तुमआरे पास 100 वोल्ट का बलत का बलबता और तुम पावर उससे 25 वोल्ट दे रहो हो मतलब क्या होगा ऐसा लगः कि दिम जल र कि देखो 220 इंतुड 220 यह तो क्या हो गया उसका वोल्टेज उता यह तो अपने घर पर आ रहे है पर 20 अपने कर दिया तो उसका रिष्टर क्या हो गया तो रिष्टर की कॉण्टिटी बहुत जादा अपने पास इंप्री जोगी तो ब्राइटनेस के अपन बात करें कि जितनी कि जाधा चमकदार होगी उसली जदा पावर उस पे अपने प्राइक जादा इस पर होगी ठीक है यह एपने को पता होना चाहिए यह अपन को केल्कुलेट करना चाहिए गर्मे की आपने लगा दिया अब अब इंजिनियर बनोगे या फिर दोक्टर मंद्रो आपने पड़ी है फिजिक्स तो किसी ने पूछ लिया क्या हो रहा है तो इसको एक्स्पें करना तो अपने को आना चाहिए ना तो वही बात है यहां पर श्रीज कॉंबिनेशन ऑफ बलब तो श्रीज लगे हो है मतलब रिश्टर में कुछ ने कुछ लगावा है वी वोल्ट यहां से जा रहा था आप देखो इसको अपने इसी सप्लाइशना से दिनोट किया है ठीक है यहां पे एक रिश्टर लगावा है जिस पर पावर क्या है ब इसको दिए दिवाएर दिए बाई दिर्डवी में प्कमिंधा रिश्टर किक्षेकर क्या हो जाएगा एं पने इसी अपने पने कनेक्टट इय तो तो क्या हो जाएगा पी बाइन हो जाएगा वही राइस्टर वाली फॉम ही है एंबलप अपने करेंगे कर जे तो पी बाइन हो जाएगा पर रेजिटर यहां पर अगर इस सीरीज में भी जुबए हो है तो इन्वर्ड काम करते हैं मतलब केपेस्टर जैसा इसको याद रखना पावर कंजप्शन के है और पावर किसके डारेक्ट लेकर प्रोपोशनल है कि आर के है तो वन अपोन पी रेटेट इक्वल टू वन अपोन आर अपने पास आ गया इस चीज अपने को पता हो नहीं कुई है नेक्स्ट ओपिट वह मूँ करें भी सीरीज के कंबिनेशन पाजेए ठीके पेलल कोंबिनेशन ओप रिष्टर अब अपन पेलल में करेंगे तो यह सेमेज सेरीज की तरह वर्क करेगा तो पी इक्वेलेंट हो जाएगा पी बन प्लस पी टू और एन अइडेंटिकल अपने लगा दिये उनकी पावर कंजप्शन क्या हो जाएगी एन पी हो जाएगे अपने ए कि अपने को दोनों ही त्छे थे औरो पी इस्पाई ब्राइट्नेश क्या है पावर कंजप्शन के बलब के जो आई क्या हो जाता है वनद एक अपने को पता होने की लुग ओग अश्पावर ने की तरहां सिरीज और परिलर उस्प्श्पशिण थ पावर का बलप अपन ले रहें वोल्टेज पर तो वो और पावर कंजिन करेगा इंफानाइट ओपार एक कुछन अपन यहां पे लिया हुआ अपन है कि फ्री आइडेंटिकल बलप आर कनेक्टेड इना सर्किट एई शोन वाट विल बी हैपन तो दे ब्राइटनेस और अपने को पता था ब्राइटनेस और उसके बारे में ही अपने हमबग किया था कि फ्री आइडेंटिकल बल्प बाणलों की पावर कुछ भी है और वल्टेज उन पर वी पर वो कुछ पावर डिस्प्रेट कर लें वह पावर है ठीक है उनको एक सर्किट में अपने स्रीज में कनेक्ट है ठीक है एक यहां से एक प्रेलर लाइन जुड़ी हुई है और उस आंसर आपन का क्या होगा इसमें क्या होगा जादा होगा तो जाधा होगा तो सींपल सी बात इसको केसे निखा सकते हैं इसके लिए आपने स्रीज कनेक्शन पढ़ा होगा अपने स्रीज पढ़ा थे ऐसे इस मैं से सब्सक्राइब यहाँ से पर यहाँ से पर रिलेट कर तो सिंपल सी बात पावर अपनी क्या होगी कि अब पॉर गोजाएगी अब आई ज्यादा हो रहा है तो ब्राइटनेस अपनी आर से करेंगे कि वहाँ पर अपनी पावर कम हो जाएगी क्या होगी नेया ने चालू करते मीटर बीच बेसिक लिए पोटेंशल पड़ा था अपने वीट इस्टों बीच पड़ा था उसी की टाप में मीटर बीच अपने काम कहां आता है वेशे तो पोटेंशल जब भी निकालते मैं बहुत सारी जगे काम आता है पर अपने बेसिक जहां पर अपने इसको पढ़ा था अपने जब रेस्टेंस निकाला था तो वहां पर वी इस्टोन ब्रीज को थी सो को अपन बोल रहे हैं वही मीटर बीज का एक एक जाम पर ले अपन इसका एक्सपरिमेंट अगर 12 में हो में इस इसका Scroll करेंगी और नहीं हो इसको सीख के लें जयर्ण सब्सक्राइगार अगर अच्छे मूटा तो सवाल नहीं पूछा जाता है अगर गया तो अच्छा सवाल पूछा सब्सक्राइगा अबसिक से पूख्राइगा काता है अपने को सवाल नहीं आएगा मतलब पूछा गया अची सवालbewें एक सट्रॉते उतना वह एक यह हम अभून तो मितलम पूख्राइगे। तो कोई नो कोई एक्सपरिमेंट करी रहा होगा एक्सपरिमेंट के ही नतीजे हैं जो अपने को आज यह सब पढ़ने पड़ रहे हैं ठीक है क्या गाम आता है इसमें क्या कर रहे है कि वायर के कौन से रिस्टेंस पता रहे है यहां पर किसी वायर को लेक्के और रिस्टेंस पता लगा रहे है इसका में लेक्रेंस प्राश्य करते हैं इसका होता है और यह वाली इस के बीचमें यहां सही क्थ एक वायर कि इलेंध अपने अपने पता होती हुआ एक यहां पर चलो कि सो 100 अब जिसको वहां से और है एक क्या है कि आप इतना रेजिटर्ट चाहते हैं वहां से लेलो उसके से आप तो आपको क्या है पिक्स वेल्यू पता लग रही है तो अपने को आर की वेल्यू यहां पर नौन है अब देखो अनौन को में आर रवन रटू से लिखता तो इसलिए अनौन को अपने एस से डिनोट कर अपने को पता नहीं है कि वहां पर रिष्टर क्या है तो बेसिकली यह दोनों करेक्टेड है यहां पर अपने क्या क्या पता लग जाएगा यहां पर इसका एक बार जान लेते हैं और वीट इस्टोन वीज के बारें जानते ही है वीट इस्टोन वीज में क्या है आर वट इसमें क्या हहां पर वाले पॉइंट और नीचे वाले पॉइंट का वोल्टेज अगर से हमें इसमें कोई प्लक्सवेशन नहीं आता तो करंट वहां पे क्या जाती जीरो जाती है और उस पर अपन क्या लिख लेते हैं सब्सक्राइब पर हाँ चाल की आपे शाती है नहीं पर करते हैं और यहां पर यहां पर देखो गें तो नहीं आएगा यहां पर देखो एतने बीच में मान लो कहीं L Length पर अपना जो है वो point आ गया जो आपने को चाहिए था इधर से L Length मान लो या इधर से L Length मान लो जो बचेगी वो क्या हो जाएगी 100.0 L unit वाली length हो जाएगी ठीक है तो S E basically क्या है A C A C जो है अपना वन मीटर लोंग वायर अपन ले लें तो से सेंटी मीटर मान लो ठीक है आर भी अपना resistance box है जिसको अपन नौन बोल रहे हैं कि नौन मेंने resistance लगा दिया वो मेरा पता है जो है अपना unknown register है जो है अपना unknown register है एस नाम इसको जासे दिया ताकि आपको थोड़ा यसे नहीं लगे कि सर एस नाम अपने क्यों ठीक है कहीं पर वो इस्टेबल आ रहा है ठीक है from a to c and balance condition इस फांट अब अपने balance condition find find कर ली a to c के बीच में कि कहीं बी-point पर मेरे को balance condition मिले ठीक है लेट बेलेंस condition be find जहां पर इधर से वह लेंद्ध क्या है एले और यहां पर रेट का है 100 माइनस है ठीक है वही चीज़ा आपन जान रहे है आगे इसमें क्या करेंगे let's be register per unit length of wire ठीक है अपने आर register मान लिया per unit length एक unit length पर रेजिटर मान लिया आग कैसी लिगर लोगो ए रो ओल लबाई इस है अपने निकाल लिया कि आर reading लेंद्ध पर अपने को given है तो ए बी की length क्या है एं है तो आपने अपना रेश्ट्रम일 क्या हो गीवन है कि small r given है तो मेरा nth length का resistance कि इतना हो जाएगा कि r small r into जितनी मेरी length है उतना ठीक है तो आप bc मतलब 100-l का register क्या हो जाएगा तो उसका हो जाएगा r into 100-l simple सी बात है अब यह क्या है यह resistance box है मेरे पास यह rb rbc ठीक है यह वाला point मेरे पास क्या given है यह वाला point मेरे को क्या दिया वा था b point दिया वा यह a point है और यह अपना c point है ठीक है तो अपने क्या बोला a से b के बीच में अपने पास जो है rb resistance है यह rc है rb क्या होगा rb अपन यहां से लिख लेंगे वाला r into l a 100-l अब इसमें क्या लगा दो अपने को यहां पे ऐसा point मिल गया है कि यहां पे जो needle यह है अब वो मतलब fluctuate नहीं करें उसमें कुछ भी fluctuation नहीं है तो इसको अपन क rbc rbc अपने यहां से लिख लेंगे ठीक है अपने को यह पता है क्या है यह कि यह जो है sir l into smaller यह जो अपने पास है 100-l into smaller rb resistance box है जिस पर माल लेते हैं अपने r का resistance है अब अपने को क्या find out करना है कि यह अपने लिए unknown है तो अपने लिए यह unknown है तो अपने को unknown find out करना है simple सी बात है rb को इदर ले जाओ और यह अपने पास rl हो जाएगा तो अपने पास known जिसको resistance को अपना find out करना चाहते है उसकी value क्या जाएगी वही चीज़ां पर लिखी हुए rl 100-l rb तो s जो अपने पास क्या आ गया 100-l divided by l multiply by rb rb क्या है अपना resistance box है इसको अपना rb लिख सकते हैं तो l 100-l divided by r ठीक है अब किस-किस टैप की question सर मेरे से पूछे जा सकते हैं यह अपने को पता होना चाहिए किस टैप की question अपने से पूछे जाकते हैं यह basically बात किस पर हो रही ती मीटर बिरिज पर अपने बात हो र एक मीटर का वायर जो है यहां पर connect होता है यहां पर जो है resistance box जो अपने को पता होता है यह unknown अपने लगा दिया कि अपने को पता नहीं है इस पर color coding भी लोग हटा देते हैं ताकि आपको पता करना पड़े वाली की सही में ठीक है और यहां पर यहां पर यूनिट लेंथ पर वायर की पता है कि resistance कितना है तो यहां से अपने को पता लग जाएगा कि RB लेंथ पर resistance कितना है तो अपने वो सारे equation लगाई और अपने पास क्या हो गया unknown निकालने का पता लग जया कि S जो unknown होगा वो मैं कैसे निकाल सकते हैं अब देखो question किस किस type के formation हो सकता है ठीक है आप आपको किसी material का रो दे दिया ठीक है रो दे दिया अब L लेंथ पता है आपको R बराबर रो L by A होता है और उसका dimension दे दिया कि वायर का dimension यह है radius इतनी है ठीक है फिर आपको वह resistance box की value दे देगा वायर की dimension दे दी उसने बोला कि A point से 10 मीटर की दूरी पे अपने को एक जो है suitable point पता लगया जहां पर current flow है जीग हो है और उपर वाला अपने को रेजिस्टर की दे देगा तो बस अपने को क्या करना है value put करनी है और अपने को निकालना है ठीक है यह कर सकते है अपने लोग कोई दिक्कतवाली बात नहीं हो एक कुशन करके देखे इसमें क्या दिया कि 40 cm का एक अगर उसने मानलो small r भी नहीं दिया तो भी क्या हो रहा है वो तो कड जा रहा है बाद में उसको देना ने देना बात है पर confusion के लिए अपने को दे सकता है कि confusion के लिए ठीक है एक तीन ओम का resistance है ए और बी बी सी point के बीच में उसको क्या है एसे 40 cm की दूरी पर उस किसे इसको find out करोगे एक बार copy panel करो और बताओ answer में क्या है आपने ठीक है जब तक कुल से सोल नहीं करोगे तो दिक्कत आएगी अगर कुल से सोल कर लेंगे दिक्कत नहीं आएगी और question तो मैंने बोल दिया generally तो ऐसे simple सा बनेगा पर अगर रूट में deep में जाओगे तो अच आपको लग रहा है कि sir मेरेको ऐसे समझ में नहीं आता है इसा फील नहीं आती तो बीटी श्टउन बिज बना जो और आपको लग रहा है कि नहीं सर ऐसे समझ में आजाता है तो सिंपल सी बात थी अपर चालिस कर दो आलहा पॉन हंडेंड माइस अ ещё तो यह बाई यह और यह मतलब 16 डिवाइड बाइ 40 और आर डिवाइड बाइ 30 जैसे भी करो आंसर सही आएगा अपना कोई दिक्कत वाली बात में इसमें आप बोलो जैसे कर देते हैं तो अपने जो एस लिखा था उस पॉर्मल से अभी करके देखते हैं 100-L अपना क्या है 100-L क्या हो जाएगा 60 हो जा यहां से अपन इसको कर लेंगे तो अपने पास आंसर आजाएगा कि 9 by 2 का अपने वहाँ पर लगा डाटा पने कोई एक्कुरेट नहीं लिया है तो आंसर को आएगा अगर आपको लगता है कि नहीं सर में वीटिस्टन बिट से कर लोंगा आराम से कोई दिक्कत नहीं है तो आप लोग वोग आंसर क्या जाएगा आर एकवल टू 60 अपने इंस्टूमेंट आता है अपने को लेग में देखने को पता पता है कहीं बारे क्यूशन में चीज़ दिये होती है कि पोटेंश्यमेटर की एडिंग ऐसी होती है तो उसके बारे में अपने को बेसिक नोलेज हो पता है तो प्लिएमेंर क्या है तू यूच मेज़र्मेंट पैंचेल इसे वोड़ मेंटर को आपन को से जाधा यूच करता है ef पाद बब लेब में जाएंगे आ तो अपने को कहीं बार वॉल्ट मिटर नहीं मिलेगा पोटेंशोमिटर की जगा वोल्ड मिल जाएगा इससे रीडिंग ले लो तो वो क्या होता है साइज में चाहिए और छोटा भी उता है तो इस वज़े से उसको यूज कर ले ले एकुरे के बारे मैं क्या सोचते है कि उसका resistance is infinite है तो दो पोटेंशल जो आएगा वह exact आएगा यह तो जो होता है एक कुछ value ही होगी रिष्टर अपन कितना ज्यादा ले सकते हैं कुछ value ने सकते हैं पर वो अपन क्या लेता हैं बहुत ज्यादा लेता है comparison तो जो circuit में है, उस वज़े से क्या होता है, वो जो है थोड़ी एक्जेक्पेल इदा है, मतलब पास में दा है, इड्रो शर्टेन करन्ट फॉर्म दा सर्केट, तो अगर अपन basically daily life की बात करें, या अपन practical life की बात करें, तो practical में क्या होगा, कुछ न कुछ करन्ट उसके पास जाएगा, ठीक है, तो basic principle अपन इसके बारे में पढ़ लेंगे, इस problem of potentiometer is the employed because at the instant of the measurement is drawn no current from the circuit, तो इस वज़े से या पर potentiometer याद कर लें, एक्पिकेशन और यूज पढ़ लेते हैं कहां कहां, इसका यूज आता है potentiometer का, तो find out the EMF of cell, अपन जब EMF निकालते हैं, cell क्या EMF निकालते हैं, तो आप अपने को बिल्कुल current नहीं drone करना होता है, मतलब बिल्कुल नहीं कटाना होता, तो potential meter पेले तो वहाँ पे काम आता है, तो major the potential difference across a register, अब दो register एक circuit भी आ हुआ है, अपने को potentiometer find out करना है, across the register में resistance का क्या potential है, तो वहाँ पे potential कितना drop हो रहा है, अब आप तुमालों register की value दे दी, अब potentiometer दे दी है, तो आपको current पतान लगाना है, अपने पास, अपने को register की value पता है, तो वहाँ से current पता लगा सकते हैं, थूड़ा सा tricky question इसमें बना सकते हैं, ठीके, comparison of two MF, दो cells के comparison में अपने को देता है, comparison of two register, तो basically register of MF अपने को find out करना है, तो महाँ का comparison अपने को दे दी हुता है, ठीके, working principle एक बार जाने रहें, ठीके, working principle क्या है, any known potential difference is balanced on the known of potential difference which is uniformly distributed over the entire length of the potentiometer wire, तो basically बात क्या है, कि एक मेंने wire लिया, उसके potential difference दे दिया, तो पूरी वो entire length पर क्या होगा, equally distribute होना, वही चीज़ यहाँ पर हम समझ लेंगे, इसको थोड़ा सा point आपके लोग किले नहीं होगा, जब अभी figure में देखेंगे, तो थोड़ा ज्यादा किले हो जागा, इस problem is terms at zero deflection of null deflection method, तो इसको भी same अपन zero deflection और null deflection method से ही पता लगाते हैं, ताकि fluctuation भी हो तो अपने को exact data पता लग जाए, ठीक है, potential metal wire uniformly, अब क्या होता है, wire अपन ले रहे है, तो uniform होना चाहिए, उसका cross section area uniform होना चाहिए, negligible temperature होना चाहिए, coefficient of resistance, तो यह सब उसका ताकि व अपने क्या करते हैं, एक मैंने L length का wire ले जा, ठीक है, और L length की small x पर क्या है, deflection मेरा zero आगया, किस से, अपने voltmeter से निकाल सकते हैं, यहाँ पर कहीं मेरा, अब मैं निकालना चाहरा हूँ, L length के wire पर मेरा potential drop कितना हो रहा है, V हो रहा है, L length के wire पर मैंने V volt की बेटर लगाई यह तो potential difference मेरा कितना हो रहा है, V हो रहा है, unit length पर क्या हो जाएगा, V by L हो जाएगा, x length की बात करूँ, अगर मालों यहाँ से, इस point पर x length की बात करूँ, उस पर क्या हो जाएगा, V divided by L into x, तो potential gradient अपन यह V by L है, तो unit length पर जो potential drop हो रहा है, उसको पन potential gradient बोलते हैं, इसको अपन k से denote करते हैं, तो V AC अपने पास क्या हो जाएगा, AC अपने पास क्या हो जाएगा, वो जाएगा V by L, potential gradient into x, यही अपने सबसे जला काम आता है, तो V AC equal to k dot x, यह जो है basic mathematically अपने पता होता है, तो measurement of EMF of cell के लिए बात कर रहा हैं, इसको अगर दे दिया, तो उसका EMF मे कैसे measure करूंगा, ठीक है, तो ऐसे कोई, अपने पास क्या होता है, देखो, circuit में जाब बना होता है, तो वो ऐसे टेड़ा बना होता है, एक wire जो है, एसे B के बीच में, यहाँ लगा होगा है, ठीक है, यह क्या है मेरे पास, resistance box भी बोल सकते हैं, और variable resistance करने के लिए, एक अप resistance box अपने होता है, जिसका 0 से R1 अपन लिए होता है, यह पर अपन एक battery लगा रहे है, एक resistance, small resistance, और अपन क्या कर रहे हैं, अपन गेलवनोमेटर रिस करते हैं, ठीक है, अब अगर इसकी, अपन यहाँ आप पे देखें, कि इस point में मैंने कहीं touch किया, और उस point पे क्या हुआ यह क्या है, अपने लिए unknown, तो कहीं न कहीं अगर fluctuation नहीं आया, मतलब यहाँ से current नहीं गया, current नहीं गया, तो इस point के बीच में यहाँ पे जितना potential drop हो रहा था, वही क्या हो जाएगा, इन दोनों के बीच में potential drop हो जाएगा, तो equivalent value अपने को पता लागा, ठीक है, basically यही त कर सकते हैं, यहाँ पर कोई X length अगर आई, तो मैं क्या करूँगा, V by L, X जो हो जाएगा, वो किसके बराबर हो जाएगा, अपने, V by L, X अपने किसके बराबर हो जाएगा, E के बराबर हो जाएगा, जिसको अपन के X लिखते हैं, बेटरी, EMF, sales, EMF से, मतलब E dash जो है, वो अपने reading find out की, तो वो क्या हो जाएगी, बराबर हो जाएगा, ठीक है, समझ में आया यह वाला topic, किसी को कोई दिक्कत हैं आतक, कुछ भी दिक्कत हो तो बिटा बता सकते हो, आगे बढ़े हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, topic वैसे easy है, theoretically है, ठीक है, अब अपने को comparison करना है मतलब, देखो, मैंने 4 term बताई थी, AMF find out करना, comparison of AMF, resistance find out करना, resistance of AMF, ठीक है, तो एक दो term का अपन देख लेते हैं, कि comparison केसे करेंगे, बैसे क्या करेंगे, तो comparison क्या करेंगे, जिसे यह अपने को पता है, ER पता है, L length अपने को बता है, अपने जो की लिए रहे हैं, पहले मैं पहली condition में, 1 से 2 connect करूंगा, और वो कहीं J पे मिल गए, तो यह length अपने find out कर लेंगे, अब second वाले इम बार, obviously बात है, इसका same नहीं है, अज्यादा है, कम है, अपने को पता नहीं है, तो second time पे अपन क्या करेंगे, इसको कहीं J dash पे touch करके, वहाँ पसे resultant आ रहा है, तो अपन जो है, इसको find out करना चाहा रहे है, तो अपन की दो condition होगी, plug only one and two, one or two में अपने plug किया, जो की की position क्या है, कि वो L distance पे है, तो K1 अपने पास क्या हो गया, E1 जो हो गया, वो हो गया, क्योंके, और यह से ही E2 क्या हो गया, अपने पास, क्योंके L2 हो जाएगा, मास अ E1 point आ रहा था, और J dash point कहां आया, वो यहां से L2 distance पर आया, तो basically के से के तो कटी जाएगा, तो ग्रेडियेंट हो तो X by L आया, अपन टोल ले रहे है, तो L by X उसको ले रहे है, E1 by E2 क्या हो जाएगा, जो उनकी length में measurement आ रहा है, ठीके, अब internal resistance of given cell, अपने को क्या करना है, given cell का internal resistance find out करना है, ठीके, तो यह अपने resistance book लगा रहे है, अब क्या होगा, एक key अपने starting में open की होगा, तो यहां से अपने point ले रहे हैं कीजिए, अब वो पिसली बात है, जब मैं इसमें कुछ resistance लगा होगा, तो कहीना कुछ current drone हो जाएगा, तो मैंने क्या की दी, J जो अप कर दिये वाली, तो उसमें क्या हो जाएगा, के L लेंट आएगा, तो अपने पास जो होगा करने पास, जो आएगा, वो क्या जाएगा, यहां पर current की वेल्यू, यह अपोन, R प्लस ही हो जाएगा, बहुत हो अपने को find out पता लग जा, तो वहां से अपन क्या करेंगे, R प् रहा रहा ठीक है comparison कर लो के L2 equal to क्या हो गया E1-R by R यहाँ से इसको solve करेंगे अपने पास L1 by L2 पे even by E2 आ जाएगा L1 से अपने यहां पे find out कर लेंगे L1 by L2 अपने पास क्या गया R plus capital R और L1 by L2 one plus small r by capital R अपने पास क्या क्या value जो given है उसको रख देंगे तो अपने पास small r जो अपने को find out करना था हो क्या जाएगा L1 minus L2 divided by L2 into capital R मतलब L1 minus L2 पहले जो आया और बाद में जो reading है अब इसली बात है कि L2 जो क्या होगा छोटा होगा L1 से पहले क्योंकि L1 ज्यादा था अपने कुछ resistance क्या तो उसका potential difference उसमें effect करेगा तो उसका क्या होगा length कम हो जाएगा L2 तो यह positive entity divided by और आप capital R का जो अपने resistance वोग जोड़ा उसका वहां पे smaller अपन फाइंड आउट तो बेसिकली अपने दोनों यूज़ तीनों यूज़ देख लिए अब instrument है तो गेलोनिमेटर एक बार देख लेते हैं ठीक है गेलोनिमेटर बेसिकली क्या होता है कि अपना measurement of small current ठीक है यूज़ तो मेजरमेंट इस्टेंस आप देख लेने के लिए यह साथ है निकी करण ज्यादा होगा तो अपन करेंट किसी में जा रहे है तो क्या करता है आर्जिस में रिस्टेंस होता है तो वहां पे अपने इसक क्या होता है कि करंट जब फ्लो हो रहा है तो वह उसमें कोईल में जो नीडल होती है उस पर टोर्क लगता है मतलब ऐसे कहीं है तो करंट फ्लो हो रहा है तो इनहां पर जो नीडल होती है उस पर टोर्क लगता है उसकी वज़े से क्या होती है यह डिफ्लेक्ट करती है बेस सब्सक्राइब कर रहे हैं कि इसका मतलब क्या है कि जितना करेंट आ रहा है अगर अपने यह सब्सक्राइब करेंट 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 अपन आमेटर में पैसिकली गेलोनमेटर से ही अपने अपने मिटर पोटेंचियो मितल सब बने होता है तो इसके पैलल में एक रोल रिजिस्टेंज मेंने कनेक्ट कर दिया तो वहां से अपने क्या पता लग जाएगा कि उसको अपन जो है अब मेटर में कनेक कर लिया, बेसिकली क्या कामा रहा है, इसर करंट find out करने के कामा रहा है, कि कितना करंट मेरे वहां से find out में कर सकता हूँ, ठीके, अपन करंट को क्या लिख सकते हैं, I बराबर IG, I minus IG और I minus IG into RS, ठीके, पोटेंशल से अपन निकाल दें, minus IG IG equal to 0 हो गया, यहा पर अपने क्या किया, I minus IG into RS, इस लूप में अपन चल गए, ठीके, इस लूप में अपन चले, तो यहां से अगर जा रहे हैं, तो negative आएगा, यहां से जा रहे हैं, तो positive आएगा, तो ओही, वहां पर use किया हुआ है, कि IG, अपन गए, I minus IG, उल्टा चल दो, प्लस IG और IG equal to 0, तो RS अपने पास क्या हो गया, RS जो मेरा हो गया, वो RG, IG और divided by I minus IG मेरे पास यहां पर जाएगा, RS में लिखना चाहूं, तो क्या लिखूंगा, RG, IG divided by I minus IG मेरे पास value आ जाएगा, ठीके, तो यहां से क्या, अपन फाइंड आउट कर सकते हैं, और की लिए, ठीके, इस फोर resistance of galonometer coil का है, RG galonometer coil की resistance है, IG current required to full-scale deflection of galonometer, तो galonometer में full-scale deflection के लिए अपने IG उच किया, अब जो कंडिशन क्या हो सकती है, कि IG अपन बहुत छोटा, मतलब IG जो जा रहा है, current जो उसमें जा रहा है, बहुत कम जाना चाहिए, RS जो अपना आ जाएगा, वो original में यह आ जाएगा, ठीके, तो इससे अपने को क्या पता लगा, on connecting the shunt in the parallel to a galonometer coil, that equivalent resistance below less than the even the shunt resistance, ठीके, यह अपने को पता लगा, अब galonometer को आपको voltmeter में connect करना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, एक shunt जो है, उसके series में connect करना पड़ेगा, वह यह आपर दिया, अग galonometer can be convert, basically अपन conversion पड़ रहे हैं, कि galonometer को कैसे voltmeter में, और meter में convert करते हैं, ठीके, तो galonometer can be convert into voltmeter by connecting a high resistance in the series of coil, देखो, आप meter में connect करना है, तो parallel में row resistance connect करना पड़ेगा, और अपने को voltmeter में convert करना है, तो अपने को क्या करना पड़ेगा, galonometer में एक high resistance को series में convert करना पड़ेगा, तो अपन यहाँ पे अगर इसके बीच में V voltage है, तो मैं क्या लिख सकता हूँ, V minus IG into R, और यहाँ पे कुछ small resistance होगा, वो IG into R equal to 0 हो जाएगा मेरा, ठीक है, अब मेरों को क्या find out करना है, voltage find out करना है, तो IG R equal to V minus IG, अब मेरों ने resistance कितना add किया, तो resistance अपन यहाँ से निकाल सकते हैं, I equal to क्या हो गया, V by IG minus IG, अब R जी अगर अपना negligible है, तो अपन क्या यहाँ से देख सकते हैं, कि R जी अगर मेरा negligible है, तो मैं क्या बता सकता हूँ, R जी negligible हो गया, तो R क्या हो जाएगा मेरा V by IG, ठीक है, या V equal to रिखूँ, तो V equal to क्या हो गया, कि IG और R जो मैं find out कर सकता हूँ, ठीक है, एक जांपल एक दिया हुआ है, इसको अपने को करना है, देखना है, कैसे अपने इसको करेंगे, a galonometer having 30 division hedge current in sensitivity of 20 milliampere per division, it has a resistance of 25 ohm, how will you convert it into a meter, ठीक है, a meter में कैसे connect करोगे, जिसकी current की value क्या है, एक ampere है, how will you convert this galonometer into a voltmeter measuring voltage up to 1 volt, तो किसे इसको connect करेंगे, दोनों अपने अबी पढ़ें, just example से करके देखो, कैसे इसको कर सकते हैं, उतनी value के लिए, ठीक है, तो basically क्या है, दो ही चीज़े अपने ने अभी पढ़ी, एक तो अपने को connect करना है, तो अपने को क्या करना पड़ेगा, आईज अपन सबसे पहले निकाल लेते हैं, 20 ampere का है, 3, उतका IGV equal to IR, तो अपने वहाँ पर निकाल लेंगे, तो IG क्या हो गया मेरे पास, 600 mili ampere अपने पास हो जा, तो कि 30 division है, उसमें, 600 mili ampere मतलब 6, इंटू 10 to the power minus 4 हो गया, आरजी मेरे को दिया हो है, 25 मेरे को दिया हो है, यहां से मेरे क्या निकाल लगना हो, तो convert into a meter, अपने मेरे करना है, तो मेरे को RS कितना निकाल, RS लगाना कितना पड़ेगा, वो मेरे को निकालना, ठीक है, यह वोल्ट मीटर मेरे पास है, जिस पर division जो है, 30 दिया हो है, ठीक है, इसे 30 दिया है, इस पर जो है, current की value IG क्या दिया हुए, 30 micro ampere अपने को दिया हुए, पर उसमें, और RG जो अपने को, स्केरी मेरे को था, वो क्या दिया हो है, तो R S अपन केसे लिका लेंगा, IG अपन इन्टो RG दिवाइब आई माइनस IG, IG मेरे को क्या करना है, 1 unit के scale में लेना है, current, तो यह अपने को पता है, 6 into 10 to the power minus 4 into 25, 1 minus 6 into 25, लगभग इसको क्या करोगे, तो लगभग जो है, 0 point, या तो इसको लिख लो, तो बहुट छोट अपने को connect करना है, तो अगर इसको voltmeter से сам connected रना चाहते हैं, तो इतना कम करना है, अगर अपने को voltmeter से क्या करना है, Gelormeam втор को voltmeter में convert करना है, तो अपने को क्या है KARAC ding बढ़ा चाहिए, R अपने को ज़ादा चाहिए, इसकी वैलिए के से फाइंड आओट करेंगे कि वन वोल्ड के अपने को सम्कनेट कुछ नेगों र इक्व टू इपना किया है आई अपने अपने को उटेपिन आया देखो यह आर जो अपना आया वो क्या आया 166.666 मतलब माइनस 25 परोगे तो अप्रोक्सिमेटली कितना आ रहा है कि 151649.67 ओम के आसपास अपना आ रहा है तो इसको अगर देखोगे तो 1.610-10.3 तो यह जो है किलो ओम के फोर मेरा है वोरू जो है मतलब बहुत माइन्यूट स इसको तो यह अपने को पता करना है कि कृषिन ओर करके देखो कि इन दर फोलयुंग डाइंग्राम दाग गलोमिंटर शो दी रो डिफ्लेक्शन यहां पे कोई लगा वा था वो क्या चीजिधा रहा था कि दिखा रहा था जोत फ्ना अपने को हैं में आ पार करके देखो करें इसको कैसे करेंगे देखो अगर इसमें डिफ्लेक्शन जीरो है आपको कनेक्ट था तो सिधा सा बात है वीटिश्टोंबी जैसा काम करता है कि इसमें और निकालना तो क्या लगा सकता हूं विटिस्टों में इसकी प्रोपर्टी लगा सकता हूं इसमें क्या होता है आपने को मैं अपने को प्रिशन में रखना है क्या है अपने पास 100 100 divided by 200 equal to मेरे पास क्या आगया यह वाली वेल्यू R multiply by 100 divided by R plus 100 ठीक है यह multiply value आगया into 1 upon 1 upon में बात कर ले 1 upon 40 अपने पास आगया ठीक है simple सी बात है cancel out कर दो pipe आगया 20 आगया अपने पास इसमें तो कोई सी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए 2 0 2 0 कोड़ा होगे 1 by 2 आजाएगा 20 आजाएगा 20 इदर multiply कर देना आगया इसको solve कर सकते हैं कर सकते हैं विल्गुल 20 into R plus 100 equal to 100 into R अपने पास आजाएगा 20 R plus 100 into 20 equal to 100 R इसको उदर ले जाएगा और जो है उदर की value को यहां कि यहां देखे रहें दूगा तो क्या हो जाएगा मेरे पास इसको मैं इदर ले गया तो क्या हो जाएगा यहां सेटेगा और वहां पे चल जाएगा 80 R आजाएगा अपने पास 80 R equal to क्या हो गया 100 into 20 multiply करना चाहो तो थी के वरना नहीं करना चाहो तो कोई बात नहीं 4 हो गया 4 से एक cancel out किया मैंने क्या आजाए आर जो है अपने पास 25 25 को यहां लगके देख लो सिधी इस बात है 25 को रखके देखोगे अब देखो सोल और कैसे ही कर सकता है अपने को पता होना चाहिए कि R divided by 100 1 by 4 दे रहा है तो यहां मैं कोई ऐसी वेली लोख हूँ 1 by 4 दे रहा है ना यहां पर आना चाहिए वो एक्स अपन 40 जो है मेरा क्या आना चाहिए 1 by 2 आना चाहिए X की वेल्यू क्या आने चाहिए 40 divided by 2 21 आने चाहिए तो मैं इसको find out कर सकता है यहां से मैं जा रहे टेट लीट सकता है 20 आने चाहिए इसकी इसकी कमबाइन वेल्यू मेरे क्या निचाहिए 20 यह फोड़ा सा अलग तरीका बता रहा हूं वह भी तरीका ठीक है यहां से मेरे को पता लग गया जिसे अच्छा है यह फोड़ा इसकी कर सकते हैं और पूरा मेथाड तो अपने पास ही सही ठीक है नेक्स्ट पर बढ़ें अच्छा क्षिण है यह भी एक बार इसको करके देखा इसको कारना है अपने को कैस्ट आटेको कारना है। को कारना है अपने को कारना है यह भी तरीक प्रेंधने ठीक है इसको calculate करना अपने को अपने को क्या-क्या given है वह आपको उसमें दिया हुआ है एक बार इस question को आप अपने notes में पढ़िए और question करके कर लीजिएगा यह वाला ठीक है देख लो इस वाली चीज़ को अगर नहीं आये तो फिर next class में अपन क्या करेंगे इस चीज़ को discussion क कर लेंगे और all अपना current electricity का chapter खतम हो गया है आपको लग रहा हुआ सर इसमें जो अपने नोडल वाली प्रेक्टिस नहीं की थोड़ी सी प्रेक्टिस ओर चाहिए तो comment में लिखके बता देना जो अपन जो है इसकी next class में शीट एक बार discussion कर लेंगे और अपने को लगा कि और हो और आपको लगे कि नहीं सर्क्रिशन बन रहें शीट की अच्छे से बनगे कोई दिक्कतवाली बात नहीं है तो फिर कोई बात नहीं अपने discussion class रहेंगे शीट के भियाप पर कुछ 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 अपन लास्ट एर में आयो है पीवाई क्यू ले लेते हैं और जब तक जो भी किशन नहीं बने रहें घूण लो और कमेंट में लिख दो ताकि अपन फिर शीट discussion कर लेंगे हैं तो कुछ पीवाई क्यू देखते हैं if the resistance of a conductor is 5 ohm ठीक है कब है at 50 degree centigrade ठीक है थोड़ा सा सफाइस से लिख देते हैं वाणना आप लोग गूगल होगे सरी तो समझ में नहीं आ रहा ठीक है तो आपने को क्या given है कि उसका जो है 5 ohm resistance है कहाँ पे 50 degree centigrade ठीक है एंड 7 ohm कहाँ पे 70 degree centigrade ठीक है एसा दिया हुआ है देन दा मीन टेंप्रेचर कोफिशेंट ओफ रिजिस्टेंस दम मेटेरियल इच अपने को मीन टेंप्रेचर कोफिशेंट मतलब जो बोला जाए अलफा वो पूछा गया है तो option में आपने को क्या क्या दिया हुआ था मैंन सब्सक्राइबkillर 7 चे और 208 समय और digging my babylot booriei फिलाफ करके तो मैं आपने साथ त्छिए और city किसे क्या-था ohm at 50 degree centigrade and 7 ohm at 100 degree centigrade. Then the mean temperature coefficient of resistance, ठीके, केसे करेंगे इस वाली चीछ को, कि अपने एक resistance का formula पड़ा था, क्या पड़ा था, r equal to r naught 1 plus alpha del T, ठीके, केसे पड़ा था, ये वाले देखो, basic से एक-एक type सब लेंगे, ताकि आपको इसा न लगेगी, सर ये वाला type छूट गया, 1 plus alpha del T, ये वाली चीज अपने पड़ी थी, अब उसने अपने को, देखो, जैसे अपनको इतना data दिया हुआ है, और option अपन से पूछे हो है, तो क्या आपनी solid value put करके ये चीद्न ही निकाल सकते, अगर ये दुबारा repeat हो जाए, ये ऐसा कोई type का repeat हो जाए, तो अपन नहीं निकाल सकते, आर की value दियो है, 50 value दियो है, माल दो alpha आपने को पहले से दिया होता है, तो कहीं, एक value misplace कर देता, यहाँ पर इसको solve करेंगे, तो r क्या है, यहाँ पर 7, कहाँ पर, r note अपने पास क्या है, 5, ठीके, 1 अपने पास, alpha आपने को find out करना है, और delta t क्या है, इन दोनों का, 20 हो गया, ठीके, हो गया, यह वाली चीज़ करने है, तो अब इसका answer लिखके मेरे को एक बाँ बता दो, किसी को इसको कुछ फूच ना था, तो पूच लो, और answer लिखके मेरे को एक बाँ बता था, थोड़ा सा अपने numerical value change किया है, एक आपको लगे कि सर, same to same वेसा कर रहे है, फूड़ा सा अपने आपने numerical value change किया है, ताकि आप लोगों लगे, पता लगे, कि नहीं सर, दिट ओपन करेंगे, वहाँ पर numerical value में क्या था, 100 यहाँ था, यहाँ पर अपने पास क्या जाएगा, 50 आ जाएगा, जैसे यहाँ पर 50 आया, मैं यहाँ पर कर सकता हूँ, क्या कर सकता है पन, 7-5, equal to, 5 इधर चला गया, तो क्या हो ग और alpha अपना क्या हो जागा, 2 upon 250, ठीक है, यहाँ से इसको multiply कर लो, चाहो तो 10 की power 3 से divide और multiply कर लो, तो वहाँ से वो आ जाएगा, 4 से कट जाएगा, तो 0.008 अपने पास answer आ जाए, ठीक है, तो high वी चीज़ें यहें, जो तुमने की हुई है, वही चीज़ पूछी जाती है, पी वाई क्यों कोई एसा नहीं है, एक्सा ओर्डिनरी पूछा जगया है, तो अगर अपन को सीट में कहीं doubt था, तो फिर वो तो लिख दो, ताकि अपनों discussion कर लेंगे, नहीं तो फिर अपन next अपने question पर चलते हैं, ठीक है, शीट की थी पीटा, किनी की किसी नभी, इसी पर चलते हैं, चलो next question पर move करते हैं, करें next question पर move, ठीक है, अपने को क्या दिया वाए, next question लेता है, if a negligible smart small current is forced through a wire of length 50 cm, तो अपने को क्या दिया वाए, wire of length कितना दिया वाए, 50 cm, ठीक है, बिट डाटा डेटा आपके लिए लिख रहा हूं, question पूरा लिख हूंगा, तो या फिर मानलो, उसको वो तो पता लग जाएगा, आपको, जैसे PYQ की book उठाओगे, या कहीं से PYQ करोगे, देखोगे, जिसमें पता लग जाएगा, ठीक है, अपने को length कितनी दिया वाए, 15 cm दिया है, ठीक है, यहाँ पर अपने को कितनी दिया वाए, 15 m दिया है, 15 m दिय ठीक है, having uniform cross section area, तो uniform cross section area को अपन क्या बोलते है, यह बोलते है, जिसकी value अपने को क्या दीव भी है, 6 into 10 to the power minus 7 meter square, ठीक है, then the coefficient of resistive of material, तो अपने को क्या find out करना है, resistive of coefficient material find out करना है, option अपने को वही, 4 option मैं यहाँ पर दे देता हूं, option इसके, यह option अपने को क्या दिया हुआ है, और a option अपने को दिया हुआ है, 1 into 10 to the power minus 7 ohm meter, ठीक है, एक option दिया हुआ अपने को b, 3 into 10 to the power minus 7 ohm meter, c option अपने को क्या दिया हुआ है, 2 into 10 to the power minus 7 ohm meter, ठीक है, और d मान लो none of d, ठीक है, तो इसको कैसे निकालेंगे, क्या इसमें से निकाल सकते हैं अपन, अब सर कोई बोलेगा, सर मैं कैसे निकालूगा, मैं क्या पता है, देखो, अगर तुम्हें इसका formula भी नहीं आता, पहली चीज तो formula आना चाहिए, अपने को निकालना क्या है, आर बराबर row, L by A होता है, यह सब अपन जानते हैं, किसी अपने की चीज को करोगे कैसे, अगर मालनों तुम्हे, formula याद नहीं आ रहा, अगर मैं answer में, answer में क्या है सब में, ohm और meter है, तो ohm तो यहाँ पर मेरे को मिल गया, और meter में देखना चाहूं, तो यहाँ पर दो जागे meter मिल रहे हैं, अगर मैं इसको इस से divide करूंगा, तो म मैं find out करना चाहूं, तो क्या हो जाएगा, आर, A by L, तो क्या हो जाएगा, ohm into meter हो जाएगा मेरे पास, ठीके, और direct अपन निकालना चाहें, तो direct तो आराम से निकाल सकने है, direct value रखने हैं, तो अपने को क्या निकालना है, रोड इनकालना है, R की value रख दो, R की value क्या है, 5 ohm ठीके, area के हमेरे पास, 6 into 10 to power minus 7, और L मेरे पास क्या दी हुई है, 15 meter, अब ये चीज़ हमेशे याद रखने हैं, कि इनकी जो unit होनी चाहिए, बिटा सम में सेम होनी चाहिए, मालनों इसको मैं here centimeter में रिता, तो फिर वहाँ पे अपने को 10 to power minus 2 लगाना पड़ता, अगर मैं इ simple, simple से question आते हैं, कुछ भी नहीं है, formula याद होना चाहिए, value put करना आना चाहिए, ठोड़ी से किसी calculation आना चाहिए, पर अपन क्या है, डर डर के उसको हावे हो जाते हैं, कि सर physics ठोटाफ है, समझ महीं ही आती, simple सी physics है, बस apply करना आना चाहिए, आप लोगो चीज़ है, बस apply कर और simple answer निकालो, टिक कर क्या हो, पूरे में पूरे number को, ठीक है, ज़्यादा कुछ रटने वाला काम ही नहीं है, exception तो बिल्कुल नहीं है, कि सर ये, ऐसे exception होगा, chemistry जैसा exception नहीं है, और एक बार अपने चीज़ समझ ली, तो एक सा भी नहीं है, कि रटने ही पड़ेगा, simple सा formula देखा, answer क्या है, और मान लो, formula भी नहीं आ रहा है, option से भी कही बार जा सकते है, अपन वाली चीज़ दिये, ठीक है, तो next question पर अपन चलते हैं, लेखो, पीवाई क्यों कंडे से क्या होगा, आपको लगेगा, कि सर ये से exception आते हैं, क्या से क्या है, कि कभी अपन क्या है, ल लेखो लगेगा, अब क्या दिया हुआ है, कप का है ये question, need का है, 2018 का, ठीक है, two road are joint end to end as shown, ठीक है, figure में जैसे shown है, बहुत है, cross section area, इनका cross section area अपने को क्या दिया हुआ है, यहाँ पर में बात करूँ, तो क्या दिया हुआ है, अपने को, 0.01 centimeter square, ठीक है, सबको clear है, ठीक है, each one meter long, ये भी one meter long है, और ये भी क्या है, one meter long, ठीक है, ये बात clear हो नहीं है, आगे बढ़ते हैं पन, one meter long, one road of the copper with the resistivity, copper जिसकी है, उसकी resistivity जिसको आपन क्या बोल रहे है, रो बोल रहे है, रो अपने को क्या दिया हुआ है, वो जो दिया हुआ है, वो दिया हुआ है, यहाँ पर unit V a 1.7 into ohm और centimeter, यहाँ पर चीज़े अपने को centimeter में convert कननी पड़ेगी, तो automatic answer centimeter में आएगा, यह जो भी अपने centimeter को meter में convert होगा, वो आपन देख लेंगे, ठीक है, ohm centimeter, the other of the iron road resistivity क्या दिया हुआ है, इसकी जो अपने को दिया हुआ है, वो दिया हुआ है, 10 to power minus 5 ohm centimeter, ठीक है, तो पूछा गया अपन से, how much voltage to require to produce a current of 1 ampere in road, अपने को यहाँ पर current जो produce करना है, वो I जो है, 1 ampere produce करना है, तो अपने को voltage की value पूछी गई है, अब देखो, अच्छा सवाल है की नहीं है, अब इसको approach कैसे करोगो, वो एक बार ज्यान सुचे, voltage अपने को find out कर करना है, जिससे 1 current, 1 ampere की current हो, यहाँ पर resistance कितना बनना चाहिए, और resistance के लिए अपने को length दिया हुआ है, area दिया हुआ है, permittivity दिया हुआ है, इसको कैसे find out करोगे, और दो resistance जो है, इनकी length 1 meter है, 1 meter है, और किस में लगे हुए, आपस में connected है, इस वाली चीज को कैसे अपन कर करेंगे, approach कैसे करेंगे, सबसे पहले वो देते, mission समझ में आ रहा है, कोई भी दिक्कत हो, तो बताओ, कुछ दिक्कत है बिटा, नहीं है, तो करें फिर, कैसे करोगे इस वाली चीज़ किसी का answer आए, कि कमेंट में लिखके, किसी ने answer बेज़ा है, क्या, चलो, करते हैं सोल इसको, तो सबसे पहले तो देखो, इसमें सबसे पहले अपने को important चीज़ क्या है, कि अपने को क्या आना की, क्या मेरे को इसका resistance पता है, देखो, voltage अगर दिखालना है, V equal to IR होता है, I उसने मेरे पास given है, ठीके, अगर मैं voltage निकालना चाहता हूँ, तो मेरे को R निकालना पड़ेगा, अगर सोचने का तरीका में बोलो, तो R निकालना पड़ेगा, R में कैसे निकाल सकता हूँ, R में जानता हूँ, कि R होता है, रो, L, भाई, ठीके, अगर यह मेरे को पूरा material एक जिसा दिया होता, तो R की value में रखता, L की value में रखता, A की value में रखता, जिसमें मेरा R आज़ा, अब यहाँ पर क्या है, इसका कुछ resistance R होगा, एक जो है, कोपर का resistance R होगा, अब वही resistance series में किसके जुड़ा होगा, तो यह अगर मैं R of Cu निकालना और R of Fe निकालना और उन दोनों को add कर दू, तो क्या मेरे को R, total R पता लग जाएगा, और जैसे ही मेरे को total R पता लगा, जैसे ही में क्या करूँगा, 1 से multiply करके क्या निकालना जो मेरा voltage दालना, तो R of Cu को कैसे लिखोगे, R of Cu बताओ तो, रो L by A तो सब लोग जानते हैं, क्या रो को मैं यह लिख सकता हूँ, 1.7 into 10 to the power minus 6, अब देखो, voltage तो मेरे पास किसमें आएगा, volt में आएगा, ampere आएगा, अगर मैं इसको centimeter में रहने देता हूँ, तो दिक्कत आएगा, इसलिए इसको मेरे क्या करना पड़ेगा, meter में convert करना पड़ेगा, यह वाली चीज़ देख लो पेले, आराम से, कि इसको meter में क्यों में meter में convert कर रहा हूँ, ठीके, आर बराबर, रो L भाई यह, रो क्या है मेरे पास, यह है, अब इसको centimeter में है, तो meter में convert करूँगा, 10 to power minus 2 में लगा, ठीके, L length कितनी है, कि L length जो है, 1 meter है, divided by area, area मेरे पास क्या था, 0.01 था, 0.01 था, अब इसको क्या करूँगा, मैं, इसको में winter में convert करूँगा, तो में पास answer आजाएगा, answer करके देख लो, यह क्या हो जाएगा, 10 to power minus 6 से 6 से cancel हो जाएगा, 1.7 into 10 to power minus 2 में पास आगया, इसी type से अपन R of, जो है, CU निकाल लिया, अब F, निकाल के बताओ, R of AP क्या हैगा, निकाल के बताओ, कमेंट में reply करो, मैं को, करूँगा, अभी क्या है, 10 to power minus 5 है, 172 से मारा है, यहां से इंटिमेटर 10 to power minus 2 करूँगा, एरिया जो है, वैसे ही लिख दूँगा, लिखना चाहूँ, तो क्या है, 10 to power minus 5, ठीक है, 10 to power minus 5 यहां पर आया में पास, आ रहा गया, तो लिखने, और इसमें क्या होगा, 10 to power minus 2 क्या है, सेंटिमेटर में, मिटर में करूँगा इसको, और वन इसका जो है, वो आ जाएगा, वन क्या है, इसकी लेंथ है, और डिवाइड बाइ, 0.01 इंटु 10 to power minus 4, ठीक है, यहां से minus 6 हो गया, और 5 से आटा होँगा, तो क्या हो जाएगा में पास, देखो, इसको 10 to power minus 6, उपर गया, 10 to power minus 1 आगया, यह क्लिए रहा है, R of Fe में निकाल लिया, ठीक है, R of Fe भी निकाल लिया, और R of जो है मेरे पास, क्या होँआ, की कोपर वाला भी निकाल लिया, तो डारेक्ट अब में क्या निकाल सकता हूँ, की मैं रजिस्टर निकाल सकता हूँ, कैसे नि अप्शन है, 0.117 वोल्ट, B अप्शन है, अपने पास, क्या निकाल लिया, भाई, A अप्शन अपने को क्या दिया हूँ, 0.117 वोल्ट, B अप्शन अपने को दिया हूँ, 0.00145 वोल्ट, ठीक है, C अप्शन अपने को क्या दिया हूँ, 0.0145 वोल्ट, and D अप्शन अपने तो तेंट और माइनस 16 वोल्ट आप किसी कान से निकल के आ गया हो तो बता दो ठीके तो आपन कर सकते हैं अब r अपने को equivalent निकालना है तो r equivalent क्या हो जाएगा कि r1 औной के आर र्टव क्या है इसको ऐसा करें पाउर अटादर डिर्र के दो 0und 10 आगे करेंगा का हैra 00目前 हो जाएगा 00 सब्सक्राइब और फिर इसमें एड़ क्या करना है मिलको इसमें एड़ जो है मैं क्या करूँगा जीरो पॉइंट उन में एड़ कर दूँगा यह जो है क्या है मिलपास यहाँ पे है जीरो पॉइंट हो पॉइंट 13Am में एड़ गातूंगा इसमें सब्सक्राइब इसमें आगर मैं 0.11 7 अम मेरे पास आजाएगा और आई क्या दिया वा यह मेरा यह क्यों दिएreno 15 मिन 1.1.7, 1.0.117, आया जाएगा अपना, जो option अपना क्या था, option में अपने को क्या दिया होता, 1 वाले option में अपने को दिया भाए, 0.0.117, लगा Question अच्छा, समझ में आया थोड़ा सा, कैसे इस ताइप के Question को solve करेंगे, वैटा देखो, जब तक solve नहीं करोगे, तब तक तो phobia म करेंगे और एक बार सोल कर लिया ताद फिर इंजोईमेंट आने लग जाए कि कैसे उस वाली चीज को अपन अप्रोज कर रहें कैसे आगे बढ़ रहें अब यह तो अपने देखो अलग लग टाइप के लिए लिए लो वाले लिए टेंपरेजर वाले लिए कुछ आगे जो है में डाइग्राम बनाने थाँ आप लोगों लिये अपने को कर्ण्ट फाइंड आॉट करना है जो अपने को गीवन है वो क्या क्या है गंटने independent क्यांट ठीक है, वोल्टेज अपने को क्या दियावाई, 4.8 वोल्ट अपने को दियावाई है, अपने को आर ए जो है, 3 ओम दियावाई, आर बी जो है अपने को क्या दियावाई 6 ओम दियावाई अब सर बोलोगे इतना सिंपल भी आता है बिटा हाँ इतना ही सिंपल आता है यह मत सोचो कि बहुत टफ सवाल आते हैं आते एजी हैं कभी-कभी कोई लोजिकल सवाल आ जाता है तो आप लोग कंसेप्ट अगर सब्सक्राइब आएगी अपने को क्या करना है कि 5% अआई अपने को इस जगह को सब्सक्राइब कर सकता है Cris & 1999 में आया हुआ कि थोड़ा ओल्ड है पर हां कभी-कभी ऐसा इता है कोन कोन इसको सोल नहीं कर सकता पहले बता दुनर को और इसको सोल कैसे करेंगे सब से पहले यह वाली बार, तो सोल सब कर सकते हैं, तो फटावट से इसको तो देखते हैं, मतलब आंसर दे सकते हो, यह सा कुछन है, इसको सोल कैसे करेंगे, आर एक्वेलेंट निकाल सकते हो, सबसे इसी, कि यहां पे क्या है, कि मेरे को आई फाइंड आउट करना है, इस पूरे में, आऄ अपन निकाल सकते हैं, निकाल सकते हैं, निकाल सकते हैं, बिटा, जिसका भी sheet में कोई भी doubt हो, कुछ समझ मी नहें आया हो, तो वो जो है, एक बार comment में लिख दो, है कि अपन sheet का भी discussion कर लेंगे, ठीक है, तो कैसे मैं इसका equivalent बनाओंगा, एक्वेलेंट में बनाना च बेटरी जो है मेरे पास लगी हुई यह 4.8 वोल्ट की ठीक है और करेंट यहां से जा रही है आई और मेरे पास जो है रेजिस्टर अब इन दोनों को पेलल में कर सकता हूं पेलल में जब अपन सोल करते हैं अब्वर्ण अब्वर्ण प्लस करने या अपन के से कर सकते हैं यह जोंक्त विक्ती यह धी अपने पास आगया यह जो में पास यहां पर रजिस्टर में लगा रहा हूं वो क्या है और बराबर 12 बाई 5 और यह हो जागा टू पर यह जागा टू अपने पास आई की वेल्यू क्या ओप्शन तो अपने वो दिया हुआ है इतना सिंपल सा किशन था आराम से इसमें समझ में आ जाना चाहिए कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए पर चलेंगा यह भी थोड़ा अच्छा किशन यह समझ में आया ना किसे को अगर स्क्रीन शूट लेना है या देखना है कुछ डाउट हो इसमें तो कमेंट में लिख सकते हूं ठीक है आगे अपन पढ़ते हैं एक अच्छा-च्रीशन थोड़ा सा इसका डाइग्राम एक बार देख ले रहें अपने को पूछा गया है what will be equivalent resistance of the circuits show in the figure between two points A or D, A or D point से बीच में अपने को equivalent resistance पूछा गया है, यह मेरा A point है, ठीक है, circuit का A point अपने को दिया हुआ है, यहाँ पे अपन ने देखा और यहाँ पे अपने को कोई point C दिया हुआ है, ठीक है, बीच में जो है, register pasar-of, ct-n사, D, A,ourd aoni, online press go, FGA, जो, पे अपने को कितने ओम का दिया हुआ है, कि हर register अपना जो है, 10 imes का है, R equal to, अपने पास क्या है, जो भी, distance है, वो जो है, 10 om ये, point B है, ये point की ये, 10 om है, ये B 10 om है, ये B 10 om मेरे, 10 om मेरे पास, ये B 10 om मेरे पास, ओर ये Pelation, ये B 10 om है और ये भी टेनर अपने को क्या बताना है आर एकवलेंट बताना है between A and B ऐज के अपने बताना है A जो दिया वाइ वो क्या दिया वाइ 100 B जो दिया वाइ अपने को option वो दिया हए B सोम C जो दिया वाइ अपने को दिया वाइ 30 ओम 80 and approximately 20 ohm सी जो दिया वाइज अपने को दिया वाइज अपने तेषी और डी जो अपने को दिया हो और 20 ohm की जएला उद्स हम भी लो निहां प blasman allora नतरा आ ठीक है अब इस किश् làm को ऑद और कर कि के देखो कैसे इस वाल को आपको इक्वलेंट रिष्टन निकालना है और डी के बीच में क्या आपको इक्वलेंट रिष्टन निकालना पने सिखा था और अभी प्रेले पेश्टन पर पूछा गया है ठीक है और अपन फिर उस चीज को बता नहीं पारे तो दिक्कत वाली बात हुआएंगे तो अपने आवाज आदे सबको मेरी बिटा अब देखोगे तो पता लगएगा क्यूशन पर अपने क्या दिया हुआ है एबी सी डी चार पॉइंट अपने वो दिये हुए है और अपन से जो पूछा है वो क्या पूछा है कि इन पॉइंट के बीच में ए और डी के पूइट में कहां क्या निकालना है एक्वएलेंट रोइस्टेंस निकालना है थीट है कि अर्वाज आ दें के बीच में तो ख्या करो क्यूशन दो यह इंड निकालना है उन क defines क시고 बीच में बड़ी इशा को बड़ी है अब इसमें क्या है is current flow कराँ है देखो इहां से current जायगा जए कपर इस लिबा बाते जायगा यहां पर दो पार्ट में котором यहां उगा और यहां पर वापस यहां से तो आगे करीब lip धोरोड करेगा अब फिर्ट कर यहां से आने के बाद इस पार्ट में जायगा करन्ट का रूल केता है कि वह जाएगा तो वापस आएगा अगर इसमें चला गया तो वापस तो आ नहीं सकता कोई और पात तो यहां भी करन्ट जो है फ्लो नहीं होगा और सेम एज में बात करूं यहां पर करन्ट गया तो यहां भी फ्लो नहीं होगा तो इसका मतलब क्या है पाथ जोगा या तो ऐसा होगा या पाथ फिर क्या होगा इसा होगा बात समझ में आई तो जब भी कभी एक इन्फीजन आये ना ऐसा कुछ तो एक इमेजनरी बेटरी कनेक्ट कर लो और उसके बाद देख लो कि कौन-कौन से में इकुलेंट लगाने अपने अपड़ छीज हों यहाँ पर में ए और दि Am Жen अपने पास यह है यहाँ पे लगा हुआ है एक द्रेजिटर नयला हुआ है एक रेजिस्टर इसे लगा हुआ है और यह मैं पास है अब सारे इंद्ध रेगे और और 20 वे 2020 किया है जिसमें यह के सा बन जाएगा पूरा रहेगा अगर मैं ८्साराफ तो यह क्या हो जाएगा कि 10 ohm 10 ohm and 10 ohm के तीन रिजिस्टर जो है अपने पास series में connect हो जाएगे a और d point के बीच में तो रिजिस्टर equivalent between a and d is equal to क्या हो जाएगा 30 ohm जो मेरा answer दिया हुआ है C ठीक है simple था पर थोड़ी सी इस में एक अपने को trick जाननी थी concept जानना था इस वज़े से सवाल लिया हुआ था ठीक है चलो यह आया हुआ है 1996 में तो थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं है ना क्योंकि अपन सब टाइप करके देख रहे हैं कि प्रीवेस एर में क्या आच्छे आते ही नहीं आते ही या क्यूशन आते तो केशे आते हैं देखो मतलब अपने दिमाग को इसा भारी नहीं होता कि इसमें तो अपने क्या है ठीक है मैं क्यूशन पढ़ता जाता हूं एक बार आप देखता है ठीक है यह अ एक बेटरी करें कर देखा कर के रिंखे का यह यह अपने पर्सुंट वा है तो इसके बाद यहां पर तो एक बम स्रीक करनेक करें देख सब्सों अव्यवा व्यों its थोड़ा यह clear कर ले है ताकि यह जो अपने को दिया हुआ है यह 4 ohm का रिस्टर दिया हुआ है ठीक है और यह जो है अपने पास 8 ohm का रिस्टर दिया हुआ है और यह अपने पास 2 ohm का रिस्टर दिया हुआ है जिसमें current जो है I अपने पास आ रहा है टोटल सर्कीट में current क्या है आई यह आई वन इसको बोल सकते हो है आई वन जो 4 ohm के resistance में अपने को दिया हुआ है वो दिया हुआ है 1.2 ampere ठीक है तो अपने को बोला गया है what is the potential difference between B and C आई यह आई वाला है और शीपैट यह वाला है आपने इसको पॉइंट से अलग से लिनोड कर देता है ताकि आप लोगों दिक्कत ना हो बीपोइंट अपने पास यह वाला है और इन दोनों गें बीच में अपने को potential difference कर सकते हो आराम से कोई इसमें दिक्कत वाली बात हो तो निकाल सकते हैं चलो बताओ किसे निकालें सके हैं अब पर किसे करेंंहें नियुक्तों पर इससे क्या निकलेगा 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 तो किसे लेगा अपनि यहांपे कैसे वोल्टे निकालेंगे देशिकले अपने को वोल्टेज पूचा गया है क्या पूचा अपने सेक बूचा गया है कहांपे इसके सोले उसको करेंगे हैं कोई दिक्कत वाली बात है क्या दिया हुआ है तो अगर मैं इन दोनों के बीच में वोल्टेज देखना चाहूं तो किसे लिखना मान दो वी एट 4 ओं ठीके अपने यहाँ पर एसे लिखते हैं वी बराबर क्या होता है आई आई आर होता है और और मेरों पता है कि 4 ओं है तो मेरा वोल्टेज क्या आगया मतलब इस सर्क यहाँ पर फोर ओं पर इन दोनों के अख्रोश जो बोल्टेज है वो क्या आगया 4 into 1.2 तो क्या जाएगा 4.8 वोट गलती नहीं लिखाना सही है अब parallel connection है ये दोनों ये दोनों resistance parallel में जुड़े हैं तो अपन एक सी जानते हैं कि parallel में जब भी connection add होते हैं तो दोनों पर voltage बराबर है तो V of 8 ohm कितना है मेरे पास वहाँ भी क्या होगा मेरे पास 4.8 वोल्ट ही होगा और ये किसके बराबर है ये है 8 into i2 अगर मैं इसमें i1 माना हूँ तो इसमें i2 में मान सकता हूँ ठीक है यहाँ से i2 की value क्या आईगी i2 में निकालना चाहूं तो 4.8 divided by 8 क्या i2 आगया 0.6 आगया ना भई अपन 0.6 अगर मैं total current निकालना चाहूं i क्या होगा दोनों का submission होता है i यहाँ से गया होगा वही तो इनमें divide हुआ ना देख सकते हो ना राम से इसमें तो कोई दिक्कत वाली बात होगी i जहाँ से गया था से दोनों का add हो गया तो वह चीज अपने add कर देंगे मेरे पास current यहाँ पर i current जो total हो क्या होगा i1 प्लस i2 हो जाएगा और वो क्या है 1.2 प्लस 0.6 इक्वल टू क्या होगा 1.8 ampere मेरे पास होगा ठीक है अब मेरे को क्या निकालना है इस जगह पर voltage निकालना है voltage 8 B and C मेरे को find out करना है तो क्या होगा current मेरे को पता है current क्या है मैं पास कि current total current क्या है 1.8 और यहाँ पर resistance कितना है कि 2 ohm तो 1.8 into 2 तो यहाँ पर मेरे पास क्या आजाएगा 3.6 ohm option अपने को दीए बएस है पर option लेने की मतलब नहीं है क्योंकि option भी यही दीए है 3.6 ohm 6.3 1.8 और 2.0 तो 3.6 अपना correct answer हो जाएगा कब पूचा गया है 1994 में पूचा गया है ठीक है समझ में आया यह वाला question अच्छा था मतलब थोड़ा सा अच्छा था जाद अच्छा थो नहीं बोलेंगे पर हाँ PYQ है तो देख लो मतलब इतने hard and past question नहीं आ रहे तो समझ में आना चाहिए अपने को कि कैसे इन question को approach किया जाता है ठीक है नेक्स आले question बढ़े मटा जिसे question अपने class में क्या हुआ है तो रहने देते है डाइग्राम में बना देता हूँ चाहो तो कड़ना चाहो तो देख लेना नहीं कड़ना चाहो तो कोई बात नहीं अपन से R equivalent पूछा गया है कि advisant 1990 में आया हुआ है नहीं पे एक Computer दिया भाए था पर यहां पर एक और R रिस्टर दिया हुआ है यह पॉइंट है है यह पूइंट बी है यहां पर पहले हम जो एसब ख़र ने बना अर्व हाँ और यहां से वह रिस्टेंस आर्यों कर राए tang सब आ और एक रिस्टेंस आ जो है यहां पर है तोनों कि अपने किया वाए इसको आपने सिमेट्री लगेगी यह वाला पॉइंट टूट जाएगा सिमिलर अपन आरिकोलेंट निगाल तो यह वाली चीज तो अपने क्लास में कियो इसी नौर्स में अपने इंक्लूड है तो वहां से देख सकते हैं ठीक है आगे बड़े नेक्स कुछन पर यह थोड़ा सक्छाट कु इंटर्नल रेजिस्टेंस 1 ओरन एंट 2 ओर ठीक है कनेक्टेटेट इन अस सरकेट विदर रेजिस्टेंस 9 ओर ए शो इंड़ फिगर में आपके लिए बना देता हूं एक यह आप पे पूइंट उसने लिया वाया है ठीक है इंटर्नल रेजिस्टेंस इसको पन को बोला गया है कि ऐसा कुछ है पोर ओप की बेल त्री अब देखो इसमें यही तो अच्छी खाश्यद होती है कुशन जो होते है न इसा कोई सर्किट अपने को दिया वाय यह 4 वोल्ट है यह 8 वोल्ट है यह जो अपने पास 1 ओम है और यह जो अपने पास है 2 ओम यह आरवन माल लो यह आर औmother's subject that अब्रॉच है अपने को पूछा गया य He best week के एउफने को पुछा गया थी कही दिया होा है यह ट्री वोल्ड बीयोऌ अपने को दिया वायओ यह क्या दिया हो और ऐे व、 सुल करकर आंसर बताऊ मैं अड activist आ आपके लिए C option अपने को दिया हूँ, 1.9 ampere and 9 volt और D option अपने को दिया हूँ है, वो जो दिया हूँ है, 1.12 ampere and 12 volt, कैसे इस वाली कीच को solve करेंगे, समझ में आ रहा है, आराम से कर सकते हैं, इस वाली कीच को solve, 9 ampere, यहाँ पर resistance अपने को दिया हूँ, ठीक है, कैसे करोगे इसको, सबसे बेले क्या निकालेंगे अपन, E निकाल लो, और R निकाल लो, ठीक है, और V equal to IR कालोगे, जिसमें answer आपने पास आजाए, ठीक है, सबसे पहले, अगर मैं E equivalent की बात करूँ, क्या आपन जानते हैं, यगर दोनों की polarity सेम होती, तो E equivalent अपने 8 कर देते हैं, पर इसमें क्या है, opposite है, तो 8 volt माइनस, अपने पास, 4 volt equal to E equivalent अकर में बात करूँ, 1 ohm, 2 ohm, 1 ohm क्या है, तो टोटल क्या हो जाए, 9 and 3, 12 ohm अपने पास आजाए, अगर I current की में बात करूँ, I equal to V by R, यहाँ पर क्या कर देंगी, 4 upon 12, तो क्या हो जाएगा, 1.3 ampere अपने पास आगया, आगया अपने पास 1 by 3 ampere, जिसको option में 1 by 3 के और इसी में दिया हुआ है, तो अपने को answer वेसे ही satisfy हो गया, ठीक है, फिर भी अपन से क्या पूछा गया है, P और Q point अपने को कहा पर दिया हुआ है, Q point अपने को यहां पर दिवा है, तो P और Q के भी उच में अपने को voltage पूछा गया है, तो voltage अपने को निकाल सकते हैं, कैसे निकालोगे voltage, भई voltage दो तरीके से निकाल सकते हैं, अब देखो इसमें, या तो इन दोनों का voltage लेके इसमें से current difference निकाल लो, एक बाँ बताओ, इन दोनों इस लाइन पर जितना voltage होगा, उतना ही voltage यहां होगा, यह बात का बराबर ही है ना, तो B of P के के से लिख सकते हैं, I into R, और I मेरे पास क्या है, 1 by 3, R क्या है मेरे पास 9, तो मेरे पास क्या हो तो पूछ सकते हैं बटा